आज वो जितने भी भजन या गीत गाते हैं सोयम अपने लिखे हुए गा रहे हैं ये मा सरस्वती की भी उन पर कृपा है और मैं पुन्हा निवेदिन करना चाहता हूँ भाई 1994 से या किसी से भी हमारे पुझे सरकार को मंच पर लाएं मैंने आप से अंडोध किया मैंने आपक में कमीत्रियों की कमी है या यह नहीं कहता कि इंसे बढ़ा कोई नहीं चोटा कोई देखनों कि अनूंस्पन और स्रीमती किरतिकाले । ति ये लगता है कि िहिता कि हम देश की कवित्रियों का संब्मान करना भी जाइए को म्याइब कि जब उन्होंने कहा, उन्होंने सोयम इस बागत उच्पों माना, कि आज इस मंच पर ओज के कभीयों की पार्ट साला चलेगी, ओज के कभी अपनी पार्ट साला में इन लोगों को जगाएंगे, देश्वक्ति का जो जागरन होगा हमारा राम भदावर मंच पर बैठा हुआ है हमारा पंकेट पंटित मंच पर बैठा हुआ है हमारा कमल आगने मंच पर बैठा हुआ है राणामुनी प्रताप सिंग मंच पर बैठा हुआ है पंकेट पंटित मंच पर बैठा हुआ है मैं कि अर्जुन से सोधिया के नाम क्यों छोड़ दिया अर्जुन से सोधिया के नाम नहीं छोड़ा किसी भी मोड़ पर में रच तुम्हारा मोड़ सकता हूं किसी भी मोड़ पर में रच तुम्हारा मोड़ सकता हूं भरे उनमाद से सारे घटों को फोड़ सकता हूं मुझे पड़ दिया जब गीतकारों की बात होती है कि अमनक्षर मंच पर होगे तड़ कि मतलब जिस कीटकार को ऐसे जितने विडियों देखे यह मेरा दूरभाग है कि मैं मैं तेरे साथ कम रहा हम रहा रहा यह नहीं रहा मुझे यह याल कि लेकिन मैं स्वयम, जैसा तेरा नाम है ना, मैं स्वयम तेरा इतना प्रशंसक हूँ, तुने कोई नहीं हो सकता हूँ, प्रशंसा करता हूँ, तेरे परस्तपी करन की, तेरे शिल्ब की, तेरे भावों की, स्वयम्ण स्रिवास्तों हमारे मंझ पर है। तो तो मैंने लोग माराजी है जब मेरे जाते हैं और भोजन बनाते हैं। तो सबसे स्वानिष्ट बस्तू बनती है उसका नाम अमन अक्षर है अमन अक्षर को बुला लिया करो लेकिन हमारा अमन वियाजमेंच पर है मैं पुना अन्रोज करता हूँ भाई प्रशांदी जी से और निटेंडर चौवे जी से तक पहुंचा दें क्योंकि यह रचनाकार यह रचनाकार जो है यह अगर बागेश और धाम में पाते हैं तो उनका मैं अभी कहरां रहता है कि यह इनका सोभाग्य के बादेश और धाम सरकार के सामने इनका काभी पाठ होगा लेकिन यह अगर इस धाम में आते हैं तो केवल सरकार के चरणों में नमन करने के लिए उनका आशीरवाद प्राप्त करने के लिए आते हैं कि यह बोर। नरहें चीज्क कोई 40,000,000 रंगलाक देरा भी पिंक 5,000 की 60,000 पोड़ार लेकिन है कि मााँ भानी के पुत्र हैं यह लक्षमी पुत्र नहीं बंदे कभी आकर हुआ टो ऐसे रच्राकारों को हम नमन करते हैं प्रनाम करते हैं और बागेश रृण सरकार्स से पुरा अन्रोज करते हैं एक मेरी आबास इन तक पहुच रही हो और उनने मुझ से कहा थे कि समया उन्ह diligently पहुच आगया हो मेरिया बाडंट रहे हो तो भो भी मन्च पर कलता हूं है है हलाग फूज्य है मेरे मेरे में तो थोनिकी ज senatorsだ रोग गःवज को वह हनुमान के कर्भा पात्र है मैं उनकार खुरुबा पात्र हो तो क्रभा पाथर के वलने विदन नहीं करता कभी-कभी अधिकार के सारब बात भी करता है तो मैं पुरा अन्रोज करना चाहता हूं प्रसांत है भया अंकुर क्या है यह अंकुरत लोग नहीं है यह अंकुरत नवुजत नहीं है यह महाराथी जी के चरहों में बैठकर ही कापयपाट करेंगे कि यह हम जानते कि तू चाहेगा तो महाराथी एक दो मिनिट पर यहां आ जाएंगे तो यहां यहां जो खड़ाया उनको लिवा कर लाने का कश्च करो जी यह अद्भुत कभी सम्मेलन होगा मावाने की जो बरत पुत्र मनदेश में मुझे नहीं मालूम कि लोग क्या-क्या सो कुछते हैं लेकिन मैं एतना जरूर कह सकता हूं कि जिन्म रचनाकारों को बागेश और धाम सरकार के आदेश चे हमने आमंत्रत किया है जब आप उनको सुनेंगे यह बहु रचनाकार हैं जिस मंच पर होते हैं लोग सभियों तक भरसों तक उस मंच को याद रखते हैं अधिकार दे रखे हैं तो जब सारे अधिकार हैं तो गुरू पुनिवा पर होने वाला आयोजन भी हम अभी से बताए देते हैं कि 19 जुराई को खरेंगे अपने यह मेरा सौभाग्ज है कि उन्होंने बहुत सारे अधिकार हमें दे रखे हैं मैं एक बार आप सबसे अन्रोज करता हूं कि आप सभी तालिया बजा करके महराजी के लिए तालिया बजाए ताकि वो मंच पर जल्दी से जल्दी आ जाएं है हनवान गड़ी के महन परम पुझी राजुदास जी वी वबस्तित हैं मैंने उनके चरणों में भी निवेदन किया था राजुदास जी वो नाम कि जब किसी ने सनातन धर्म के बुरुद्ध बाद कहीं ती इस डैस के बुरुद बाद कहीं थी वो पहला संध था जिसने यह कहा था जो सनातन धर्म के बुरुद्ध बोल रहा है उनका शीज काट कर लाएगा मैं उनके चोश के चरणों में जतना वो धन कहेंगा मैं अर्वित कर दूँगा कि यह सब कहने कि हिम्मत सब में नहीं होती है और मैं ऐसे महंत राजुदाशी से भी अनोज करता हूं गूँ सरकार आ रहे हैं बस मुझे संकेत मिला है कि सरकार कप निकल चुके हैं अब आप जानते हैं कि जब उन निकलते हैं तो लोग अपने पलक पाउने बिच्छाए हुए बैठे रहते हैं उस चाहते हैं कि हम से ए पर और थालियां हो जाई है और उसे प्राप्त कर सकते हैं पुझ माराच्री का मंच पर आगमन हो चुका है आज कि जो सांस्कृतिक संध्या है उसमें देश के कई ख्याती नाम कलाकार हमारे साथ थे इस सांस्कृतिक संध्या की जो शुरुवात है वो प्रिंस रोशन के सुरेली गीतों के साथ हुई थी वो भी मंच पर वराजमान है फिर हमेशा रंग जमाने वाले प्र्याग राज के मिश्राबंदू जिन्होंने खूब रंग आज भी जमाया और बाला जी को खूब रिजा बाया भी इस महुत्सों को एक नई उचाई भी दी और अब बारी है माँ भारती के उन पुत्र पुत्रियों की जो देश भर में ख्याती रखते हैं और बागिश्वर धाम के इस अखिल भारते कवी सम्मेलन में हर वर्ष बाला जी की सेवा के लिए आते हैं ये देश भर में जाते हैं तब इनका मांदे होता है लेकिन बाला जी के इस दरवार में ये सेवा के लिए आते हैं ऐसे कभियो के लिए भी करतल धनी से इनका भीनंदन कीजे और इन कभियों को बुलाने का जो गौरव है वो श्री प्रकाश पटेरिया जी को जाता है अभी जो बीच में सेंट्रल माइक पर थे पुझ महराश्री का आगमन हो चुका है उनके आने के पहले ही चारों तरफ पता लग जाता ह कि महराश्री मंच पर आने वाले हैं अब सभी विवस्था में रहें अपने इस्थान पर रहें भगदर ना मचाएं हमारे साथ आज जो देश के ख्याती नाम कभी हैं उनमें डिल्ली से स्रीमति किर्थी काले हैं वोपाल से अनू सपन जी हैं गाजियाबाद से अरजोन से स एंपुरी से बलराम श्रिवास्तो जी हैं टावा से राम भदावर जी हैं लखनु से कमल आगने हैं इंदोर से अमन अक्षर हैं रीवा से आमिश्युकला हैं ललगपूर से पंकच पंडित हैं आगरा से गौरप चहान हैं हातरस से राणमुनी प्रताप हैं उन्नाओ से वास्तों हैं और चत्रपुर से वरिष्ट कभी प्रकाश पटे रजी ने सकारिकम का संयोजन किया है आज मंगलवायर का दिन था पुझमाराश्री सुबह से ही निरंतर परिश्रम कर रहे हैं रात्तरी तीन बजे तक वो आप सबसे बात करते रहे उसके बाद दो घंटे फि और फिर सुबह से मंगल शुरू हो गया था तो बिल्कुल भी विश्राम पिछले 24-48 घंटे से उन्होंने नहीं किया है और जिसके घर में एक बेटी की शादी होती है वो विश्राम नहीं कर पाता है उनकी तो 155 बेटीयों की शादियां है तो विश्राम तो कैसे करेंगे यहां आठ मार्च को आएंगे शिवरात्री के दिन और उन बारातों के स्वागत के लिए आप सभी जनकपुर के नरनारी बनकर उनका स्वागत वंदन करिएगा और इस आयोजन को ऐसा आयोजन बनाईए ताकि देश भर में ये बात जाए कि हमारे मंदिर सिर्फ आस्था का केंद्र नहीं हैं वो समाज की शक्ती का भी केंद्र हैं अगर मंदिर ठान लें तो बिना माबाप की बेटियों के ब्याह ऐसे हो सकते हैं ऐसे हो सकते हैं कि वो बेटियां 172 तरहे की सामगरी लेकर जाएं 10 लाख घराती और बराती उस ब्याहा में शामिल हो पाएं निरंतर 7-8 दिनों तक भंडारा चलता रहे हमारी किरन मैया बैठी है सामने लंदन से लगातार उनके बगल में फ्रांस से बीना मैया बैठी है बारातीयों में पूरे कई महाद्वीब के बाराती और घराती आये है ये आलम है बागिश्य और धाम की उन बेटियों का सवाग है कि किस तरह से उनके ब्याह की तैयारियां चल रही है और अबुधाबी से रवी कुमार जी बैठे है ये जब बड़ा अयोजन होता है तो बड़ी तैयारियों होती है करतल ध्वनी से स्वागत करिए हम सब के हिर्दय के केंद्र पुझ महराश्री का बोलिये बागेश्वर धाम की बोलिये पुझ पात सन्यासी बाबा की बोलिये बाला जी सरकार की बोलिये गुर्दे भगवान की पंचम बुंदेल खंड महोत्तो की कन्या विवाह महोत्तो की आज के आनंद की आप सभी की भी पुझ महराश्री मंच पर पहुँच चके हैं आप सभी उनका अभिनन्दन करने के उपरांद अपना इस्थान ग्रण करेंगे अनुशासन और सेवा का परिशय देंगे उनकी प्रतेक्षा में रास्तों पर लोग बैठे रहते हैं यह रास्ता छोटा सा जरूर है लेकिन यहां भी कई लोग हम लोग दिन भर देखते हैं कि कई लोग सुबा से बैठे हैं दिन भर से उनको कहा जाता है कि पुझमा राश्री अभी थोड़ी देर में मिल जाएंगे तो हमें बैठने दीजे हम बैठे रहेंगे दर्शन की लालसा लेकर देश भर से दुनिया भर से लोग आते हैं यह प्यार उनके प्रती जो समाज का है वो इसलिए है क्योंकि हमारे प्रती समाज के प्रती उनका जो प्रेम है वो भी अभिनंदनिये हैं जिस तरीके से वो समाज को सनातन को लोटा रहे हैं वो अभिनंदनिये हैं पुझ महाराश्री का अगमन हो चुका है बोलिये बागेश्वर धाम की महाराश्री के साथ देश के एक और पुझनिये संत हनुमान गड़ी अयोध्या से पुझ राजुदास महाराश्री भी मंच पर आसीन हो रहे हैं आज दोपहर के समय संत विमर्ष था संत महा सभाथी और आज देश के अलग अलग तीर्थों के संत महंत यहां पहुँचे और अपनी बाणी से हम सभी पर कृपा की पुझ राजुदास जी भी हनुमान गड़ी अयोध्या धाम से राम लला का संदेश लेकर आये हैं इस आयोजन में और इस आयोजन को भब गर्मामई बना रहे हैं आप सभी की बहुत इक्षा होगी महाराश से मिलने की लेकिन मेरा आग्रह है कि आप अपने स्थान पर बैठ जाएं बारी बारी से हम सभी को भेट करने का अवसर मिल जाएगा अब महाराश से मंच पर आ गए हैं वो रुकेंगे काफी देर आप इस्चिन्त रहें अपने स्थान पर बैठ जाएं ताकि आज का काभ्य पाठ प्रारम हो सके आप सभी भी अपने अपने स्थान पर बैठ जाएं आज जो आनंद वर्सा है वो आनंद अभी निरंतर चलने वाला है सारे कभियों से अग रहें कि वो अपना इस्थान ले लें कलाकार जितने भी हैं मिश्र जी के साथ और जितने भी कलाकार हैं उनसे भी अग रहें कि वो अपना इस्थान ले लें बैठक विवस्था में जो लोग भी हैं वो मंच को ब्यवस्थित कर दें आप सभी अपना इस्थान ले लें सारे कभियों से अग रहें सारे कलाकारों से अग रहें कि वो भी अपने इस्थान पर बैठ जाएं मिश्र बंदूं से अग रहें कि स्थान पर बैठ जाएं उनकी कलाकार टीम अपने इस्थान पर बैठ जाएं इस इस जातने ुपो legend concept करता हूं कभियों के अलावा जो यहां कभियों के साथ बैठे हैं वह वहां नीचे वहां बैठे चल करके आप सभी कभियों से आग रहे हैं कि स्थान पर बैठ जाएं इस मंच से मंच की ववस्था बना लें कर दो बैठे बाएं प्हुले कि अ हराई ठाईमलियों के वहां बना है भी वहां आपना हैं जिसम्हां राएं बैठे हैं इस तर्दरादा जाएं, क्हुंग दोद्धे पलाएं झाल झाले को रवस्वेराण बाएंत प्हंट को अंचियों अभी नंदन और आशिरवाद संपन्द हो और इसके बाद फिर कवी समेलन आज का हम प्रारम करेंगे सभी कलाकारों से आग रहे कि आप अब अपने इस्थान पर बैठ जाएं हाँ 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 है अगाँ आज देखेगे आज तो कि मैं पुरा सभी से अनलोज करता हूं कि कभियों के अलावा जो महाराजी के साथ में खड़े हैं वो कर्फिया मंचिखाली कर दें ताकि हम कारीकरम पुरारम हो कर रहा सकें अब आप सभी से अग रहे हैं पुनार रोज करता हूँ ये मंच खाली कर दें उपर का मंच पर केबल कब जो कभी है वो ही भराजमान हो रहेंगे बागी सब निखे बाले मंच पर बैठेंगे कलाकारों की पूरी टीम मिश्रिबंधू आप सभी से अग रहे कि अब ये वाला मंच खाली कर दें ये जितने भी कलाकार है मैं पुनार रोज करता हूँ कि महराजी को महराजी के पास जाने की चेस्टा ना करें दूर से प्रड़ाम कर ले बैठक विवस्था में जितने भी सेवादार है वो मंच को अब खाली करा दें आप सभी कलाकार अलग से महराजी से भेट कर ले ना फिलहाल कारकम प्रारंब करें जितने भी कलाकार साथी आज यहाँ इस आयोजन में समलित हुए थे सभी की लालसा है कि भे महराजश्री से मिल ले भेट कर ले अशिरवाद ले ले सभी की लालसा पूरी हो गई है अब किरपा करके अपना इस खान ग्रहन कर ले कलाकारों का पूरा दल नीचे के मंच पर पहुँंच जाए तीसरे मंच पर उस तरफ साउंड के पास या फिर सबसे कोने में इस मंच पर सिर्फ कभी रहेंगे मध्य मंच पर सिर्फ कभी रहेंगे या तो कलाकार नीचे के मंच पर आ जाएं तीसरे वाले मंच पर या फिर और उपर के तरफ साउंड के पास आ जाएं केमरी का ध्यान रखें सभी रचनकारों से बिनमर निविधन करता हूं कि वह पने इस्थान कि रहन करें था कि हम इसकार करम को प्रादम हो कर सकें महराजी को प्रणाम कर रहा हूं यह प्रण यह महराजी को दिलवाना है बगदू मैं इस कारकर्म को बहुत जल्दी प्रारम करना चाहता था सरकार मेरे अपरादों को छमा करें क्योंकि मैंने यह कहने का दुस्ताहस किया है कि मेरे यह जिद है कि जब तक आप मंच पर नहीं होंगे हम काब्य पार्ट नहीं करेंगे और यह अधिकार आपने ही दिये हैं अब मैं तो आपके चरणों का सेवक हूँ यह मेरी धरष्टता है कि मैंने ऐसा किया लेकिन यह धरष्टता करने के अधिकार भी आपके ही किता से मिलते हैं हनवानगड़ी के महंद पूज राजुदाशी विराजमान है मैं अब उनकी चर्चा कर रहा था मैं आपके चरणों में इसलिए प्रणाम करता हूं कि आपने उस दुष्ट नहराधम के लिए जो शब्द कहे इस देश में आप जैसा संद दूसरा नहीं जो इतनी हिम्मत कर सकता है कि आपको प्रणाम करता हूं बार मार इतने दिनों से यह कारिक्रम चल रहा है जो हमारे खवीगन है मरजी आपके कर कमलों से केबल एक एक समर्दी चन्द भर चाहते हैं अगर आपकी अनुमती हो मुनी उसमें से एक निकाल कमने महारा जी करें कि हम सबको अपने हास सब्सक्राइब करें कि जो काफ़े पाट करके हमारे पास तक आएगा परणाम करने अरे आप क्यों आएंगे आपके पास प्रणाम करने ये लोग आएंगे आप उसी समय स्वरती चन्न ने भेंट करेंगे चलिए हम इस कारिकरम को पराइरम हो करते हैं और सरकार एक अरिकर्म प्रारम होता है इन कभियों को आपका अशीरवाद चाहिए बस दो शब्दा भोल लें इनको अशीरवाद दे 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 कि श्रीराम नमह गुरुब्यो गुरुपादुकाभ्यो नमह परिभ्या परपादुकाभ्या आचार सिद्धे स्वरपादुकाभ्यो नमोस्तुसीता पतिपादुकाभ्या अन्यना नंदनंबीरं जानकी सोक्यनासनं कपीसमक्षंतारं बंदेलंका भयंकरं श्री राम जय राम जय जय राम बुलू राम चंद्र भगवान की बागेश्वर हनमान्जी महराज की सद्गुरु भगवान सन्यासी बाबा की बागेश्वर धाम के सभी पागलों की यग्यनारायन भगवानी की आज के आनंद की कभी सम्मेलन की भी सभी बाग देवी सरश्वती के कृपा पात्र कभियत्री और कभियों की भी जय हरी सरणम आज हम सबका सोभाग है पाबन तीर्थ स्रीधाम भागेश्वर धाम की धर्ती पर लगातार संतों का आगमन उनकी चरणों की रज उनका मार्ग दर्शन उनके दर्शन हम सबको प्राप्त हो रहे हैं पाँच मार्च को दिन विसेश्था पूरे भारत के महापुरस आज विद्यमान थे लिकिन कल भी कम नहीं है हर दिन रंग चरता चला जा रहा है संतों की कृपा उनकी मंगल में उपस्तती आज जो है अभी जब संत सम्मिलन हो गया सो हम चले गए अंदर आगी को लगो बुढ़ापे को सरी सो लुड़क गए और जमीन में ही सो गए कब वहीं बैठे बैठे सो गए हमें खुद पता नहीं है हमें तो एक डेड़ घंटे बाद जगाया गया कि आप उठो अब अंतिम युद्धा बचे हो पर जो है बड़ी मुश्किल से तब तक पता लगा कि जितने भी सांस्कृते कारिकम थे पूरे हो गया केवल आप ही बचे हमने का कि कभी बचत बाद में हमका बचते दो वहीं भर हैं बाकी क्योंकि कभी ही एक ऐसे होते हैं जो दूसरों से कहते हे रण चंडी तुम उठो अब हात में तलवार लो जी घर पे सो जाते हैं हो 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 हमको पता लगा कि कभी सम्मेलन बाकी है हमें बहुत प्रशनता हुई आज की रात्री और खास भी है कि इन कभीयों के द्वारा स्रिंगार रस करुन रस आप सभी रसों को व्यंग भी बीच बीच में होंगे और कभी सम्मेलन के बाद में प्रशनोत्तरी जैसे कल की थी वैसे आज करेंगे अब हम रीचार्ज हो गए हैं सो नहीं जाना तुम लोग ठीक है और कल सन्यासी बाबा की दीक्षा है दोपहर बारा बजे से एक बजे तक इस थान हम आपको दो मिनट में बता देते हैं कि कहा पर है और इस्थान कहां पर है क्या रामदर्बार में हैं कि पुराने वाले और परसों दिब्ब दरबार लगाया जाएगा आज जो है परम पुझ जुना पीठा दीश और पुझ श्री अउधेशा नंजी महराज जी को पहुचना था परंत उनके स्वास्त में अचानक भगबान बाला जी दया करबे तो कल परसों में जैसी भी अनकूलता होगी वो पहुचेंगे और सीहोर वाले मिस्रा जी का हेलीकॉप्टर साम होने के कारण उड़ा ही नहीं है अब कल अगर उनका उड़ा आएगा तो कल का कल बताएगे लेकिन कल जो है ब्रश्रीधा मृद्धावन के अनुरुद्धाचार जी महराज जी पधार रहे है और परंपुझ श्री ज्याना जी गीता मनीशी जी महराज जी भी कल पधार रहे हैं तो प्रती दिन संतों का आगमन उनका आशिर बचन उनकी क्रपा हम सबको प्राप्त हो रही है यग जो है अमर जबान सहीदों के लिए है आप उन सबका परिक्मा करो उन सहीदों के लिए भगवान से प्राथना करो और स्री बागे सुरहनमांगी के दर्शन करो आज सुबह बताया गया कि लगबग चार लाख लोग बागे सुरधाम प्रांगण में थे लगबग 6-6-7-7 घंटे में दर्शन भै तो जिनको भी कल सुबह दर्शन करना है तो थोड़ा बिलंब से करना कुछ लोग क्या है कि कल का हमें बताया कि कुछ लोग दो बजे रात को ही लाइन में लग गए इसलिए लेट वह उन्हें लगा कि हम जल्दी लगेंगे तो जल्दी हो जाएं आप लोग ना सोसा के हमाय जैसे अपने ब्रह्मा जी को 9-10 बजे उठाओ तो 9-10 बजे आप वहाँ दर्शन करने जाएंगे तो थोड़ी अनकूलता होगी हमारा मत कहने का मंतब ये है कि आपको अनकूलता होगी धक्का मुक्की और बहुत जादा लंबी लाइन से आप बचेंगे लेकिन आज महा कुम्ब सरबत्र दिखाई पड़ रहा था जहां देखो एक व्यक्ती हमसे पूँच रहे बोले कैमाराज जी कितने कुंडी यग है हमने का कुंडी तो वैसे 108 कुंडी है लेकिन एक बात बोले बोलो हमने का जितनी मुंडी उतनी कुंडी हमाराज पास आए बोले कितनी कुंडी यग है हमने का कुंड तो 108 है पर जितनी मुंडी उतनी कुंडी आज सरबत्र 3-4 किलोमीटर के अंतरगत मुंडी मुंडी भागे सो धाम के पागलों की दिख रही थी इतनी कुंडी यग चल रही है हारे हारे परसों दिब दर्बाल लगेगा आप सवानंद लो खूव यग का ये अभी हम आपको टीवी स्क्रीन पर आज का नजारा दिखवा रहे है जरब यह दिखाईए यह देखो नजारा परिक्मा मार्ग का नजारा है ये दस बजे का और जगए पैर रखने को जगए नहीं थी उतने ही परिक्मा मार्ग में उतने ही पीछे की तरफ उतने ही यहां कथापंडाल में उतने ही यग साला में और जिग जैग में अंधर जहां से अंधर दर्शन करने जाते हैं उसमें भी लगबग दस से बारा हजार लोग जिग जग में प्राता काल रात त्री से लग गए थे तो कल सुबए का हम आपको ये जो आज सुबए का नजारा देखाया ये है आज का नजारा पूरा आप अपनी टीबी स्क्रीन पर अगर देखो तो इसलिए हमने आपको कहा है कि नौ-दस बजे कल दर्शन करना लेकिन ऐसा आउसर छोड़ना नहीं खैर अब माइक जादा नहीं पकड़ने नहीं तो कहा है कि आपत हो जहे है कभी लोग बहुत खतरनाक होते हैं इनसे बचना चाहिए ये बातों ही बातों में कब प्रशंसा से खीचना प्रारंब कर दें कोई ठेकाना नहीं है इसलिए सब का सम्मान करो या ना करो पर कभीयों का सम्मान जरूर करना चाहिए अपनी एज्जित बनाए रखने के लिए लेकिन बहुत आनंद आज सब लोग आए हैं हमको बहुत प्रशंसा हो रही कि एक से एक सरस्वती के कृपापात लोग आए हैं बड़े आनंद के साथ हम सब सुनेंगे हम भी सुनेंगे अब पटेरिया जी अब आप बोलो जो कुछ हूँ बोलने हो जिसको पहले युद्ध के लिए भेजना हो सो भेजा जाए स्री सिता राम भगवान की बागेस और हनमान जी की हनमान गड सुजी हम से बोले भाया चमा करो और या तुम्हारे लिए तन भी है मन भी है धन भी है और गण भी अछा हम एक बात वो लए हमें हमझा बोले यार हें हो वह लो आप video cutting हम करके हो सकते हैं हम नहीं बोले यह यह एसे fire vigran महतमाiteं तो भारत जप यह से महतमा है भारत हिंदू राष्ट तो बन करके ही रहेगा और आज के कभीयों को भी प्रात्ना है अगर आसू कभी कोई बैठा हो तो एक कभीता हम उस पर चाहेंगे ये कन्या विवाय हम इसलिए करा रहे हैं कि भारत के जितने भी मंदर हैं उनकी दान पेटियों से अगर ऐसे ही गरीब बेटियों का घर बसा रहा जाने लगे तो भारत विस गुरू बनने से कोई नहीं रोक सकता है यही कलपना को लेकर यही क्रांती को लेकर और जो कहते थे कि मठो और मंदर कमाने के लिए होते हैं नहीं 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 जगाने के लिए होते हैं यह जगत को जगाने के लिए इसलिए बागे सुधान से उन्हें निरासरत बेटियों का विबाय हो रहा हर बेटी को एक एक फटपटिया है बुंदेल घंड में मोटर साइकल को फटपटिया कहते हैं हाँ आप लोग कहते हैं बाइक हर व्यक्ति वर आप नम बहुत होतें कोही कहता बाइक बोटरसाइकल हमारे बुंदेल खंड के भोले फठफठ़िया ही भोले फठ़ठिया है हदो हर बेटी को एक एक फठफठिया भी है खूब सुन्दर विवस्ता है, दो जगए चाय की विवस्ता है, चार जगए चाय की विवस्ता, दो जगए सरबत की विवस्ता, बड़िया भंडारा है, खूब पाईए, प्रेमपुलबक रहिए, हरीगो नगाईए, साथ तारी को परचा बनवाईए, मुस्कुराईए, आठ तारी को घराती या बराती बनकर आईए नो तारी को अपने घर जाईए पूज महराजी ने हम कवियों को अपना अश्विरवाद दिया सरकार रण चंडी का हो आवाहन रण बहरों सब तैयार खड़े रण चंडी का हो आवाहन रण बहरों सब तैयार खड़े हम सब की रख्षा करने को जब भागे सो सरकार खड़े प्रणाम करता हूँ आपके श्रणों में आपने कहा कि कभियों से डरना चाहिए हमारा सोभागे है कि आप भी कभी हैं जितने गीत हम सुनते हैं भजन सुनते सब आप उसके रचनाकार होते हैं तो आप भी हम लोगों के हैं आप भी कभियों में शामिल में प्रणाम करता हूँ आपके चरणों में महराजा च्छत्र साल ने भी कहा कि कीरत के विरुवा कभी हैं इनको कभ हूँ कुमलान न दीजे कीरत के विरुवा कभी हैं इनको कभ हूँ कुमलान न दीजे एक बस महराज च्छत्र साल का एक छंद पढ़के मैं माईक सौपूगा संचालक को महराज च्छत्र साल ने कहा क सुदामा तन महाराजी सुनें आप कि सुदामा तन हेरे तब रंक हुसें रावकीन हो बिजुरतन हेरे तब राजा कियों चेरे सें कुबरीतन हेरे तब सुन्दर सरूपदीनों दुरूपदीतन हेरे तब चीरवलों चेरे सें तो पस एकार पार्ण को प्राणम करता हूं और संचालन के लिए बुलाता हूं अपने पुत्रवत रहना मुनिप्रताप सिंग को उसको एक माईक सुपता हूँ चाहता हूँ कि अध्वुष तंचालन करे और यह अध्वुष कारिक्रम हो अध्यादा बागेस्वर धाम सरकार की कुछ लोग सो गए हैं साइड देखिए निद्रा का समय है लेकिन जब आप समसो जाएंगे तो फिर इस देश को जगाने वाला कौन है इसलिए निवेदन करना चाहता हूँ जितने लोग पीछे बैठे हुए हैं जो लोग खड़े हुए हैं उनसे अन्रोध करना चाहता हूँ कि अपने स्थान पर बैठ जाईए क्योंकि अब ये साहित्तिक महायग्य प्रारंब हो चुका है बागेस्वर धाम सरकार की बालाज की महराज की गुर्दे भगवान की सन्यासी बावा की मेरे कमजोर कंधों पर आज के इस कारिक्रम के मंच संचालन का दाइत्त सौपा गया है इन सभी कवियों में मैं सबसे छोटा हूँ और उसके बावजूद ये इन कवियों की महानता है इस मंच की परंपरा है कि मेरे कमजोर कंधों पर इतना बड़ा दाइत्त सौपा है महरास्री के आसिरवाद से बाला जी की कृपा से इन सभी वानी पुत्रों के आसिरवाद से पूर इमानदारी के साथ निर्वहन करने का करण करूंगा एक वार आप सभी लोग तालियां वजा कर मुझे आदेशत कीजिए तो मैं अपनी बात प्रारम करें कोई भी साहित्तिक महायग्य हो यह हमारे मंच की परंपरा है जब तक माता सरुसुति की हम इस्तुति नहीं करते हैं मा बागेश्वरी की आराधना नहीं करते तब तक वो कारिक्रम हम प्रारम नहीं कर सकते इसलिए आज के इस कारिकम को प्रारम करने के लिए माता सरस्ति के स्रीचरणों में सब्द सुमन अर्पित करने के लिए हमारे मद्द में देश की लाडली कवित्री भपाल से चलकर हमारे मद्द में उपस्तित हुई है परम आदनिया दीदी, अनुस अपंजी से मैं निवेदन करना चाहता हूँ कि आप आएं और माता सरस्ति के स्रेट चणों में सब्द सुमन अर्पित करके आज के इस कारिकम को प्रारम करने की हमें नुमत्ती परदान करें एक बाद जोड़ दार तालिया बया कर आप सभी लोग स्वागत करें आदनिया दीदी, अनुस अपंजी बाला जी महराज की जय मासरस्ति की चरणों में प्रणाम करती हूँ सम्मानित मंच को प्रणाम करती हूँ यहां उपस्तित सभी राम भक्तों को प्रणाम करती हूँ बाला जी के भक्तों को प्रणाम करती हूँ मा की वंदना के लिए मुझे कहा है कुछ पंग्तियां, प्राथना की, कामना की पंग्तियां निविदित करती हूँ इसके बाद अपने करम में अपनी बात रखूंगी सुनिये गा हाथ जोड़ आपको नबाउं शीष दिन रहन स्वर ग्यान दीजिये न मामी मात शार दे हाथ जोड़ आपको नबाउं शीष दिन रहन स्वर ग्यान दीजिये न मामी मात शार दे शान्ति सुख भाई चारा फेले हर गाओ गाओ नेह दान दीजिये ना मामी मात शार दे द्वैश बेरी इरिशा की जड़ मूल काट दो शक्ति दान दीजिये ना मामी मात शार दे शोशितों और पीडितों के लिए उठे लेखनी ग्यान दान दीजिये ना मामी मात शार दे पाप क्या है पुन्य क्या है जूट क्या है सत्त क्या है जान सकूं तर्क का विधान दे मशार दे उताव ली हो सांस सांस जिसकी एक गंध को अब तो पसीने को वो मान दे मशार दे मौल भाव भावना का जिसमें न लग सके अब तो एक ऐसा हिंदुस्तान दे मशार दे मौल भाव भावना का जिसमें न लग सके अब तो एक ऐसा हिंदुस्तान दे मशार दे लेखनी के तीर लगे जालिमों के वक्ष पर आसुओं को दर्द की कमान दे मशार दे आसुओं को दर्द की कमान दे मशार देखिए कुछ बेवस्थाएं हैं वो बनानी पड़ेंगी तभी ये मता सरस्थी का महायग्य संपन्न हो पाएगा दिल्ली मंडल के आधनिया खंडेल वाल जी ने आज एक बहुत ही महत्पूर कार किया है उन्होंने सेवा का एक अनूठा उधारन यहां उपस पेस किया है मैं उनका बहुत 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 आभार व्यक्त करना चाहता हूँ कि इतने भक्तों को इतने सरधालूओं को उन्होंने सरवत मिलाने का कर किया मैं चाहता हूँ एक बार दोनों हाथ ठाकर जोरदार तालियों के साथ उनका अविननन करें दिल्ली मंदल से खंडेल वाल जी का बहुत बादाभार मैं इस मंच के माध्यम से भी करना चाहता हूँ आईए अब ये कारक्रम प्रावम हो चुका है मता सरुसुति की आराधना की ये महराज जी की विशेश करपा रहती है इन वानी पत्रों के उपर जो लोग खड़े हुए मेरा निवेदन है कि आप लोग बैठ जाएए क्योंकि किसी ने लिखा है तरलता चाहिए इसको कड़े होकर नहीं आता ये लगुता में समाया है बड़े होकर नहीं आता ठकीरों की ये महफिल है यहाँ पर बैठ ना होगा कभी आनंद कविता का खड़े होकर नहीं आता तो मेरा निवेदन है आप सभी लोग अपने अपने इस्थान पर बैठ जाएए ये माता सुरसुति का महायग है हमाई ये कारिक्रम प्रारम करना है आप सभी लोगों का जो ध्यान है वो इस माइक पर होना चाहिए क्योंकि ये वानी पुत्र लंबी यात्रा तेकर के आपके बीच में आए हैं अगर आप इनको सुनेंगे पूरी तनमयता के साथ उर्जा के साथ सुनेंगे तो निश्यत रूप से आपको भी आनंद आएगा और इन कवियों को पढ़ने में आनंद आएगा क्योंकि ये वो वानी पुत्र हैं इनके पास किरसीवी प्रकार का कोई वादियंत्र नहीं होता है ये केवल और केवल आपकी तालियों की प्रतिक्रिया के आधार पर चलने वाले कवी हैं आप जितनी अच्छी तालिया इन कवियों को देंगे ये उससे अच्छा कावेपाट आपके समक्ष प्रस्तुत करने का भी काम करेंगे ये मेरी पूरी जिम्मेदारी बनती है और आपको सभी लोगों को आश्वस्त करने दना चाहता हूँ कि आज इस मंच पर वो कावेपाट होगा जो आपने इन कवियों के मुखार बिंदू से कभी नहीं सुना होगा इसलिए जो अवेवस्था फैली हुई है उसको आप बिराम देदाए क्योंकि अत्शीक्र हमें ये कारक्रम प्रारम करना है माता सरसोती की आरादना हुई महराज जी की कृपा हम सभी कवियों पर बनी रहती है हमारे मद में परमपूज आचार जी की भी उपस्तिती हो चुके बहुत बहुत आपका स्वागत बंदन अविनंदन करना चाहता हूँ एक बाद जोरदार तालियां बजाईए अब महराज जी हमारे मद में उपस्तित है भाई सब ये जोरदार हैं तो रहने दीजिए इससे जादा मैं अकेला बजा लेता हूँ एक बजा के दिखाईए अब तालियां जजेश्री राम जजेश्री राम आईए अब इस कारिक्रम को हम प्रारम करते हैं महराज स्री की ये विनम्रता है ये उनकी दया है हमारे उपर कि वो हम कभीयों को समय देते हैं और खास तोर से वो कभी सम्मिलन सुनने के लिए आए हैं किसी ने लिखा था महरासरी के लिए मैं कुछ पढ़ना चाहता हूँ और देखना चाहता हूँ यहां कितने हाथ उनके सम्मान में बढ़ते हैं आपकी तालियां उनके सम्मान में उनके चलों में अपनी उपस्चिती धर्ज कराएंगी किसी ने लिखा कि अमीरी की तो ऐसी की कि अपना घर लुटा बैठे अमीरी की तो ऐसी की कि सब के घर में जा बैठे आएए मैं इस कारिक्रम को अप्रारम करने वाला हूँ अब हमारे मद्द में क्योंकि समय की अपनी सीमाएं हैं जिन कवियों की सूची आई थी उससे अधिक कभी मंच पर उपस्थित हैं आएए मैं एक ऐसे उर्जावान कभी को यहां सौपना चाहता हूँ क्योंकि वो कभी किसी भी भूमिका का महताज नहीं है वो कभी जब इस माइक पर आएगा तो अपनी भूमिका सेम बना लेगा लेकिन सिर्फ इतना जरूर निवेदन करना चाहता हूँ रंग जी ने लिखा कि अनेकों प्रश्ण ऐसे हैं जो दहराए नहीं जाते बहुत उत्तर भी ऐसे हैं जो बतलाए नहीं जाते मेरी ख्वाई से तुमको चांद तारे तोड़ कर दे दू मगर चादर से बाहर पाउं फैलाए नहीं जाते मगर चादर से बाहर पाउं फैलाए नहीं जाते और यहीं सब सोच करके तुम इन्हें दिल में जगे देना कि घर आये हुए महमान लोटाई नहीं जाते एक बार दोनों हाथ ठाकर तालियों की गरगलार से आमंतित करें वाई पंकच पंडित ललित पुर बहुत उर्जाव कभी है और मैं पूरे दावे के साथ कह सकता हूं इस पूरे प्रांगर का तापमान बढ़ाने का काम करेगा भाई पंकच पंडित एक वार पुन है जोड़दार तालियों से स्वागत करें भाई इस माइक को ठीक कर देना यह दूसरा माइक है इसको ठीक कर दो एक दम मा शार्दे परंब्रम मौमा भारती के चर्णों मैं प्रणाम करता हूं मा पठादेवी को प्रणाम करता हूं पूज संत स्री की उपश्टिती है सभी संत समाज यहां पर बैठा है मैं वहीं से अपनी बात प्रारंब करता हूं और मैं चाहता हूं कि जहां पर मेरी बात मेर आशिरवाद दे सकते हैं मैं निविदन करता हूँ किस्तों में ना बजाएं बजाएं तो पर पूरा सतन एक साथ बजाए क्योंकि मेरा नाम पंकज है पंकज का परयावाची कमल होता है कमल के मिना देश नहीं चलता है आप जानते हैं और पूज हनुमान कड़ी के मंत मांत जी बैठे हैं मैं एक बात और कहता हूँ कि पूरे देश में भले भाजपा का चुनावचन कमल का फूल हो लेकिन हम उत्तर प्रदेश से आते हमारे यां भाजपा का चुनावचन बाबा का बुल्डू जरी होता है तब मैं चार पंक्तियां पहले पूज गुरुवर वैटे हैं संत समाज बैठा है उनके चड़नों में निवेदित करता हूँ जिन संतों के माथे पर जिन संतों के तन पर भगवा है माथे पर चंदन है जिन संतों के तन पर भगवा है माथे पर चंदन है जिनके त्याग तपोवल से उन्नतिय धर्म सनातन है जिन संतों के आने से हर्षित पावन हो जाती है कोई नीरस कुटिया जैसे मनभावन हो जाती है जिन संतों की भक्ती से निर्वल को शक्ती मिलती है जिन संतों के चरणों को छूने से मुक्ती मिलती है उन चरणों की पावन रजमाथे से आज लगाता हूँ और आप सभी संतों के चरणों में यह सीस जुकाता हूँ और क्या है ये बुंदेलखंड का महाकुम्ब ये बुंदेलखंड का महाकुम्ब 1857 में महाराइन लक्षिमाई ने अपने प्रष्ट भाग पर अंग्रेजों के अपने प्रष्ट भाग पर अपने सिसु को बांध कर अंग्रेजों से युद्ध लड़ा तब बुंदेलखंड का नाम लंदन तक पहुचा और आज जब हुज महाराजी लंदन गए और वहां सनातन की विजय पता का गार कर आए तो निश्चत रूप से मैं कह सकता हूँ कि बुंदेलखंड में दो ही ऐसे लोग, दो ही ऐसे व्यक्तित हुए हैं एक तो महाराजी लक्षिवाई और दूसरे हमारे पूज गुरवर जिन्होंने लंदन की चाती पर हिंदोस्तान के जंडे को बाया है तब मैं नवेदन करता हूँ कि बुंदेलखंड का महाकुम क्या ह आखों से जिनकी आशू बहते हैं धन से निर्दन हैं, महनत मजदूरी से करते लालन पालन पोशण हैं, नंगे पैर फटे कपड़े इससे जादा कुछ पास नहीं, लेकिन उनसे अच्छा कोई बाला जी का दास नहीं, ऐसे असहाए गरीवों का पूरा अर्मान यहां होगा हर गरीव की बेटी का अब कन्यादान यहां होगा, हर काम भगेश्वर धाम करेंगे पूरा है विश्वास मुझे, पंडित धीरेंद्र कृष्ण जी मैं दिख रहा बहुत कुछ खास मुझे, आशिरवाद यहां वरवद को देते स्वयम मारूती नंदन, बुंदेल कंड के महाकुंभ में आफ सभी का अविनंदन और अब मैं जो कहना चाहता हूं, यह एक व्यक्ति जूम जाएगा, और राम भक्तों की तालियां देखना चाहता हूं, बागेश्वर धाम के पागलों की शक्ति और सामर्थ देखना चाहता हूं, पंक्तियां पड़ता हूं, हम हिंदू के रखवाले हैं बाबा बागेश्वरवाले हैं मैंने कहा किस्तनी चाहिए ठोक में तालियां चाहिए दे तो पूरा सथन बजाये नहीं तोantee हर अजघ्र हैं i good luck वाले हैं बाबा वागश्वर वाले हैं सन्यासी बाबा के चेला यह पागल भटों का मिला साधू जी सीता राम जपो बाबा वागश्वरधां जपो अर्ची खुद ही लगजाएगी कठनाई हल हो जाएगी भजरंगी के आरादक हैं बंबं भोले सनरक्षक हैं माला संग भाला रखते हैं माला संग भाला रखते हैं इतिहास रुधिर से लिखते हैं दुष्टों की ठट्री बांध रहे हिंदू सागर को लांग रहे अपने भी जिम्मेदारी है काशी मधुरा की वारी है गुर्देप का वचन निभाना है बुल्डोचर हमें चलाना है जग में भगवा लहराना है अब हिंदू राष्ट बनाना है इन्हाँ जीओ पंकल वाह अलो वाह कमाल कर दिया व जजय श्री राम अधबत पंकज वाह कमाल कर दिया वाह और अभी पास्टो वर्सों के लंबे संघर्ष के बाद मर्यादा पुर्शोत्तं स्री राम के मंदर का निर्मार हुआ ये मंदर महज मंदर नहीं है ये मंदर सवा अरव हिंदूओं के स्वाभिमान का प्रतीक है और जिन लोगों को लगता है कि अस्पटाल बनना चाहिए था मंदर गलत बन गया मैं उनसे निवेदन करता हूं कि बाबा बाग इश्वरधाम के चड़नों में आओ यहां 300 बैट का कैंसर अस्पटाल भी बन रहा है लेकिन हम इतने पागल थोड़ी है हमारी जो जमीन हम वहीं अपना मंदर बनाएंगे भाई मैं चार पंक्तियां निवेदन करना चाहता हूं और आपको आशिरवाद चाहता हूं महाराजी मस्तक पर सजने को वातुर चंदन कैसा हूता है धरती पर पक धरने से इस पंदन कैसा हूता है और सारी दुनिया नजर गड़ाए यातुर होकर बैठी है वर्स पाँच सो बाद राम का बंदन कैसे होता है तब मैं कहता हूं कि सदियों तक संघर्स किया तब जाकर विले हुआ है काले बादल छाट दिये नौ सूरज उदय हुआ है वा नर सैना के वट निशाद की नईया बोल रही है रगकोल नंदन की जाई सर्यू मैया बोल रही है तलवार हमारी शत्रू की गर्दन से खेल रही है राणा की जूती शहिंसाह की पगड़ी ठेल रही है अरे भूमंडल पर एक नयाव न्यास हुआ है देखो सूरदास की याकों में प्रकाश हुआ है देखो और इट इट पर श्री अयुद्या दाम लिखा है देखो और बाबर की चाती पर हमने राम लिखा है देखो बाबर की चाती पर हमने राम लिखा है देखो और यह मंदर महज मंदर नहीं है अंदकार कितना गहरा होता है सूरज से पूछो अंदकार कितना गहरा होता है सूरज से पूछो कीचड में रहना कितना मुश्किल है नीरज से पूछो कितने प्यासे खोज रहे हैं पानी गागर से पूछो खारे पानी की पीडा जाकर के सागर से पूछो कितने थे मारीच यहां सोने के हिरनों से पूछो और पृतिच्चा करने वाले याकुल नैनों से पूछो राम ललाके याने की खुशहाली भारत से पूछो चारों और बने उचे हर बड़ी इमारत से पूछो शाप मुक्त होते पत्थर जिन पग इस परसों से पूछो सादू संत महंत सादवी के संघर्सों से पूछो प्रारदान देने वाले को ठारी लड़कों से पूछो मंदिर बनता देख नहीं पाए जो पुरकों से पूछो और खून से लटपत अगनी में जल रहे गोधरा से पूछो और यह सनातन मैंने पड़ा है और मैंने सुना है कि जिस परकार जल का धर्म होता है शीतलता जिस परकार वायू का धर्म होता है भेते रहना जिस परकार अगनी का धर्म होता है तपन ठीक उसी परकार हम सनातनियों का धर्म है मानवता और हम मानवता के पुजारी हैं हम तो नाग को दूद पिलाने वाले लोग हैं लेकिन मित्रों मुझे पीडा होती है जो हमारे देश पर हमारे धर्म पर कोई व्यक्ति टिपड़ी करता है हमारे सनातन को डेंगु मलेरिया कहता है हमारे धर्म को गाली देता है हमारे देश को गाली देता है तब एक कवी क्या कहता है मैं पंक्तियां परता अन्याय अन्याय अनीतिवा अधर्म के पथ पर अयाशी भोग विलास अधिक मिलते हैं न्याय नीतिवा धर्म सत्त के पथ पर कष्ट बहुत वनवास अधिक मिलते हैं तो क्या उम्मीद करें हम सिंगासन से दृतराष्ट हमेशा अंदे ही होते हैं जो पांच गाउं भी देने येसे कतराएं वहीं लाश को कंदे पर ढोते हैं तो किसने अपने दिल्में क्या रखा है कहने को अब कुछ भी सेथ नहीं है यगे सब कहते हैं मगर सभी के दिल्में देश नहीं आ यद देश सभी का है यह सब कहते हैं मगर सभी के दिल में देश नहीं है तो फर्सा भाला बर्ची तीर कटारी फर्सा भाला बर्ची तीर कटारी नंगी तलवा रोपर धार चड़ाओ विद्रोह गर्जना क्रांती घोस के घोसक पांच जन्न का नाद करो ललकारो लहू गर्म है और बसंती चोला लहरा दो अंबर में विजय पता का उटो पजाओ अब रड में रड भेरी दागो तोप करो बिसफोट धमाका तो जीवन और मरण दोनों निश्चत हैं तुम्हें समर में अभी मन्नी होना है जागो जागो भगत सिंग के भक्तों फिर खेतों में बंदू के बोना है और चार पंक्तियां पढ़ता हूं सागत भई पापयों का पाप करता है पापयों का अंत होली का का अंत प्रहलाद करते नहीं तो भारतिये ताकशीस कभी ना जुकेगा हम मौत से चमाकी भरयाद करते नहीं तो पत्थरों से देंगे हम इटों का सदा जवाब बैसे हम व्यर्त का विवाद करते नहीं और खेलते हैं होली हम शत्रूओं के रक्त से ही रंग और पानी अगली पंग्तियां उन्हीं के लिए बावा विस्वनाज जी के परमपूजी पुजारी जी हमारे मद्द में आ चुके हैं एक बाद जोरदार तालियां बजाकर हम उनका अविनंदन करें उनके पावन चैनों में अपने सरद्धा की तालियां अब यह एक बाद जोरदार तालियां बयाकर आप आदेशित करिये यह पुने काविपाट चलेगा भई पंकर स्वागत बाबाव शुनात की नगरी से महराजी का आगमन हुआ है वहीं से बात प्रारंब करता हूं यही समय है देश धर्म के लिए हवन करने का यही समय है देश धर्म के लिए हवन करने का यही समय है रचन्डी के यहावान करने का यही समय है पुना देश में रामराजलाने का यही समय है हर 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 महादेव गाने का तो यही समय है अगनी पत्पर नित आगे बढ़ने का यही समय है गजनव्यों की छाती पर चड़ने का और धर्म दोजा लेकर हाथों में अंगराई भरने का और यही समय है सोमनात की भरपाई करने का यही समय है सोमनात की भरपाईद करने का और अभी बाबा विश्वनात में हमें पूजा करने का महराज्य अधिकार मिला है मैं वहीं से बात प्रारम करता है अच्छा पड़ रहे हैं बाबा विश्वनात मंदिर के दर्वाजे को खोल रहे हैं कासी वासी कैलासी अविनासी की जए बोल रहे हैं जिसने सब के पाप धुले थे उस गंगा के दाग धुले हैं भांग धतूरा बेल पत्र के अबजा करके भाग खुले हैं संतों को उपहार मिला है भक्तों को तिवार मिला है तोड़े गए मंदिरों को पहले जैसा आकार मिला है और नंदी से पूछा तो बोला मुझे मेरा परिवार मिला है और वर्षों बाद सनातनियों को पूजा का और चार पंक्तियां बुंदिल खंड का महामोस वापकी ताकत आपकी ऊर्जा बताएगी महराजी में समर्पित करता हूं हारी है अनीती नीती की जय हुई है हारी है अनीती नीती की जय हुई है राम राम नाम की विजय हुई है मतुरा और अयुद्या अब आपकी नहीं है ज्यान बापी भी तुम्हारे बापकी नहीं है अब आपकी नहीं है ज्ञान बापी भी तुम्हारे बाप की नहीं है और महराजी ये चार पंग्तियाम सनातनियों का गर्व इन चार पंग्तियों पर गर्व करना मैं निवेदन करता हूं मत्रौ की उरिशारा करता हूं हम धर्म सनातन के प्रहरी माथे पर तिलक लगाते हैं अधिकार नहीं मांगा करते अपने कर्तब निभाते हैं संकट में शंकर वन करके विस्पान स्वयम कर लेते हैं दो मुठी चावल खा करके दो लोक दान कर देते हैं और मुझे राम राज कैसा चाहिए राम राज कैसे आएगा मैं निवेदन करता हूं हमें और आपको करना क्या है राम नाम की धुन गूंजे हो सूर उदय का अभिनंदन इसनान ध्यान सब को प्रनाम हो सुबह साम पूजा अर्चन दीप जले और शंक बजे हरसांज ढले चोपाई से तन पर एक जनेव हो और धागा लाल कलाई पे वेद पुरानों के मंत्रों से धद के अगनी कीजवाला माथे पर चंदन चमकेगा और गले तुलसी माला तो तन से मन से यतन जतन से सना तनी होते जाओ चले गए जो वर्सों पहले उनको घर वापस लाओ और हिंदू हो तो हिंदू जैसे बबबर शेर नजर आओ केवल हिंदू नहीं आज से कट्टर हिंदू हो जाओ केवल हिंदू नहीं आज से कट्टर हिंदू हो जाओ और दक्षन भारत के एक नेता ने बयान दिया कि सनातन धर्म तो डेंगव और मलेरिया है खुद एट्स की पैदाय से सनातन पर टिपड़ी कर रहा है मैं निवेदन करता हूँ भरात को जो तात के समान पूजते सदेव एसे यानो जों को प्यार बाटना जरूरी है गलतियां जो करता है जान वूज कर वह कोई भी यो गलतियों पर डाटना जरूरी है अर पौद है गुलाव की तो सीचते समारते हैं पेड हो पवूल का तो चाटना जरूरी है और चमायोग हो तो हम चमादान करें किन्तू शिशुपाल हो तो सीच काटना जरूरी है और जिस कवता विशेष के लिए मुझे आदेशित किया गया है महराजी निवेदन करता हूं सब्सक्राइब है है हम बुद्र के लिखंड की आतर आपको कराना चाहेते हैं हचार पंज्ञत्या में कवताभी भूमिकां मैं पड़ता हूं आपका अशिर्वाद चाहेता हूं स्वागत चाहेता हmm पन्ना मेव राजे मन मोहा के किशोर काना राजा राम जूकी राज धानी है बुदेल खंड तुल सी विहारी पद मा करसे वाणी पुत्र मेरे देश भारते की बाणी है बुदेल खंड और एक बार ताली बजा कर मुझे आदिशत करें तो बुदेल खंड की आत्रा में आपको कराना चाहता हूं स्वागत भाई महराजी बुंदेल खंड पुर रहा हूं जहां चित्र कूट के घाट घाट दोहा चौपाई गाते हैं बुंदेल खंड का महाकुंब और बुंदेल खंड के दर्शन जहां चित्र कूट के घाट घाट दोहा चौपाई गाते हैं बांदकपुर के जागेश्वर के चरणों में सीस जुकाते हैं कुंदेश्वर स्रीसिवधाम विराजे शंकर डमरू वाले हैं हम जहरा धाम के बजरंगी मद मर्दन करने वाले हैं पन्ना के जुगल किशोर का मोहक रूप दिखाई देता है बागेश्वर धाम का चमतकार सरवत्र सुनाई देता है जहां परम पूज राजंद्र दासजी योगी तपसी सादक हैं तत्या की पीतांबरा माई के हम सच्चे आरादक हैं जाँ भीम कुंड का कुंड अनूठा अनुठा अनुपम एक अजूबा है शिवतांडव कक्रामत मंदर उत्सव की धरा महोबा है जिसका ना कोई और छोर और चादाम रजधानी को और सो सो बार नमन मेरा बुंदेल खंड के पानी को सबसे पहले आजादी का हमने ही बिगुल बजाया था रानी जासी के चरणों में गोरोन सीस जुकाया था आला उदल की गाथा सुन तलवार नाचने लगती है मरदन सिंग राजा खेत सिंग की कथा वाचने लगती है बुंदेल केसरी छत्र साल से मौत सयम घबराती है बुंदेल खंड की माटी दुनिया भर में पूजी जाती है हम तूफानों से लड़ते हैं हम जुगनू के रख वाले हैं अम मदुकर शाह बुंदेला का विद्रोय जगाने वाले हैं हर दौल लला आला उदल लट्षमी बाई मरदानी को और सो सो बार नमन मेरा बुंदेल खंड के पानी को और बुंदेल खंड के महापुरुस हम ध्यान चंद का जादू है रानी जहलकारी की कटार हम ध्यान चंद का जादू हैं रानी ज्छलकारी की कटार में थिली शरण की पंच बटी हम उमा भारती के विचार हम ओज तरण सागर का हैं ददाजी के अनुयाई हैं हम देश राज के लोक गीत और बांदा की तरणाई हैं हम हैं हमीर पूर से अमीर और फाग इसुरी गाते ह हम आशुतोश राना का अभिनए दुनिया को दिखलाते हैं बल देवगर की है तोप हमी और खजरा हो की शिल्प कला हम गौर डॉक्टर हरी सिंग हमी देवगर की मूर्त कला जलधारा यहां जटा शंकर की चंद रीकी सारी है का लिंजर अपरा जे यह दुर्गगर पहरा सिद पहारी है तुलसी पदमा करकव के सब के गूंज रहे स्वरवानी को और सो सो बार नमन मेरा बुंदेल खंड के पानी को हम गयहूं मतर चना सोया उर्दा की फसल उगाते हैं हम सेरा राई बधाई नौरता दुनिया को दिखलाते हैं मानो या ना मानो सचमेना बेन भलोना भ दुनिया को बतलाया समसे बड़ा रुपईया है लालित ललित पूर का हम ही बरवासागर की हरेयाली तहरोली गुर्सराय में रसबर साती अपनी बुंदेली पिरसद्य कौच की राम लिला कालपी व्यास का मंदिर है लंका मिनार जालोन की उची किला अनोखा समतर है सो सो बार नमन मेरा बुंदेल खंड के पानी को और अंत्यम पंक्तियां पढ़कर अपना इस्थान लेता हूं स्वागत भाई महराज जी आपने मुझे आदेशित कियाता कि बुंदेल खंड में कुछ चीजां छूट गई है पिछली वार मुझे याद है और आपने वो तीन विसाय मुझे दिये थे एक पलायन एक किसानी और एक गरीवी मैं चार पंग्तियां बुंदेल खंड की जो कमी है मैं चार पंग्तियां वहाँसे प्रारंब करता हूं और आपका अशिर्वाद चाहता हूं सागत भई मैंने पढ़ाए कि मुझे नहीं पता पारस पत्थर अस्थित्तों में है या नही महराजी मुझे नहीं पता पारस पत्थर अस्तेक्ट में है या नहीं लेकिन जब बुंदेल खंड के किसानोगा श्रम में देखता हूं तो मुझे लगता js paragu कि सच्चाही में हमारा कर्थव होता है पन गड़ो से आज पानी कौन भरना चाहता है मर घटों पर प्रस्थम जाकर कौन मरना चाहता है और भोजनों में भोग 54 चाहते हैं सब मगर गाउं में खेती किसानी कौन करना चाहता है अभी चार दिन पहले पूरे बुंदेल खन में ओले खेतों में भर गई हैं तब मैं पंक्तियां निविदित करता हूं कि किसानों की इस्तिती क्या है सर पर गमचा हाथ में थैला फटा पजामा कुर्टा मेला सर पर गमचा हाथ में थैला फटा पजामा कुर्टा मेला रिष्टों से परहेज नहीं बेटी के लिए दहेज नहीं आखों से बहता निर्मल जल पेरों में है टूटी चपल कहते हैं लोग बड़े वदवूतन हुआ पसीने से खुसबू निजभरते आसु से गागर हलधर सपनों का सोदा अगर आबामें आखे मीच रहे वह खेत खून से सीच रहे पीडाओं के व करने हुए पगडंडी पर जीवन वीता भठकी जंगल जैसे सीता खुसिया देरी से लोट गई वनवास राम को सोप गई जो राज नीत की भेट चड़े दंगों में नंगे मिले पड़े सत्ता के द्वारा चले गए और हार मान कर चले गए ना सुखत कोई परणाम मिला ना पेरों को वस्राम मिला डभतर के चक्कर काटे है ना उचत मूल ना मिला पत जर की लन पड़ूम रहे निरभीक शूल पर पर घूम रहे क्यों माटी चूमने वाले वीथासी का भंदा चूम रहे और ये किसानी साधारण चीज नहीं है ये खेटी किसानी सरल नहीं ये खेती किसानी सरल नहीं मत घवरा नाय गरल नहीं पर इतनी भी आसान नहीं मुरली की कोई तान नहीं ये खेती किसानी सान सील, वायू से जादा गती सील, पानी से जादा प्यासी है, मन से जादा अविलासी है, सपने को सपन बनाती है, आगों को बहुत रुलाती है, रंगीन नहीं है धानी है, करती हर दम मनमानी है, सच में यह एक कहानी है, मिरत्यू से कटिन किसानी है उर्जा वान कावेपाथ भाई पंकच पंडित के द्वारा किया गया आप सभी लोग उर्जा भरी तालिया अगर उसके खाते में देंगे तो उसको भी अच्छा लगेगा देखें यहां पर अगर आपको बैठना है इस कारिक्रम का अगर आनंद लेना है तो आपको अपनी जीवन्तता प्रदान करनी होगी थोड़ा जीवन्त बनिये और इस कारिक्रम को भी जीवन्त बनाने का काम करिए क्योंकि यह वानिपुत्र केवल आपकी उर्जा के आधार प कावेपाट करेंगे यहां पर जब आप खामोस हो जाएंगे तो निश्चित रूप से कवी की हत्या हो जाती है या कवी के फैपड़े वाईजा काम करना बंद कर देंगे फैपड़े फटे जा रहे हैं चिल्ला-चिल्ला के लेकिन आप लोगों से मेरा निवेदन है कि आप सभी लोग उर्जा भरी आदर भरी सम्मान भरी तालिया कवियों को देते रहे तो यह कवी भूत अच्छा पढ़ने का काम करेंगे एक सूचना मेरे पास आई है ओम प्रकास गुपता उत्तराखंड इनके पिता अर्विंद कुमार गुपता पार्किंग सेवा दे रहे हैं उनके पिताजी बड़े राम दरवार हॉल में इंतजार कर रहे हैं वह भाई सब वहां पहुंच जाएं यह सूचना मेरे पास आई थी आए इस क्रम को आगे बढ़ाता हूं एक और तेवर से आपका परचे कराना चाहता हूं और सुब सूचना ये भी है कि हमारे मद्द में युवा दिनों की धड़कन बड़े भाई आदनिया भी पराग जी की उपस्थिती हो चुकी है एक बाद जोर दार तालिया बजाकर आप उनका विनंदन करिये आई इस क्रम को आगे बढ़ाता हूं और एक ऐसे उर्जावान कवी को ये मंद्द सौपने जा रहा हूं जिसन महराज जी तो पूरे दुनिया भर के पर्चे बनाते हैं लेकिन इस कवी ने महराज जी का पर्चा बना दिया तो एक ऐसा आदभोध नाम भाई कमल आगने जी के रूप में मंच पर उपस्त हैं मैं इनको उनकी अगवानी में केवल इतना कहना काता हूं बालकवी वेरागी जी ने लिखा कि आज मैंने सूर से बस जरासा ययों कहा आपके सामराज में इतना अधेरा क्यों रहा तम तमाकर वो दहाला में अकेला क्या करू तुम निकम्मों के लिए मैं ही भला कब तक मरू आसमा की आराधना के चक्करों में मत पड़ो संगराम यह घंगोर है कुछ मैं लड़ू कुछ तुम लड़ू एक बाद जोड़दार तालियों के साथ आमन्तित करिये भाई कमल आगने जी और एक निवेदन करना चाहता हूँ क्योंकि कभियों की संख्या मंच पर अधिक है इसलिए अगर सभी लोग अपनी प्रतनीदी रचना पढ़ेंगे और अपना स्रेष्ट कावेपाट यहां से करेंगे तो निश्चित रूप से यह कारेकरम सिर्स्ता की और अग्रसर होगा एक वाद जोड़दार तालियों बजाकर अभी नंदन करिए भाई कमल आगने जी यह सुब सूचना बता रहे थे सबसे वड़ी सुब सूचना यह है गुरु जी को पता है 6-7 दिन पहले आया था अपनी शादी का काड़ गुरु जी को दे गया हूँ सुब सूचना लगी है तो जब पीछे तक तानिया बजाओ फर एक अच्छी बात बताते है कल मुझको हल्दी लगेगी कल हल्दी है इसलिए हमको बहुत जल्दी है अच्छा यह लाल लाल देख रहे हो आप सोसे पीला क्यों नहीं पहना क्योंकि हल्दी से पहले मिर्च लगती है तो एकदम आनंद में रहो गुरु जी का अशिरुवाद मिला है और पर्ची आई थी बीच में यह सम्मेलन में और कारकमों में पर्ची बहुत आती है एक बा दूसरी तरफ से उनकी पतनी उठी उन्होंने कहा कि बैच जाओ मैं चेक करें ती यहीं हो कि कहीं और चले गए तो एकदम कहीं और को नहीं जा रहा है पहली चार पंक्तियां जहां से भाई पंकर ने समापन किया है और आज तो विश्वनाज जी के मंदिर से हमारे बीच मे भगवान जी के प्रतिदी की उपस्तिती है गुर्दे को पढाम करते हुए पहली कोशिश कर रहा हूं दक्षिल भारत से कावाज उठी उल्लू निकल पड़े हैं अभी रात नहीं है लगाया गया कि सनातन धर्म को मिटा देंगे डेंगू मलेरिया कि तरह हला कि जो नहीं क लेगी कुछ लोग करें ते हर घर से अफजल निकलेगा तो मैंने कहा तुम्हारे घर से अफजल निकलेंगे तो क्या बंदेलकंड में और्चा में छिप करके कभी चंदर्शेकर आजाद नहीं निकलेंगे क्या हाँ और जो अगली बात कह रहा हूं जरा पीछे तक सनन प्वात करके निकल सकते हैं तो इस देश में क्या हो सकता है पहली चार पंकतिया सुना रहाँ तो पूरा सरन तयार रहे वुरू निकल पड़े अभी रात नहीं है बातों में बात जैसी कोई बात नहीं है मेरे सनातन धर्म को कोई मिटा सके इतनी अभी किसी की भी अवकात नहीं है मंच पर भी पराग भाईया जी आगे हैं वो यार का सताया हुआ है लेकिन सच बात यह है कि अभी वो बागेश्वर धाम जी के चरणों में आया हुआ है जरा बढ़िया सी तालियां के लिए तो आनन्द हो रहा है भाया यह केवल काम आप गाने में करो हम कविता में भी कर रहे हैं अभी तक हम दो सुना रहे थे कोई लड़के कहां तरा हमने ही बोल रहा है है कोई तेरी नहीं तैसी काम करो से लिएग देखिति काम करो कामयाब हो जाओ अपने जीवन में बहुत मिलेंगे उसके जैसी काम करो तो काम पर फोकस करो अब आनंद लो जो अब अफ्ट करने जा रहा हूं पापी बडे प्रसिद अयुद्या नहीं गये कुछ लोगों ने अयुद्या में राम लला का निमंत्र ठुकड़ा दिया वो कैसे लोग हैं जो लोग जानते हैं मह्ठ जी की उपस्तिती है महंत राजु दास जी की उपस्तिती है उन्हों तोने आयोध्या में वह पक्षी भी इस वार देखे हैं जो पूरा पूरा देश छोड़के चले गहे थे लेकिन वह वहाँ पर आ गए और कौन लोग नहीं आ पए पापी बड़े प्रसिद आयोध्य नहीं गए मंतीरों से बिद्ध misinformation नहीं कई कौन नहीं गया कि पापी बड़े प्रसिद अयद्या नहीं गये, मंतीरों से बिद अयुद्या नहीं गये, रामनीत के गिध जतायू गए, मगर राजनीत के गिध अयुद्या नहीं गये. जरा तालियां अब उठाना अमगर कह दू कौन जायेगा? कौन जाएगा मोहर लगा देना अगर अगर ऐसा करोगत कौन जाएगा राज नीत ही सही मगर वो कुस्तो करने जाएगा अपने हातों में सर्यू का जल्बी भरने जाएगा कुछ सालों तक एक रहे जो ऐसे ही सभी हिंदुओं तो वो ऐसी भी राम लला के दर्शन करने जाएगा वो आनंद की बात देखो बहुत आनंदारा अच्छा गुरु जी अभी एक और घटना हुई विश्चुनात भगवान हमारे सोंवार के दिन प्रकट हुए बनारस में तो कुछ लोगों ने का ये तो फववारा है मुझे एक पुरानी घटना याद आगई एक बार एक गदे और चीते में भहस हो रही थी चीते ने का ये घास सरी है गदे ने का ये घास नीली है चीते और गदे दोनों मिलकर के शेर के पास फैसला कराने गए शेर ने गधे को छोड़ दिया और चीते को तीन साल की सजा सुना दी अब चीता तीन साल वाज जब सजा काट करके आया तो उसने गधे से तो माफी मांगी कि तुम्हारी वज़ेस मुझे जेल हुई शेर के पास पहुचा उस कहा कि महराज मेरी क्या गलती थी मुझे सजा क्यों थी मैंने तो घास का रंग सही बताया था तो उसने कहा तुम्हारी गलती ये थी मुझे पता है कि गधा गलत था लेकि तुम्हारी गलती ये थी तुमने गधे से बहस क्यों की तो कमलाग ने गधों से बहस नहीं करता उन्होंने का फवारा है तो आज महराज जी बैटे हुए फवारा कैसे अगर दो पंति में सिद्ध हो जाए और कविता हिंदी कविता कैसे बात कर सकती है दादा प्रकाश पतेरियाजगी की उपस्तिती है मंच पर अरजुन दादा की उपस्तिती है और राम भाई तुमको भी दादा कह रहा हूं तुमारी भी उपस्तिती है तो मंच पर दो तरीके से एक कवी की तीसरी दस्टी देख लीजेगा उसने का फगवारा है तो मैंने का फगवारा कैसे है और मैंने का फगवारा नहीं है सिर्फ विश्व का सबसे पुराना फगवारा है सिद्ध करके बता रहा हूं आपकी तालियों की महर लगेगी मैंने कह शिव संकर के सीज चंद्र पर चित्र देखियेगा शिव संकर के सीज चंद्र पर मा गंगा की धारा है रहा उताओ नहाँ तो झेंट नहीं दो- चार मंदिरों की ही सिर्फ इमारत का इनके पीछे छुपा हुआ है स्वाब इमान इस भारत का आखिर कब तक मुँ देखेंगे हम अपनी बरबादी का अब अर्मान न पूरा होने देंगे किसी जिहादी का स्वाब इमान के शत्रू के मस्तक पर बान जरूरी था काशी और अयोध्या का फिर से निर्मान जरूरी था वंचित हिंदू रहा सदा से मंदिर और शिवालों से लेकिन महाराना अब उत्तर देंगे तीखे भालों से कोई प्रतिष्ठा सदियों से इस बार हमारी आएगी बाद अयोध्या काशी के मतुरा की बारी मैं पुना इंगित कर रहा हूँ आज गुरु जी ने इंगित किया है महंत राजुदास जी महराज के उपर ओ कह रहे थे वो फैर फिगेट के बाबा है वो तो मजे की बात ये है कि हमारे हाँ चार सो साल पहले गोस्वामी जी हुए और चार सो साल बाद लखनाओं के आसपास हुए गोबर सौमी मैं नाम नहीं ले रहा था मैं सोत रहा था जवान ठीक रहे दो-कर दिन बाकि आनंद की बात सुनना जिस देश में रामचरित मानस मंतरवत पूजी जा रही हो वहाँ पर कोई रामचरित मानस को फाड़ेगा कोई रामचरित मानस पर अफशब्द कहेगा और आप लोग शांत बैठेंगे एक कभी अपनी बात शुरू करने की कोशिश कर रहा है बस इतना कह रहा हूँ अभी तक आपको ढंक से गुस्सा नहीं आया है सही समय पर गुस्सा नहीं आया और जब सही समय पर क्रोध नहीं आता है तो दो गतिया होती है एक गिद जिसको सही समय पर क्रोध आया मा सीता को ले जाते समय रावल को देखा तो सही समय पर एक गिद को क्रोध आया और अपनी दुपत सुदा को चीर हरल देखते हुए भी जब भीश्म को सही समय पर क्रोध नहीं आया तो अंत के समय में दोनों को आप देखना जिसने सही समय पर क्रोध किया उसे भगवान श्री राम की गोध में लेटने का उसर मिला और जिसने सही समय पर क्लोध नहीं मिला उसे बालों की शैया पर लेटना पड़ा इसलिए ज़रा सही समय पर क्लोध आना बहुत जरूरी है एक कविता विशेष यहां से शुरू कर रहा हूं बीश बीश में कुछ कुछ सुनाता चलूँगा राम चरित मानस जो हमारी आचार सहीता है जीवन की उस पर कोई ठीका टिपड़ी कर रहा है मैं यहां से कविता शुरू करने की कोशिश कर रहा हूं जागत बही है कि राम चरित मानस जिसको हम 24 गंटे गाते हैं राम चरित मानस जिसको हम 24 घंटे गाते हैं, राम चरित मानस जिसको सद्धा से सीज जुकाते हैं, राम चरित मानस सामाजिक समरस्ता का दरपड है, राम चरित मानस मानवता का ही जीवन दर्शन है, छोटे वानर भालू से परवत हिल जाता मानस में, जीवन की हर समस्याओं का अहल मिल जाता, मानस में नारी के सम्मान के खातिर यहां गिद मर जाते हैं, वानर भालू मिल करके सागर पर सेत बनाते हैं, पूरी दुनिया का कुवा बसकाओं काओं चिलाता है, राम चरित मानस का कवा मीठी कता सुनाता है। और अगर राम चरित मानस की कविता है तो बीच में संपुट भी आएगा पूरा सदन मेरे साथ संपुट के लिए तयार है जड़ा सदन बताए मुझे तो राम चरित बस बस आप लोग अपने हाथ उठा करके संपुट की सुचना दीजेगा पूरी दुनिया का कववा बस रौखी कथा सुनाता है तो सर्यू के जल की जय बोलो जय बोलो, अवध धाम की जय बोलो राम चरित मानस के नायक प्रभु राम की कर्म सही तो मानस में राचसी विमा कहलाती है २े。 कशता नाम राचसी ये का कर्म सही तो मानस में राचिसी भी मा कहलाती है ये मत सोचना कि एक राचिसी को मा कहा जा रहा है एक तरजिटा को मा कहा जा रहा है ये मत सोचना ये छोटी बात है उससे बड़ी बात और सबसे बड़ी बात है कि उसे मा कहने वाली खुद पूरे विश्व की मा जगत जन्नी जान की मा ता कि कर्म सही तो मानस में राचिसी मिवा कहलाती है इसकी चौपाई सिद्ध करो तो महामंत्र बन जाती है दर्म ज्यान विज्यान कला साहित लिखा है मानस में मानवतन के जीवन का उचित लिखा है मानस में ऐसे वैसे नहीं शारदा होती सदा साही है राम चरित मानस तुल्ची को खुद शिवने लिखवाई है तो संक्तकार परिवार धरा शोभा ललाम की जै बोलो राम चरित मानस के नायक प्रभू राम की और एक बंद में कविता का पढ़ूंगा उससे पहले लगातार हम लोगों ने देखा कि किस तरीके के हमले राम मंदिर को लेकर के हुए कुछ लोगों ने कहा कि हम इसे बम से उड़ा देंगे तो जिन लोगों ने कहा मंदिर को बम से उला देंगे मैं उन्हें बम की असली परिभाशा बताने जा रहा हूँ ज़रा इस बार कोलाहल मेरे इस बात को लेकर के बताना कि ठीक तरीके से परिभाशा बताईए जिन लोगों ने कहा मंदिर को बम से उला देंगे जो धंकिया दे रहे हैं जड़ा सुने कि बंब होता क्या है और हमारे पास क्या है तुम्हारे पास बंब है तो हमारे पास क्या है अरे शेरिनी की नसले सियार नहीं पैदा करती जड़ा खुलना तो चौती पंति पर ये बताना मुझे कि ठीक कह रहा हूं अरे शेरनी की नसले सियार नहीं पैदा करती, भारत माता बेटों को गदार नहीं पैदा करती, कभी भेडियों के मारे से चीते नहीं मरा करते, कभी भेडियों के मारे से चीते नहीं मरा करते, हर हर बंबं जपने वाले बं से नहीं डरा करते यह अमित बहुत बहुत आभार अगर यह ऐसे करना मेरे साथ बोलना जैश्री राम जैश्री राम जैश्री राम यह अमित भाई बैठा हुआ है इसको गुरुजी मैंने 500 दिये मैंने का इसके फुटकर दे दो इस आदमी ने मुझे 130 वापस कि मैंने का बाकी कहा बोला 370 तो खतम है आनन्द है जीवन में अचा मजे की बात तरह तरीके के चल रहे हैं मैं जखो कविता शुरू करने कोशिश कर रहा हूं स्वागत यहां नयन उर्मिला के ही उत्तीन परिक्षा करते हैं एक बंद राम चरीत मानस की कविता का मैं परता हूं और प्राया जब यह सुनात में क्या वो चटनी चटाई वाला फिर सिकाया कच्छा पापर पक्का पापर लेकिन जब महराज जी ने हमारे शास्त्रों से मंत्र निकाल करके बठाए तो दुनिया को पता चल गया कि इससे बड़ा टंक्टुस्टर का खेल पूरी दुनिया में नहीं हो सकता है एक बार ज हासू कभी भी है और मजे की बात यह है कि मुझे सतर से असी आसू कविताय तीस साल से याद है तीसी साल उमर है पूरुजन का याद नहीं है अब यह सुन लिजेगा उससे पहले जिस तरीके का आज आप लोगों ने नर्त किया है यहां पर मैं जब यहां पर आया तो गुर ट्रेंड में है अगर आप लोग तालिया बजाने का वादा करें तो एकदम ट्रेंडिंग नई पंक्तियां पड़ दे रहा हूं धुआ निकल रहा है भाप निकल रहे हैं मजा आ जागा सुन लेना आप लोग जो पहने पोशिश कर रहे हैं सागत बैया माइकल जेक्शन का स स्टाइल माइकल जेक्शन स्टाइल को मिलता नहीं ठिकाना है अब जड़ा बागेश्वर के पागलों सद्व जो गुरुजी इस्तमाल करते हैं जड़ा मुझे के बताना वो लोग हैं कहां यहां पर इस बीड में माइकल जेक्शन स्टाइल को मिलता नहीं ठिकाना है बजर युआ आज का बागेश्वर जी के चरणों का धीवाना है। काम कर सकते हैं दो पंक्तियां बस देख लेना कि एक हमारे देश ने मिलकर के मंदिर बनाया है और मंदिर अगर चाहले तो क्या बना सकता है। बना देंगे पूरी दुनिया का हम तो भगवा परिवेश्व बना देंगे। हम तो भगवा परिवेश्व बना देंगे। देश चाहले तो प्रभु का मंदिर बनवा सकता है। हम मंदिर चाहले तो भारत को हम हिंदू देश बना सकते है। मंदिर चाहे तो भारत को हिंदू देश बना देंगे। और वही है आज महनत जी की जो उपस्तिती है यहां से बात शुरू करने कोशिश कर रहा हूँ। अच्छा वो क्या वो स्वामी प्रसाद मौर्या। अब आनन्द लेना एक बंद पढ़ रहा हूं इस कविता का जब जब यह पढ़ता हूँ। एक मिनट तक मैं शांतने होता हूं। और जब मैं शांत ओता हूँ। तो सदन की एक मिनट तक तालिया शांतने होती। राम-चरित मानस वास्तों में है क्या। बस पढ़ने की कोशिश कर रहा हूं। मुझे बताईएगा कि आप ठीक तरीके से मुझे ऐसास करा हैं कि जो कह रहा हूं उस तहीं कह रहा हूं यहां नयन उर्मिला के ही उत्तील्ड परिक्षा करते हैं यहां नयन उर्मिला के ही उत्तील्ड परिक्षा करते हैं शबरी मा के बेर युगों तक यहीं परिक्षा करते हैं राम से सम्मानित वनवासी राम चरित मानस में है, वानर भालू भी सन्यासी राम चरित मानस में है, निशाद राज के मित्र मैया राम चरित मानस में है, केवट की नईया गंगा मैया राम चरित मानस में है, लक्षमर के जैसी परचाई राम चरित मानस में है, जगदंबा सीता जैसी माई राम चरित मानस में है बजरंगी जैसी चतुराई राम चरित मानस में है और भरत्सा त्यागी भाई राम चरित मानस में है कृपा लुटाते जो रगुराई राम चरित मानस में है प्रान जाई पर वचन न जाई राम चरित मानस में है बहुत बहुत आभार इस कविता के समापन का एक बंद वाकी है लेकिन गुरु जी की पस्तिती है तो एक कविता जो केवल यहीं के लिए और गुरु जी के लिए लिखी गई थी जिसे सोशल मीडिया पर बहुत सारे लोगों ने सुना है आज मेरा मन है कि वो कविता एक बार है यहां पर हो जाएगी विष्ध घृ भारत ही क्यों था यह दुनिया को दिखा दिया अब जरा है जो भारत से जलते हैं उन सब को जलवा दिखा दिया एक साथ आवाज लगाई विप्रभी रभील वनवाशी ने राम लला का काम कर दिया एक युवा सन्या राम लला का काम कर दिया एक युवा सन्यासी ने इससे पहले विधर्मियों ने केवल मूर्ख बनाया था हालेलुया मजा आ रहा है लगो मजा भी आएगा इससे पहले विधर्मियों ने केवल मूर्ख बनाया था मिश्नरियों ने चालाकी से अपना जाल बिछाया था हमें पता था पर अधर्म का सिंग हासन हिल जाएगा जिस दिन उनसे लरने वाला सवाशेर मिल जाएगा जिस दिन उनसे लरने वाला सवाशेर मिल जाएगा और ये बाबा जी ये बाबा जी दुश्मन के सारे शडियंत्र जानते हैं उस पर बहुत तालिया वस्ति जहां जा सुनाता हूं यहां भी बजेंगी और अगर यहां नहीं बजी तो फिर कहां बजेंगी ये बाबा जी अच्छा वो उर्देव वो कह रहा था कि हम नेवला हैं वो कह रहा था बीजेपी साफ हैं और हम नेवला हैं तो हमने कहा कि इसलिए तुम राम को समझ नहीं पाए अगर तुम नेवले की जगा अगर तुम गिलहरी बने होते नेवले की जगा अगर तुम वानर बने होते नेवले की जगा अगर तुम रीच बने होते तो राम जी को समझ पाते जो नेवला बना है वो नहीं समझ पाया है ये बाबा जी दुश्मन के सारे शरियंत जानते हैं ये बाबा जी दुश्मन के सारे शरियंत जानते हैं साप और बिच्चु छोड़ो नेवले का भी मंत्र जानते हैं मजारा एक दम ये बाबा जी दुश्मन के सारे शरियंत जानते हैं साप और बिच्चु क्या नेवले का भी मंत्र जानते हैं चादर भादर से ज़दा बाबा का आदर होता है और अब ज़रा पूरा सदन यह उठा करके बताना जो आप कहने जा रहा है मजा आ जाए तो दूसरी 35 से जादा खतर नाक है ज़रा सुन के बता देना और समझ में जिनके आजा है वो तुरंद बजाना ने तीन-चार दिन तक बजाते रहना तालिया नहीं लट जहां बजाने है चादर फादर से जादा बाबा का आदर होता है चादर फादर से जादा बाबा का आदर होता है इनको पता नहीं बाबा फादर का फादर होता बाबा फादर का फादर होता जजे श्री राम जजे श्री राम माराज जी आ नहीं रहे कि उनको आने नहीं दिया जा रहा गुरु जी कह रहे हैं इसको हल्दी लग रही है तो बेंगन क्यों लगा रहा हो आनन्द है गुरु जी का आशिरुआत मिल रहा है ये किसी भी बहुत बड़े पुरसकार से बहुत उची चीज है मुझे बहुत बहुत आभार चादर फादर से ज़्यादा बाबा का आदर होता है इनको पता नहीं बाबा फादर का फादर होता है जिनके ऊपर कृपा राम की और सन्यासी बाबा की और अगली पंक्ती अंतराश्टिस्तर की है बहुत पूंजी में इसकी गिंती होगी अब यह सुनिएगा जिनके ऊपर कृपा राम की और सन्यासी बाबा की उन्हें पराजित नहीं करेगी शक्तिवेटिकन काबा की जिसने हिंदू को जोड दिया वह कितना बड़ा कलेजा है ऐसा लगता इन्हें स्वयम बजरंग बली ने भेजा बहुत बहुत आभार वाँ अगर विधरमी बाबा जी को लरने को ललका रहेंगे तो उनको बजरंग वली ही पतक पतक कर मारेंगे और अब की इतों का जवाब हम भी पत्थर से दे देंगे यांद ड़ए रखना एट का जवाब पत्थर होता है लेकिन पत्थर का जवाब किया होना चाहिए ज़रा सुनना अबकी इतों का जवाब हम भी पत्थर से देंगे गर पत्थर पेका तो उत्तर बुल्डोजर से दे देंगे बहुत अनंदा रहा इस आनंद को जड़ा जुगलित करना गुरुजी ने कहा कि आज भी पर्चा खोल दो मैंने कहा गुरुजी हम आवरा चार पांच दिन बाद अब खुदी खुलने वाला आनंद है गुरुजी ने बहुत आश्रवा दिया इस आनंद को जीते हुए दो पंक्तियां और सुना रहा हूं कि अब की इतों का जवाब हम भी पत्थर से दे देंगे गर पत्थर फेका तो उत्तर बुल्डोजर से दे देंगे धर्म सनातन का जंडावे स्वयम गाल कर मानेंगे बागेश्वर के बाबा सब के बूत जाल कर मानेंगे जो बटक गए हैं धर्महीन उन सब को वापस लाएंगे और एक और अंतर रास्तिष्टर पर संदेश जा रहा है जो बटक गए हैं जो बटक गए हैं धर्मेन उन सब को वापस लाएंगे बागेश्वर के बाला जी दुनिया को राह दिखाएंगे और मात्रशक्ति मेरे सामने बैठी हुए है तो उनको समर्पित करके एक शंद और एक विशेश बन के साथ अपना समापन कर रहा हूँ कावेपाज का जो विशेश बात ये है इतनी मात्रशक्ति की उपस्थिती है बस एक शंद ऐसा सुना रहा हूँ कि अगर उसे सुन लिया और अंतर मन से गुन लिया तो कोई भी शद् और यसी आफताफ के साथ नहीं जाएगी उसके 35 टुकरे नहीं हूंगे बस यह याद रखना कि हमारे पास क्या है इस छंद पर भी बहुत आशिरवात मिला है जगद् गुरुजी का भी बहुत आशिरवात मिला है आज सुबह मैं चिस्थकूर से गुरुजी को परांग करक एक चंद सुननी देगा, दोनों जगा से बहुत आशिरवात प्राप्त है, बगवती ने एक नया चंद दिया है, मैं आपको सुना रहा हूँ कि क्या अगर आपके पास हो, अशोक वातिका में मा सिता जगत जन्नी बैठी हुई है, उनके पास रावर कई प्रकार के प्रलोभन लेकर क्या रहा है, और सिता जी उसे वापस लोटा लेती है, रावर के लिए रामचरित मानस में कहा जाता है, चलत दशानन डोलत अवनी, जिसके चलने से धरती हिल जाती हो, वो रावर क्या नहीं हिला सका, बस इतनी सी भूमिका है, वो धरता आपके अंदर होनी चाहिए, मा सीता के पास क्या था, भी पराग जी की विपस्तिती है, कई बड़े लोग की विपस्तिती है, एक विलक्षर चंद सुना रहा हूँ आपको, सिया के हिया में किया पिया राम जी ने जोर, सिया के हिया में किया पिया राम जी ने जोर, तोर जिसे कोई सुन युक्त ना किल सका मन्च पर जब बड़े लोग की उपस्तिती है आदर्णिया कीर्थी काले जी दीदी अनुसपन जी इन लोग की उपस्तिती है तो कविता की जिम्मेदारी और बर जाती है छंद की भाषा शिल्प कत्य अगर आनंदित करे तो जड़ा इस पर भी आशिरवात मिलेगा सिया क के हिया में किया पिया राम जी ने जोड तो और जिसे कोई सुन युक्त ना किला सका रमा में रमे है राम राम में रमी है रमा सीता को कोई असत विशना पिला सका जानकी ने ले ली जब एक तिनके की ओट तीसरी पंक्ति पर लोगों के हाथ खुलते हैं लेकिन निवेदन क कर रहा हूं रोक कर रखना चोग थी पंक्त पर यह जो मुझे बताना चपर कैसा समर्तन मिलता है सिया के हिया में किया पिया राम जी ने जूड़ तो और जिसे कॊई सन युक्त ना किला सका रमा में रमे है राम में रमी है रमा सीता को प्रतोrey प्ला सका जानकी ने ले Mass दर्ती हिला दिकिंतु धर्ती की बिटिया का चितना हिला सका अहां वह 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 अच्छे कमल भाई आशिरवाद केश जो महेश के विशेश खुलते न यदी भगीरती भागवेख शेश नहीं होता जी जानवी का जल जंग लों को जन्म देता ना तो संग्टित वसुदा का भेश नहीं होता जी होता ना विराज φयल राज का ललाज फिर धर्ती ना होती तो नगेश नहीं होता जी भारत की आत्मा के प्रार तो तो श्री राम राम जी न होते तो ये देश नहीं होता जी जो लोग उत्तर पदेश में बोलते हैं कि हवा में उड़ गए जैस्री राम प्रश्ण राम पे उठा के सोचते हैं रावड की बजरंगी कालनेमियों से जुर जाएंगे बातों के बताशों के तमासे जो करोगे और मू सूक के चुवारे से सुकुर जाएंगे बढ़ बोले साप के सपोले जो गलत बोले हनुमान की गदा से छक्के चुर जाएंगे और जैजे श्री राम को जो हवा में उड़ा रहे हैं देख लेना 24 में हवा में उड जाएंगे मुझे कुछ लोग पूछ रहे थे कि 24 में कौन आएगा 22 जन्वरी को तारीक के आजटना मुझे नहीं पता 24 में कौन आएगा लेकिन इतना पता है जो 22 तारीक को वहां नहीं गए वो लोग 24 में नहीं आएंगे एक चंद राम जी को समर्पित करके अपना इस्थान ले रहा हूं आख बन कीजिएगा अच्छी कविता के साथ तमापन कर रहा हूं एक सगेंड के लिए आख बन करना हिंदी कविता चमतकार कैसे कर सकती है राम जी के दर्शन आपको आँखों के सामने हो जाएंगे कैसे शीष प्रात काल उठके रगुनाता मात पिता गुर नावई माता प्रात काल उठके रगुनाता जो परंपरा राम जी ने शुरू की वे मास तक निवाते आ रहे हैं राम जी का शरीर इस देश के काम कैसे आया शीष तो आशीष है तुम माता पिता गुरुगों के देखना कि शिखनक शंगार कैसे हो रहा है राम जी का बाल रूप आप लोगों ने वो श्याम प्रतिमा अपनी आखों में बसाना और चंद सुन लेना कि शीज तो आशीज है तुम माता पिता गुरुवों के आखें भक्तों के उतरने के काम आ गई अभी तक कुछ तेज पढ़ा था कुछ धीमे पढ़ा था लेकिन कविता कैसे पढ़ी जा रही है शालिंता से एक बात कि बस कह रहा हूं कि जिस तमय गौरी को मारने के लिए चंद्र बरदाई और प्रतिराज सामने खड़े थे अगर चंद्र बरदाई ने चार बास 24 गज अ अंगुल अस्थ प्रवाल का कविता रूपी मंत्र अगर चिला करके बोल दिया होता तो मुहमत गौरी को पता चल जाता वो कभी मारा नहीं जाता इसलिए मंत्र हमेशा सालिंता से पढ़े जाते हैं और कविता अगर वैसी लगे तो आपके हाथ कुलेंगे शीस्तो आसीस हे तुमाता फिता गुरूओं के आँखे भक्तों के उतरने के काम आ गई बेर चखनेक मुक गर जनेक कंथ वक्स की शिराये सौर भरने के काम आ गई खीज के सारंग बार छोड़ती हुई भुजाएं रावड के प्राण हरने में काम आ गई और चरड अहल्यामा को तारने में आए काम पादुकाइं राज करने में काम आ गई बाद अच्छे वाँ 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 पूरे विश्व में एक अकेला उधारत है आज से चार साल पहले युएस में चुना हुए तो कुछ लोगों की जरूरत है बस अंत में वही राम चरित मानस वही आप और हम बस मुझे विदा किजेगा रावर जैसे हर पापी की ये संघार सहीता है राम चरित मानस हर मानव की आचार सहीता है राम शरर में जो भी जाता उसका भय हर लेते हैं जीत कि लंका सोयम विभीशन को वापस कर दे कर देते हैं राम चरीत जाने बिन म्हानस सुद्ध नहीं हो सकता है इसे पढ़ो तो परिवारों में युद्ध नहीं हो सकता है संसकार परिवार धरा शोभाल लाम की जैबोलो जो करते संपूर्न जगत के सभी काम की जै बोलो पतित पावनी मा सीता के मधूर नाम की जय बोलो राम चरित मानस के नायक प्रभू राम की जय बोलो एक बार पुरा सदंजरा उर्जा के साथ बोलेगा राम चरित मानस के नायक प्रभू राम की जय श्री राम बहुत-बहुत आफार कि देखिए एक बार इनके बैठने पर जोड़दार तालिया बजाईए आप सभी लोग कमल भाई ने बहुत स्रेश्ट का बठ गिया अब एक बार इनकी उर्जा के लिए पूरी तनमयता के साथ कमल भाई ने किया है लेकिन मैं एक निवेदन करना चाहता हूं जो कि आवश्यक भी है परमपूज महाराज जी की इच्छा है कि हम सभी कवियों को सुनें तो उनकी इच्छाओं का हमें सम्मान रखना है इसलिए महाराश्री क्योंकि जो कवी गागर में सागर भरने का काम करेंगे उनको महाराश्री अलग से सम्मानित करेंगे एसा महाराश्री ने मुझे आदेश दिया है तो सभी बाणी पुत्र भी इस बात का ध्यान रखें मेरा करवद निवेदन है मैं सबसे छोटा हूं केवल इसी कारण ध्रश्टता कर रहा हूं सभी वानी पुत्रों का महाराश्री को आशिरवाद अगर देंगे तो निश्चित रुप से सभी के लिए अच्छा होगा आए थोड़ा गेर बदलने का काम करता हूं आपने बीरत सुना अब तक अब थोड़ा गेर परवर्तन कर रहा हूं थोड़ा आपको हसाने गुदगुदाने के लिए बहुत अद्भुत कभी हमारी पास में है भाई अमित सुकला जी रीवा से हमारे मद्द में है मैं संचालन भी बिल्कुल संशिप्त कर रहा हूं संचालन में बिल्कुल भी समय बरवाद नहीं करूँगा आप यकीन वानिये किन्तु जो मंच की व्यवस्था है मेरा निवेदन है आए अमित सुकला जी से मैं अंरोध करना चाहता हूं हस का बहुत अद्भुत बिश्पोटक पदार्थ है आप उसको सुनेंगे तो निश्चुत रूप से हसेंगे गुद गुदाएंगे बहुत ठाहा के लगाएंगे एक बाद जोड़दार तालियों के साथ आमंतित करें हसी का वो पिटारा भाई अमित सुकला जी के रूप में रीवा से हमारे मद्द में एक बाद जोड़दार तालियां सम्मान भरी आदर भरी प्यार भरी तालियां होनी चाहिए पीछे तक एक बाद जोड़दार तालियां बजा करके आदेशित कर दीजे टीम लंबी है संचिप्त में कावेपाट करना है यही बोल बोल करके आधा घंटा मुझे को भी सुनाना है मराजी जो आता है यही कहता है टीम लंबी है टीम लंबी है पंद कम संचिफ्त कावेपाटकन है और आधा घंटा सुनाना है जहां से लेकिन कमल भाई ने खतम किया है पुझ माराज स्रीबागेश्वर धाम मस्सरकार की उपस्तिती है सागत बइया च्यार पंक्तिया यह लोग प्रशेराम पर पूरी कविता पड़े मैं इतना नहीं पढ़ पाता मेरा रंग दूसरा है माराज जी सागत बहिया लेकिन वहीं से कावेपाट प्रारंब करता हूँ जब 22 तारीक को प्रांड प्रतिष्ठा हो रही थी तो ये सारे लोग कविता पढ़ रहे थे लिख रहे थे लेकिन महराज जी मुझे एक डर लग रहा था एक डर लग रहा था 22 तारीक को अगर वो डर हो तो चार पंक्तियां प्रारंब करता हूँ निवेदन करता हूँ पीछे तक मेरा कि कहानी कहानी राम की मेरे कोई प्यारी न बन जाए क्या डर था बताना बागिश्वर धांबालों पूझ सरकार की उपस्तिती है जब प्रभू राम लला पहली बार मंदिर में प्रवेश कर रहे था तो क्या डर लग रहा था एक और कि कहानी कहानी राम की मेरे कोई प्यारी न बन जाए हमारे राम का मंदिर चमतकारी न बन जाए और चरण चरण जब भी पड़े थे प्रभु के मंदिर में तो ये डर था चरण जब भी पड़े थे प्रभु के मंदिर में तो ये डर था शिलाएं पैर से छूकर कहीं नारी न बन जाएं बहुत अच्छा हमित वाई अम महराजी मैं अपने महराजी अम मैं अपने रंग में आता हूँ होली भी नजदीक है वही सब आजाओ मैं हलाकि रंग की बात क्या करूं महराजी मेरा रंग जरा थोड़ा सा ज्यादा गाड़ा है डेड़ पाव अनो दीदी से पाउडर लेके लगाने के बाद इतना गोरा हो पाया हूँ मैं रीवा से आया हूं महराजी महराजी ने ब्लेक डाइमंड की उपाद दिया महराजी मैं रीवा से आया हूँ रीवा जो लोग गए होंगे अलाकि बहुत सारे लोग हैं सचिन भाया तो आपकी सेवा में लगातार लगे हुए हैं और विजय दुवेदी जी मामा जी है तमाम लोग रीवा के हैं रीवा जो लोग गए हैं जानते हैं रीवा सफेद सेरों की धरती कही जाती है वाइट ट के जो दो चार पीस हों यहां पर बिल्कुल अपने को हलका मत महसूस करना, कमजोर मत महसूस करना, हम लोग बहुत काम के आदमी है महाराजी, शुरू करना जरा थोड़ा सा कुछ देर के लिए महाराजी ने आसिरबाद देने के लिए बुलाया है, कि कभी सम्मेलन यातरा के ल जिमाल, नव दिन के लिए, मैंने कहा क्या प्रयोजन है तेरा, सक सक बता नव दिन तक तु करेगा क्या मेरा, बोला भाई, हम लोग नवरात्री उत्सो करने वाले हैं, अपने गाउं में माता जी की जहांकी रखने वाले हैं, हम लोगों ने टेंट पांडाल की पूरी दाल नहीं खिल पा रहा है, और दुर्गा जी के नीचे जो राच्छास लेटा रहता है, वो हमको नहीं मिल पा रहा है, आनंद के साथ रहेगा, राजनीती की बात कर रहे थे, ये लोग इतनी राजनीती की बात किया महरा जी मैं राजनीती की बात नहीं कर पाता हूं, हम च तो राजनीति के बात क्या करे किया दूए एक बार चुनाओं सही निपट किया todavía तो ऐसा लगठा से कुम्भ लगए हैं सब किबालेएं हमारे फ़र्चार था समथा जेडे आ पना च हम यहां जिब कोई बुजर्ण्इप घुजरता तो बड़ी दिक्कत होती ही, समसान नहीं है हमारे यहां, नेता जी और खत्रनात थे, भोले इस बार हम लोगों को बोट दीजे, एक एक घर में cabinets बना देंगे वाह अच्छा एक नेता जी और आये बोले कि इस बार हम लोगों को फिर से बोट दीजे विकास होगा तो अंदर से एक चाची निकल आइं बोली नेता जी जोट मत बोलिये पिछले बार भी आप बोल गए थे कि विकास होगा लेकिन विकास नहीं हुआ था पिंकी हुई थी अच्छा अनेता तो नेता महराजी मतदाता और खतनाक होता है बोटर हमारे यहां का और खतनाक होता है एक आदमी हमारे यहां 17 तारीक को बोट डालने गया तो मुसरीन के सामने तीन मिनट तक सर छोगता रहा तो अधिकारी बोला क्या सोच रहे हो बोला नहीं सर सोच नहीं र रहा है अफिति समस्य आनंध ढूर बोट डालने गया महराच जी इक आदमी और बॉट डालने गया तो जाकि अधिकारी 1 डारेक्ट बोलने लगा बोला अधिकारी काकी डेरेक्ट डाल गई क्या डूर्ण बोले क्या नाम था काकी का? बोले रामकली तूसने लिश्ट देखी बोले हाँ काकी तो साथ बजे सुबाइई बोट डाल गई बोला राम राम इस बार भी नहीं मिल पाया काकी से तो अधिकारी डबल संकोच में आके बोला बोला क्यों काका आप काकी से अलग रहते हो क्या अगर अगली बास समझ में आ जाएगी तो पीछे तक ताली बजा करके मुझे बताईएगा आशिरवाद महराजी का मिल जाएगा बोले क्यों काका, काकी सुभर साथ बज़े बोट ढल गई, आप कभी आए हो, आप काकी से अलग रहते हो क्या। बोले ऐसी बात नहीं है बेटा, काकी को मरे हुए तो एक जारा साल हो गए, लेकिन बोट ढलें सुभर साथ बज़े ही, हर बार आके डाल के चली जाती। आनंद के साथ रहिए मैं चआर पंग्तियां और निविधन करता हूं दरसल महराजी यह सारे बीर रस क्वी है इनके बीच में इक लुटा मैं हाथ से कख गया हूं यहां हाट सेके कवियों को बुलाने से ढरते भी हैं मैं बहुत ज़्यादा ढरता हूँ सारे हाट से कभी ढरते हैं Mहराजी ne क्योंकि कोई बात ऐसी निकल जाए जो ना बात हो तो यह लोग यह पढ़ना है क्योंकि हम लोग आनंद बर्षाते हैं और मुझे नहीं पता कि बागेस्वर धाम में आकर कि क्या सीखा दुनिया ने लेकिन मैंने जो सीखा है जब से महराजी को मैंने जाना है तो बस यही सीखा है कि जिस दिन आप स्रिधिरेंद कृष्ण सास्त्री जी की तरह आनंद में र विवा हो रहा है एक मैं बात यह कहना चाहता हूं जैसा सब कह रहे हैं कि सायद ये किसी मंदिर से पहली बार ऐसा मैं सुन रहा हूं कि सायद कन्याओं का एक सो इंक्यामन कन्याओं का विवा हो रहा है जरा एक बार पीछे तक तालियां बजा करके इस बात पर तालियां महाराजी इस त्रिष्टी में इस त्रिष्टी में हमारे यह बड़ी दिक्कत कुमारे लड़कों का विवाह नहीं हो रहा बलके बुजुर्ग दुबारा करने पर तुले हुए है एक मुहीम ले करके मैं चल रहा हूं देस में महाराजी एक मुहीम ले करके चल रहा हूं चार पंक्तियां निवेदन करता हूं यहीं से आपका आसिरबाद मिल जाएगा तो इसे पूरे देश में बपढ़ूंगा निवेदन कर रहा हूं सुनिए ये सब निपढ़ चुके हैं हमारा राजी दो तीन चार पंतियां सुनिए मैं निवेदन कर रहा हूं ये मुहीम लेकर कि मैं देश में बढ़ रहा हूं कि लड़कों से जादा व्याह बूढ़ों के जो हो रहे हैं कुमारे कुमारे मन के साथ सुनना क्योंकि मैं कुमारों का राजा राम मोहन राय कहा जाता हूं मन के साथ सुनना वाअ कुमारे मन के साथ सुनना ऑजुर्क भले इसको ना सुझ सके तो दिल میں पत्थर रखके सुने पठेरिया दादा मुझकล डूक के घूर के देखने लगते हैं जब मैं ये पंक्तियां पढ़ता हूं चार पंक्तिया में निवेदन कर रहा हूँ, एक मुहीम सुन लिजे निवेदन कर रहा हूँ, आनंद के साथ रहिए क्योंकि महराजी परमानंद में रहते हैं तो हम सब को आनंद में रहना चाहिए कि लड़कों से ज़ादा ब्याह बुढ़ों के जो हो रहे हैं देश के कुवारों में भी द्वन्द होना चाहिए लड़कों से ज़ादा ब्याह बुढ़ों के जो हो रहे हैं देश के कुवारों में भी द्वन्द होना चाहिए कामीनी कमों हो कोई भावरों को जो फसाले फूल में न ऐसा मकनंद होना चाहिए रोज नई सुन्दरी जो बुढ़ों से विवाह करे नहीं ऐसा कोई चल छंद होना चाहिए आखरी पंक्त में ताली इतनी वज़े कि कल कानून पास हो जाई ये भोपाल से कि रोज नई सुन्दरी जो बुढ़ों से विवाह करे नहीं ऐसा कोई चल छंद होना चाहिए बाल ब्याह जैसी कूप्रथा तो बंद हो गई है ब्रिद्ध ब्याह भी तो अब बंद होना चोल अब वाँ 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 अब लेकिन टीम लंबी है मुझको आधकम पढ़ना है इसलिए मैं चाहता हूं कि एक शंद और एक कविता सागभी और नहीं महराजी कह रहें और सुनाईए क्या आनंद सुनाए महराजी तमाम देखें तो तमाम आनंद विखरा जैसे महराजी कहते हैं देखिए तो तमाम मैं अपने घर में आनंद में रहता हूं मराजी ये हास्पिटल की बात कर रहा था ये हास्पिटल की बात मेरे यहां मेरे घर में मेरे अलाबा सब डाक्टर हैं मेरे पिता जी और छोटे भाई दोनों डाक्टर हैं मेरे मैं सब आनंद मैंने पिता जी से एक को बताता फिरता हूं कि बोले ये तुम्हारी आपकी गाड़ी में धन क्यों लिखा रहता है पिता जी बोले देखो धन में दो डंडी होती है एक खड़ी डंडी एक लेटी डंडी हमके इसका क्या मतलब है बोले मरीज हमारे क्लीनिक में ऐसे खड़ा-खड़ा आता है और यह हमासी ऐसे लेट करके सीथे ता है रहा हों नहीं है वह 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 अच्छा प्लस का एक और मतलब है महराक जी प्लस का आपके प्लस का एक तो बहुत आय bastardि मरीश चाहे जित ने घाटे में रहे डाक्टर हमेशा प्लस में ही ही रहेगा अच्छा माराजी हमारा छोटा वाला भाई वो और बड़ा डाक्टर है सुन रहा होगा लाइब वो आपको रोज सुनता है वो और बड़ा डाक्टर है वो आईसीउ में जब गया तो मरीज बेहोसी के बाद जग गया बोला डाक्टर साहब आपरेशन बाद में करिएगा पहले ये बताइए ये आपका कमपाउंडर माला लेके क्यों खड़ा है मेरा छोटा वाला भाई बहुत खतरनाक डाक्टर है बोला देखो ये मेरी जिन्दगी का पहला आपरेशन है अगर ये आपरेशन सफल रहा तो ये माला हमको पहनाई जाएगी अगर आपरेशन सफल नहीं रहा तो ये माला बोलसियावर राम चंद्र की बहुत बढ़िया वहाँ आनंद के साथ मेरी मस्ती के साथ रही है कोई दिक्कत वाली बात नहीं मस्ती के साथ रही है आनंद के साथ ये ये बता रहे थे हल्दी लग रही है तो मुझको जल्दी है ये महराजी ये हल्दी का नाम ले तो ये माला पहना गया हलाकि महराजी ये माला मुझको तभी अच्छी लगी थी जब मेरी स्रीमतीजी ने को जैमाले में पहनाई थी उसके बाद से ये गले की फासी ही लगने लगता है ये इनको हल्दी लगाने की जल्दी है महराजी दो चार साल बाद मिलेंगे तो वह हल्दी देखते घूमेंगे कि कहां लगी थी हाँ उसके बाद महराजी चार साल बाद इनको समझ में आ जाएगा तो चार साल बाद जब ये मिलेंगे तब इनको हल्दी कहीं और लगाई जाएगी साथ में तेल भी चढ़ाया जाएगा मैं महराजी क्योंकि मैं भुक्त भोगी हूँ मैं तरो ताजा विवाहित पुरूस हूँ उभरता हुआ पती एक दिन वो मुझसे कहरीती कहीं जानते हैं आपको पाने के लिए मैंने 16 सोंबार के ब्रत रखे मैंने कहा अगर ना रखती तो बोली फिर आपसे भिग गया गुज़रा मिलता एक दिन वो मुझसे और कहरीती कहीं जानते हैं साधी के पहले भी मैं आपको आते जाते खूब देखती थी आते जाते आपको खूब देखते हैं, हम कहें जब इतना देखती थी, तो आखिर क्या देख करके तुमने मुझसे साधी की, बोली एक दो बार मैंने आपको आपके घर में बरतन माजते हुए देखा था, चार पंक्तियां निवेदन करता हूं जिसके लिए आया हूं, वो सु संसकार की पंतियां क्योंकि ये लोग मुझको इसलिए अंतिम संसकार की कभी कहते हैं, कोई कोई वो निवा, मारा जी संसकार इसलिए पढ़ना चाहता हूं, क्योंकि मैं बगहेल खंड से हूं, बुंदेल खंड के बगल से, हम लोग संसकार से बिलकुल मिले जुले हैं, हमा महराज जी के जैसे बागशोदाम सरकार के फैना है उसी तरह इंद्रेश महराज जी के भी सुनें हमारे आशन्सकार महराजी जादा पाया जाता यह बगेल खंड बुंदेल खंड में हमारे एक सजन दिवंगत हुए तो बड़ा बला छोटू को बोला कि छोटू तुम गया नहीं तो दूसरे दिन भूमिका बाद दिन लगा बोला छोटू बाबुजी रात को सपने में आये थे और कहे रहती कि छोटू हमको प्रयाग राज संगम नहीं पहुचाया तो तुम कहां छोड़ाए बाबुजी को छोटू जादा संसकार बांता माराजी बगेल पुचाया प्रयाग राज तो छोटू बोला भाईया बाबुजी कि हमको यही आदत नहीं अच्छी लगती है तीन सो किलोमीटर दूर यहां सिकाइद करने आ सकते थे वहां से दस किलोमीटर प्रयाग राज बचा था तो नहीं जा सकते थे अन्तिम चार पंक्तियां पढ़के अपना इस्थान लेता हूँ वो मैं पा गया हूँ आशिरवाद जो मैं लेने के लिए आया हूँ लेकिन ऐसा नहों कि बड़े धामते सिर्फ हसते हसाते चले जाएं पुजी सरकार ने कुछ भी किया हो इस बड़ी बीमारी के बाद हम आ लंदन के लोगों को यहां ले आए हैं लेकिन वह कुछ भी किया हो लेकिन उन्हों ने अपना गाउन ही छोड़ा अपना घर नहीं छोड़ा करोना में अगर मैं चित्र दिखा दू तो फिर आश्रबाद दे दिजिएगा विदा करिएगा मुझे कि कस्ट दे रही बहुत सी इस बीमारी से कई राज गाउं आ गए कौन लोग गाउं लोटे इन आकाश से उतरते हुए टीवी चैनल ने इस प्रकार को संसकार फैलाया है कि आज माबाप अपने बच्चों से यह उम्मीद नहीं करते कि मेरा बेटा मुझे खाना देगा या नहीं बलकि इस बात की भी चि अंतिम चार पंक्तियां पढ़कर हुआ है कि हमारी बीच में पूझ रागवाचार जी महराजी की गर्मा में उपस्तिती हो चुकी है एक बाद जोड़ दार तालियां बजाकर हम सभी उनके चैनों में अभिनंदन की तालिया आपका बहुत-बहुत स्वागत वंदन अभिन अन्तिम पंक्तियों के लिए अप सभी लोग अंतिम पंक्तियों के लिए एक वाह जोर दारतियां बजाकर आदेशित करिए भाई अंतिम पंक्ति पढने जा रहे वह स्वागत माराजी पुझे चगतगुरु भगवान पधार चुके हैं मैं चरण बंदन करता हूँ और अंतिम चार पंगतियां पढ़कर के अपना इस्थान लेता हूँ कौन लोग करोना में गाउं लोटे जो मैं बता रहा था एक एक दिर्श दिखाता हूँ कि कौन लोग करोना में गाउं लोट तरके आ रहे थे पुझे संतजन बिराजमान है कि कस्ट दे रहीब कस्ट दे गई बहुत सीख दे गई है किन्तु इस बिमारी से कई राज गाउं आ गए माटी की पवित्रता को कहते देहाती थे जो शहरों से होके वो नराज गाउं आ गए उसे नहीं पता कि कौन सी विमारी आई है क्या हुआ है बूढी मा ये सोच रही बेटे उसे मिलने को छोड़ कर सारा काम काज गाउं आ गए आखरी पंक्ति अंदर तक सिहरे तो फिर बिदा करिएगा बागिश्वर धांबालो कि बुढ़ी माई ये सोच रही बेटे उसे मिलने को छोड़ कर सारा काम काज गाउं आ गए बाप की चिता को आग भी जो देने नहीं आए मरने के डर से वो आज गाउं आ गए अभाए मिस्टोडा जी ने बहुत स्रेश्ट कब्वेपाठ किया और गागर में सागर भरने का काम किया एक बार उनकी सादगी के लिए जोड़दार तानिया संबान भरी होनी चाहिए रहन दोबाईस आ ये मत काम किया करो मैंने जोड़दार कहा था एक बार बज़ाओ तभी अससे जोड़दार हमारे मद्द में परम पूझ जगतगुरु महराज जी की गर्मा में उपस्तिती हो चुकी है आपके चरणों में प्रणाम निविद्धित करते हैं कि आए इस करम को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं कमल भाई को जाना है क्योंकि कल उनकी हल्दी का प्रोग्राम है महराज जी यह भी कह रहे थे मुझसे कि मैंने बहुत बड़ी गल्ती कर दी अब यहां आके ने पता चला होगा फटपटिया मिल रही है तो कह रहे थे मुझे ध्यान नहीं रहा महराज जी से पहले कह देता तो मुझे भी एक फटपटिया मिल जाती में यहीं से साधी करता लेकिन बहुत अच्छा ओज़सी काईपट किया आए मात्र शक्ति की ओर बढ़ते हैं हमारे मद्द में हालांकि यह उनका किरम नहीं है परमादनिया दीदी कीरती काले जी की मंच पर गरमा में उपस्तिती है यह उनका किरम नहीं है लेकिन मैं थोड़ा बदा हुआ हूँ चाप लैतित हैं मेरी वहना यहां पर रुपस्तित होंगी कुभा आगे मिला तुमको तो पीछे खाई निकलेगी को करो संगर्श तो कीमत भी फाई भाई निकलेगी रखो तुम होसला थोड़ा रखो थोडी समझदारी तुमी बहहन हो मैंसे को लचमी भाई निकले एक लि अधिदे खिरते काले जी मंज को प्रणाम करती हूँ और एक बार मेरे साथ बोलिएगा जैजै श्री राम परम सभाग्य है कि इस वर्ष भी मुझे यहां आने का अवसर प्राप्त हुआ है मा सरस्थी को प्रणाम करती हूँ और अपने कावेपाट के शुरुवात करती हूँ सुनिएगा एक छंद सुनाती हूँ सबसे पहले भारत के नौजवानों से अपील करते हूँ यह चंद मैंने कहा है सुनाती हूँ सुनिएगा कि भारत के नो जवानों कि भारत के नौजवानों भारती पुकारती है भेद भाव छोड़ कर साथ साथ आईए दाओं पे लगी है फिर भारती की लाज आज सिंगनाद कर सोई राष्ट्र को जघाईए और वाणी की विनम्रतान दोश बन जाए कहीं अपना प्रचंड रूप शत्र को दिखाईए और एक हाथ में ते रंगा और दूसरे में गंगा लेके फिर वंदे मातरम गीत गाईए बहुत अन्यवाद बहुत अच्छे से आपने सुना चार पंक्तियां सुनाती हैं सुनिए अयोध्या में अगर ढूंडोगे तो श्रीराम मिलते हैं अच्छा लग रहा हो तो तालिया बजा देजी एक बार कि अयोध्या में अगर ढूंडोगे तो श्रीराम मिलते हैं जो व्रिंदावन में ढूंडोगे तो फिर घन शाम मिलते हैं और अगर काशी में ढूंढोगे तो भोले नात मिल जाएं और अगर ये चौथी पंक्ति आपके हिर्दय को सपर्ष करें तो बताईएगा कि अगर काशी में ढूंढोगे तो भोले नात मिल जाएं मगर माबाप के चर्णों में चारों धाम मिलते हैं और चार पंक्तियां सुनिए कि नए की चाह में रिष्टे पुराने तोड मत देना ये पंक्तियां गुरुदेव मैंने तब लिखी जब एक समाचार आया अकबार में मैंने पढ़ा आप लोगों ने भी पढ़ा होगा कि एक विदेश गया हुआ बेटा बहुत दिनों से बहुत वर्षों तक वापस नहीं आया मा उसकी रहा देखती रही और जब वो बहुत सालों बाद विदेश से वापस आया और उसने फ्रेट का ताला खोला तो वहां पर मा नहीं थी बलकि सोफे से चिपका हुआ मा का कंकाल था तब मैं संसकार की पंक्तियां पढ़ती हूं सुनिए कि नए की चाह में रिष्टे पुराने तोड मत देना तरक की खूब करना पर किसी को होड मत देना और बुढ़ा पे में पड़े उनको जरूरत जब सहारे की कभी मा बाप को तुम बे सहारा चो मत देना और जितने भी अभी वावगन यहां बैठे हैं सक्के लिए पढ़ती हूं कि भले चूड़ी भले पायल भले नाहार देना तुम् हम दिन पर भले मत कीमती उपहार देना तुम और भले बंगला भले पैसा भले नाकार दे पाओ भले बंगला भले पैसा भले नाकार दे पाओ मगर बच्चों को जीवन में भले संस्कार देना तुम अभी मंच से कहा गया पूझ गुर्देव जी ने ये कहा कि मेरी ये बात है इसे कोई ततकाल लिटकर सुना दे तो मुझे बड़ा अच्छा लगेगा तो मैं कुछ पंक्तियां सुनाती हूं एक मैंने पूरा गीत ही रश डाला है उसमें ये पंक्तियां जोड़ी हैं और यह ह सामने सुनाती हूं सुरका सुना हूं मैं सगत्सान ह nive कर अब सनादी क्या कई कि इतनी भोली सी सूरत ऐसा लगता है कि मैं आपको बेटा कहूं भाई कहूं क्या कहूं गुर्देव कहूं कुछ समझ नहीं आता है कुछ नहीं पंक्तियां लिखिये हैं जोड़ी हैं मैंने आपके सामने साथ दीजेगा आते दूर दूर से लोग तन के मन के कटते रोग बन जाते हैं बिगडे काम जै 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 बागेश्वरधाम आते दूर दूर से लोग तन के मन के कटते रोग बन जाते हैं बिगडे काम जै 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 बागेश्वरधाम ग्राम गढ़ा बुंदेल खंड का है ये गाम निराला है ये धाम निराला भक्तों की हर मनों का मुना पूरी करने वाला निर्मल मन से जो भी आए खाली जोली वो भर जाए मिट जाए पूरा आराम बोलो जै बागेश्वरधाम जै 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 बागेश्वरधाम दोनों हाथ पर उठाकर बोलिए जै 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 बागेश्वरधाम सन्या सी बाबा की ये तो पावन तपस्थली है उसके तपसे यहां सोयम प्रगटे बजरंग बली है जै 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 दादा गुरु महराज चलता साधु जी का राज बोले सब मिल सीता राम जै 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 बागेश्वरधाम जै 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 बागेश्वर धाम बागेश्वर सरकार जहां पर भी दरबार लगाते ये दरबार लगाते बड़े बड़े सब भूत पिशाच निकल बाहर आजाते पढ़ती जब चिम्टे की मार पढ़ती जब चिम्टे की मार सोटे की लगती फटकार करते लोटम लोट प्रणाम जै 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 बागेश्वर धाम जै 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 बागेश्वर धाम बाबा ने जो कहा उसे सब जल्दी से अपनाएं अभी कहा बाबा ने जो कहा उसे सब जल्दी से अपनाएं मठ मंदिर के सभी खजाने खोल दिये अब जाएं अस्पताल बनवाएं खूब विद्याले खोले भर पूर हो कन्या विवाह का काम बोलो जै बागेश्वर धाम बाला जी की महा प्रेरना से जब ध्यान लगाते परचा बनता जिसका उसके मन की बात बताते मन की बात बताते सचों पर अम्रित बरसाते जूटों की ठटरी बंधवाते खरचा ना रुपया ना दाम बोलो जै बागेश्वर धाम और ये पंक्तियां सब के नाम चमतकार की धर्ती है ये नमसकार की धर्ती इस धर्ती पर जो भी आता उसकी गती सुधर्ती करुना की बहती रसधार सत्य सनातन का जैकार होता निश्दिन आठों याम जै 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 बागेश्वर धाम दोनों हाथ उपर उठा कर बोलिए जै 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 बागेश्वर धाम रिश्मुनियों साधू संतों के चरण यहां पर पड़ते कवियों और कलाकारों के नित नित मेले जुडते अंबर से बर से आनंद जुडते है तूटे सब छंद चिंता को मिलता विश्राम जै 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 बागेश्वर धाम धूम धाम से कन्याओं का शुब विवाह होता है शुब विवाह होता है घड़ी पिदाई की आती तब भाई का रोता है मन भाई का रोता है सीता जी को मिलते राम रुकमिन को प्यारे घन शाम जोडी दिखती ललित ललाम जै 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 बागेश्वर धाम इनको मैं गुरुदेव कहूं भाई मानू या बेटा भाई मानू या बेटा मंद मंद मुसकान लिये मुखडा है बड़ा अनूठा भरते जब हिंदू हुंकार करते अरपर कड़ा प्रहार मचता घमा सान को राम जै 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 बागे श्रधाम जै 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 बागे श्रधाम और पिछले दिनों जो धकना गटी आपके सामने रखती हूं प्रश्णों के गोलेले चैनल बड़े यहां परड़े प्रश्णों के गोलेले चैनल वाले यहां डटे थे उत्तर देने को बाबा भी पीछे कहां हटे थे पीछे कहां हटे थे गोले चलते दन दन गोले आते दन दन उत्तर पाते सनन सनन अंत्त तह चैनल गिरे धडाम जै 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 बागे श्वरधाम सुनाई उतनी जोर से लेकिन तुमने ताली नहीं बजाई vea जजे श्री राम जजे श्री राम अब बहुत जोर से अच्छे से बजा दी ताली कि आज की इर्थिकाले ने तुमको कविता खूब सुनाई उतनी जोर से लेकिन तुमने ताली नहीं बजाई उपर दोनों हाथ उठाओ अब सारे तालियां बजाओ जो मिलकर बोलो सिता राम जै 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 बागे श्रधाम यह बार बार मुनी उठ जाते हैं जब इनकी शादी का समय आया तो मैंने एक रिष्टा सुझाया मैंने का देखो शादी करनी है तो करो नहीं करनी है तो मत करो लेकिन कम से कम जाकर लड़की तो देखाओ तो यह बोले कि मुझे तो पसंदी नहीं है शादी से पहले लड़की देखने का काईदा क्योंकि जब कुवे में कूदना ही है तो फिर गहराई नापने से क्या फाइदा यहाँ पर कन्याओं का विवा होने बाला है आज कल मुबाइल का जमाना है वाटसेप का यूग है हसाने का काम वाटसेप करने लगे हैं एक लड़की ने लड़के को वाटसेप पर मैसेज किया कि जिया बेकरार है छाई बहार है जल्दी आकर मिले वरना दूसरा तयार है एक मैसेज मेरे पास भी आया जिसे पढ़कर मैं बहुत हसी आपको सुनाती हूँ हसी आये तो रोकरा मत ठहा का लगाने का मन करे तो जोर का ठहा का लगाना मैसेज था कि मत ले जाना मेरा जनाजा उसकी गली से यारों कि मत ले जाना मेरा जनाजा उसकी गली से यारों नहीं तो उसकी मा कहेगी कमबक मरते मरते भी एक चक्कर लगा गया यहां कन्याओं का विवाह होगा आठ तारिको और यह अपने आप में बहुत बड़ी बात है कि 155 कन्याओं का विवाह यहां पर होगा जो निराश्रित कन्याओं हैं स्वेम से उनके परिवार वाले विवाह नहीं कर पाते तो हमारे गुर्देव उनका विवाह यहां पर सं पंपन कर रहे हैं तो उसी कन्या विवहा के तहट एक रचना मैं सुनाती हूं जिसे सुनाने की आग्या मुझे पहले ही मिल चुकी है स्वागती बेटी जब सुसराल जाने के लिए बिदा होती है तो एक मां उस बेटी से क्या कहती है हमारे दिल्ली के बहुत बड़े रचनाक है कैसा यह दस्तूर कि कैसा रस्म रिवाज है कैसा यह दस्तूर कि देश विदेश बनाए है चुटकी भर सिंदूर संदूर और नदिया के की नदिया के दो तीर हैं बटिया का संसार और आधा जीवन इस तरफ आधा है उस पर वाँद्री तो हम बेटियों गीवन दो किनारों की तरह होता है सस्रौास जाने के लिए वेटी विदा हो रही है और एक माँ आपनी विदा होती हुई बेटी किसे क्या कहती है बस उसी का गीत है मैं सुनाती हूं मंच को भी प्रणाम करते हो यह रचना मैं प्रसुत करते हुआ कि भर भर आए नैना बेटी बिदा हो रही है पटेलिया जी कहा गए है अरे तो आप इतने पीछी क्यों जाके बैठ जाए थोड़े से कि आगे तो बैठने अ। सब लोगों को आपने अमंत्रित किया इतने परिश्रम करके अंत्रित कि भर भर आए नैना दिन रहना नहीं चैना भर भर आए नैना दिन रहना नहीं चैना मन में उठा है भूचाल रे बिटिया चली है ससुराल भर भर आए नैना दिन रहना नहीं चैना मन में उठा है भूचाल रे बिटिया चली है ससुरा और कहनी है बिटिया ये बात जरूरी बात जरूरी तेरे बिना थी मैं निपट अधूरी होने से तेरे मैं होगाई पूरी होने से तेरे मैं होगाई पूरी तू मेरे जीवन की है कस्तूरी के मा की दुलारी बिटिया बाबा की प्यारी बिटिया मा की दुलारी बिटिया बाबा की प्यारी बिटिया कर दिया जीवन निहाल रे बिटिया चली है ससुरा और याद है तेरी वो तुतलाती बोली वो तुतलाती बोली जूटी मूटी रूठा रूठी सूरत वो भोली सूरत वो भोली प्यारी प्यारी गुडिया की चूनर चोली नन्ने नन्ने हाथों की पहली रंगोली की भूले विसरे वादों की खटी मीठी आदों की पैठी हूं एल्बम निकाल रे बिटिया चली है ससूरा आज कल मेरी बेटी की शादी की भी बाते चल रही है तो ये गीत गाते हुए मैं बहुत भावुक हो जाती हूं कि कल तक तो तु मेरी गोदी में सोती थी गोदी में सोती रातों में बातों की लड़ियां पी रोती थी लड़ियां पी रोती आचल में चुप चुप के हसती रोती नटखट अदाओं से तनमन भिगोती और कब तू सयानी हुई कि कब तू सयानी हुई राजा की रानी हुई पल में बुजर गए शाल रे बिटिया चली है ससुरा और देख रही हुँ बहुत सारी आखे मेरे सामने नम हैं और मैं अपने आपको किस तरह समाले हुए हूँ ये मैं अज़ी कमाई गाड़ी कमाई आख की पुतली तू हो रही पराई आख की पुतली तू हो रही पराई कैसे दू बिटिया मैं तुझ को बिदाई की छाती फटी सी जाए दुनिया लूटी सी जाए कैसे दू हिर्दय निकाल रे बिटिया चली है ससुरा और अंत में मा क्या कहती है क्या सीख देती है अपने बेटी को कि दोनों कूलों का तु मान बढ़ाना मान बढ़ाना रिश्टों को नातों को मन से निभाना मन से निभाना प्रेम से सब को ही अपना बनाना स्नेह के दीपक यूं ही जलाना और फूले तेरी फूलवारी कि फूले तेरी फूलवारी आसी से महतारी फुले तेरी फुलवारी आसी से महतारी रखना सभी का खयाल रे बिटिया चली है ससुरा ले बिटिया चली है ससुरा ले मैं दिदी से निवेदन करता हूँ कि पुझ महारासरी से आशिरवाद प्राप्त करें और बहुत भावुक कर देने वाला गीत ये सब्दों का चमतकार है ये कविता का जादू है कि आप सभी लोग यहां भावुक हो गए हैं आपकी आखें नम हो चुकी हैं बहुत स्रेष्ट कावेपाट दीदी ने किया एक बाद जोड़ दार तालिया आदर भरी सम्मान भरी दीदी के सम्मान में दीदी के काविपाठ के लिए होनी चाहिए बहुत स्रेश्ट काविपाठ किया दीदी ने आएए मैं पुनहे गेर बदलता हूँ मैं गाड़ी चला रहा हूँ एक तरीके से ये मानिए आज के इस कारिक्रम की में गाड़ी चला रहा हूँ और इसकी कमांड इसकी स्टेरिंग मेरे हाथ में हैं कब कौन सा गेरे डालना है बड़ी असमंजिस मैं हूँ बड़ी समस्या है मेरे लिए लेकिन फिर भी एक प्रयास करता हूँ यह कैसे तेवर को यहां अमंत्रत करना चाहता हूँ दीदी ने तमाम ऐसी बातें की महरासरी जो काम करते हैं वो पूरा गीतों में पिर होने का काम दीदी ने मारास्री के लिए तमाम उल्टे सीधे बातें सोसल मीडिया के माध्यम से बीडियोज के माध्यम से आती रहती है लेकिन हमें कुछ कहने की आवशक्ता नहीं है हमारे पुर्खे लिखकर के गए थे बिंदु महाराज जी ने लिखा महारास्री विसे ध्यान चाहता हूं बिंद दुख दायक उपद्रम सहायक अनीत के बिधायक नायक दापतापके जोग के न जापके तिलक के न चापके न और के न आपके न माई के न बापके तो यसे लोक सगे भी किनके होंगे आई ऐसी तेवर को आमंतित करना चाहता हूँ एटावा की धर्ती से एक ऐसा आद्भोध नाम जहिंदुरोपुरे देश में चर्चित है लपेटे में नेता जी में भी आप उन्हें देखती होंगे एक बाद जोड़दार तैलियों के साथ आमंतित करें बड़े भाई कड़ा है वह आपके सामने दमदार कभी खड़ा है पिछली साल आप लोगों ने जो आशीरवाद दिया मैं बहुत-बहुत आभारी हूं कोई माई का लाल है यहां पर जो माईक सही कर दे थोड़ा हाइट बढ़ा हूँ अब उंचा कभी आ गया है तो उंचा माईक चाहिए थोड़े इसको बढ़ाओ अचा आपको टाइम लगेगा मेरे पास केवल पांच मिनट हैं लंबीटी में मैं प्रणाम करता हूँ प्रकाश पतीरे जी हम सारे कवियों के भीष्ण पितामा है अंकूर भहिया ने कृपा की कि मैं दुबारा इस मंच पे हूँ मेरे साइज का क कर दो पांच मिनट में हंगामा होने वाला है चार बंदियां रखता हूँ यहां जो देख रहा हूँ मैं और पूरी दुनिया क्या देख रही है पबन पुत स्री हनुमान के काम का जलवा है तालिया रोक के रखना पबन पुत स्री हनुमान के काम का जलवा है शाम सवेरे शिरी राम के नाम का जलवा है और जलवा है साधू जी का जलवा सन्यासी बाबा का सारी दुनिया में बागेश्वर धाम का जलवा है और गुरुजी आपने कहा था कि मंदरों के दान से अगर बेटियों की शादी हो तो यह अभ्यान पूरे देश में चलना चाहिए और मैं इस मच्च के कवियों में अगर कोई आशू कवता लिख सकता हो मैंने आपके उस आशीरवात को स्वीकारा है यह जो अभ्यान यहां से चला है नहीं जो शब्द शाह कहा था गुरुजी ने दी दी मैं वही बोलूँगा स्वागत है देश के बड़े गायक जो कल करेंगे पबलिक को रोक बीप रोक आप क्यों पस्तति को प्रणाम करता हूं लेकिन माने यह महराजी का जो अभ्यान है उस पर मैंने महर लगा दी और यहां से महर लग जाए तो बता ना धर्म से हो दीन दुखियों के सारे कश्ट दूर धर्म कर्म कांड में कल्यान रस घोल दो और निर्धन होना अभिशाप नहीं होता बंदू भक्त है तो भक्ति का भी समुचित मोल दो और ये कुटुम्ब है सनातनी सभी को सुख मिले कोई दुखी ना रहेगा बात आज बोल दो और बागिश्वर धाम ने किया है शंकनाद आज बेटियों के लिए दान बेटियों को खोल दो आज मैं बिलकुल सच सच बोल रहा हूं कि मेरी धर्म पत्नी मेरे सामने बैठी है अच्छा महाराज जी मैंने इतनी इतनी अच्छी पंकिया पढ़ी कलेदा चीर्दिया पीछे चार लोगों ने ताली नहीं बजाई आई वाउस वाचिंग धें गुरू जी इससे हाई पीछे चार लोगों ने ताली नहीं बजाई महाराजी से सिद्ध होता है कि आप सो प्रतशत किसी को भी संतुष्ट नहीं कर सकते हैं एक प्रधान मंतरी भी 10 साल से लोगों को संतुष्ट करने में लगा है फिर भी लोग चाती पीट रहे हैं 15,000,000 मोदी जी तुमने वादा किया था 15,000,000 दो हाई मेरे 15,000,000 थाई मेरे 15,000,000 मैंने कहा लाल्चियों मुझे मेरे 15,000,000 तो ऐसी दिन मिल गए थे जिस दिन मुगल सराई स्टेशन का नाम बदलकर पंडित दीन दयाल उपाध्या रख दिया गया था जालिया कमजो रहे मुझे 15 लाग की अगली किष्ट उस दिन मिल गई जिस दिन कश्मीर से धारा 370 को ने स्तनाबूत कर दिया गया और स्वार्थियों मैं हंगामा देखना चाहता हूँ स्वार्थियों तुम 15 लाग पे मर रहे हो 22 जनवरी को गौरव चोहान करोड़ पती बन चुका है अच्छा है ओ माराजी करोड़ पती तो बन चुके है अब अपना मुख थोड़ा मथुरा की तरफ कर लो तो हमरा पती भी बन जाएए है है कि अच्छा यह स्वामी प्रसाइब कर बीप्रयाग भाईया हम उत्तर प्रदेश से आते हैं सेंफ़ाई के रहने वाले हैं हमारे यह नेवला है अब कमल ने कहा तो कमल ने कहा भूलता सीधा ने अरे सब की दुरगती देखो किसी का लीवर जा रहा है कोई जेल में जा रहा है कोई कश्टों में गया सब का नंबर आएगा पंक्तियां सुना रहा हूं राम चरित पर प्रश्न किया तो अकल सुधारी जाएगी मैं दावा करता हूं अब तक इतनी तालीनी बजेंगी जो बजने वाली है राम चरित पर प्रश्न किया तो अकल सुधारी जाएगी राजनीत की रंगबाजी दो पल में जाड़ी जाएगी और राम विरोधी उस दिन सारे आ जाएंगे पटरी पर जिस दिन बारी बारी सब की ठटरी बारी जाएगी और गौरफ जियो जियो भाईगी जियो गौरफ जियो भाईगी और टेंशन मतलो मुझे दोई बाबा पसंदे एक बागेश्वर बाबा और एक अपने गोरफ पुर वाला बाबा आयूपी में काबा आयूपी में काबा चाती पीटरेत लोग हमने बताया आयूपी में बाबा गुंडों के पेट में गुल गुल गेंगे श्टर को मन घबरायो माफिया लोटेरों की गरदन में नोटिस है लटकायो मेरो बाबा बड़ो निरालो चड़के बुल्डो जर पे आयो आप चिंता मत खरो कभी हो मुझे पढ़ास नहीं है कि आदा घंटा लगा रहा हूँ महराजी आशिरवाद दे चुके हैं मैं यहाँ केबल महराजी सच बता रहा हूँ मैं आपसे तीसरी बार मिल रहा हूँ परता चुरूप से और जब जब आपको मिलता हूँ तो मुझे क्या लगता है सत्य सनातन के सच्चे सत्य सनातन के सच्चे से सत्संगी दिख जाते हैं तीसरी बार मिल रहा हूँ अपनी भावने प्रिकट कर रहा हूँ सरदार जी आप पिछली साल भी बैठे ते लेकिन या नहीं बहाँ बैठे ते आपने दल जरूर बदल लिया लेकिन दिल नहीं बदला सलाम करो ऐसे सरदार को प्रडाम करो क्या दिखता है मुझे सत्य सनातन के सच्चे से सत्संगी दिख जाते है धरम जागरण के अंबर में सत्रंगी दिख जाते है और किसने इनमें क्या पाया क्या देखा ये वो ही जाने हमको तो धीरेंद करश्ट में बजरंगी दिख जाते है जैजै श्री राम बस बस तीन मिनट मैं भाया मैं मुझे तीन मिनट होड़ते दो और जब साक्षात बजरंगी हमारे साथ है तो इन सनातन द्रोहियों से क्यों ढरना एक चीज को गाठ बांद के रख लो आज नहीं तो कल आज नहीं तो कल असरों के वन्शज हारे जाएंगे वेट एंड वाच आज नहीं तो कल असरों के वन्शज हारे जाएंगे राम विरोधी राम भक्त के हातों तारे जाएंगे और बाला जी के सेनापती लाठी लेकर तैयार खड़े बागेश्वर में एक दिन सब के भूत उतारे जाएंगे बागेश्वर में बागेश्वर नहीं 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 बस अंदोलन शांत आशिर अनरी पतनी को आशिरवाद दे तो यही मेरा आज का पेमेंट है महराजी बस रुख जाओ एक गाना मेरा बहुत हिट हुआ यार जो पंक्ति में सुनाना चाहता हूँ मैं नहीं चाहता हूँ कि महराजी बीजी रहें बस बस बाई साब बाई साब आप अपना पुश्पारपड बाद में करना नहीं तो मेरा यहाँ पर माल्यारपड हो जाएगा बस रुख जाओ केवल दो मुक्तक सुनाऊंगा अभी लोगों ने ग्यान वापी की चर्चा की मित्रो महराजी से मेरी विनिती है कि थोड़ा समू उदर कर लो यूपी की तरफ क्या होगा मैं दावा करता हूँ क्या होगा अभी जरा सा धीर धरो जमुना का पानी खौलेगा मंदिर बन गया है सरीउ धन्य हो गई अभी जरा सा धीर धरो जमुना का पानी खौलेगा अरे राम भक्त के बाद अभी तो शाम भक्त भी डोलेगा इतना ताली मजए कि ये काप जाए महाल थोड़ा राम भक्त के बाद अभी तो शाम भक्त भी डोलेगा और जिस दिन गदा उठाली अपने पवन पुत्र बजरंगी ने कबर में लेटा ओरंग जे भी रादे रादे बोलेगा एक बाद फिर से अभी जरासा धीर धरो जमना का पानी खोलेगा राम भक्त के बाद अभी तो श्याम भक्त भी डोलेगा और जिस दिन गदा उठाली अपने पवन पुत्र बजरंगी ने कबर में लेटा ओरंग जे भी रादे रादे और क्या होने वाला है धर्म सनातन के वैभब की लेकर नईया निकलेंगे महाराज जी को सब पता है कहां से क्या निकलेगा राजुदाश जी महाराज मैं अधुद्या क्या आपसे बहुत मिलने की इच्छा थी लेकिन किसी ने मेरी हैसितनी समझी में लोटाया मुझे समझने वाले बजरंगी है इसलिए मैं तीसरी बार महाराज जी के सामने हूँ धर्म क्या निकलेगा धर्म सनातन के वैभब की लेकर नईया निकलेंगे मुरली मधुर बजाते दाउजी के भाईया निकलेंगे मुर्ली मद्धुर बजाते दाउजी के भाया निकलेंगे सनातिनी लाँ जायेगा जिस दिन गर्भ गरह में कर्श्न त मैसा stability अंत रहाँ हिंदु मुस्लिम सिंखेसाई आपस सब हम भाई चारा निवाते रहे लेकिन वो कौन लोग थे जो ये जानते हुए भी कि उस ज्ञानवापी में 400 सालों से नंदी के सामने तो भोले नाती है लोग हाथ धोए जा रहे थे कुल्ला कर रहे थे घॄ कोट ने भी कह दिया खिवातो भोले बाबाई हैं लेकिन अभी पीछ लोग चाती पिट रहे नाती हम तो हम थे हमने कहां भाई साब यह उत्तर प्रदेश है बाबा का प्रदेश है यहां चुदाई भी अच्छे से हूटि है और यहां खुदाई भी कि जादा मत खुदवाओं जादा मत खुदवाओं क्योंकि अगर जादा खुदाई करती तो भगवान तो छोड़ो कुछ और निकलने वाला है मैं विदा हो रहा हूँ बॉलीवुड के लोग बैठे हैं अध्यात्म के लोग बैठे अगर मैंने अतारकिक अमर्यादित पंक्ती पड़ी हो तो मैं कभी जीवन में माइक पर नहीं आऊँगा लेकिन तरक साही लगा तो मेरे बैठने तक इतनी ताली बजाना कोई मतलब नहीं आज यहां से सच्चा अशिरवाद लेकर जाना चाहता हूँ क्या निकलेगा खोदो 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 क्या निकलेगा सुनो सनातन धर्म की गाथाओं के आलाप निकलेंगे जहां जहां खोदोगे सनातन धर्म की गाथाओं के आलाप निकलेंगे हिलाना हिलाना पूरा महौल हमारे पुन को ढखते तुम्हारे बाप निकलेंगे और खुदाई या निरिक्षण में मिले भगवान को छोड़ो तुम्हारे डीने में भी हमारे बाप निकलेंगे मैं गौर भाया को बिल्कुल माइक पर नहीं बुलाओंगा क्योंकि हमें दिगंबा दर्सन भी हो सकते हैं यहां पर लेकिन बहुत स्रेष्ट कामेबाड गिया एक बाद जोड़ तालिया भई उर्जया भड़ी तालिया थोड़ी बताया करिये कि आपके उपस्तिति है यहां पर बहुत स्रेष्ट कापड़ भई गौरब चौहां जी ने किया भावी जी साथ में आई हैं यह स्वागत सम्मान महाराश्री से मेरी प्रार्थना कि उनको सम्मानित करने की किरपा करें और आप सभी लोग एक बाद जोड़दार तालिया बजाई यह बहुत स्रेष्ट कापड़ किया भाई ने गौरब भाई ने बहुत अच्छा कहा अब दिक्कत यही है पूरे देश में अब दिक्कत यही है पूरे देश में सनातन धर्म के लिए तमाम उल्टा सीधा बोलते रहते हैं लोग प्रभु स्री राम के लिए भी तमाम उल्टा सीधा कहा लोगों ने लेकिन आवशक्ता है तो ऐसे ही कवियों की आवशक्ता है जो उनके गालों पर तमाचा अपनी कविताओं के माध्धम से देने का काम करते हैं आए थोड़ा किरम आगे बढ़ाता हूं मैं फिर गयर बदलता हूं हमारे बीच में एक बहुत अद्भूत गीतकार महराज जी के प्रिय कभी हैं मैं अमन अक्षर जी हमारे मद्धमों पस्तेत हैं मैं उनसे भी गीत के लिए आगरे करता हूं केवल चार पंक्तियां उनकी अगवानी में पढ़ना चाहता हूं कि ओसकों असू बनाया जाएगा अब दर्द में भी मुस्कुराया जाएगा जिंदगी भर की कमाई गीत है अब गीत ही ओड़ा बिचाया जाएगा एक बाद जोड़दार तालियों के साथ आमंद्द करें भाई अमन अक्षर जी कि देखिए बिल्कुल भी अव्यवस्था न भेलाएं सब लोग सहीयोग करें व्यवस्थाओं में अगर आप सहीयोग देंगे तो ये कारिक्रम सीर्ष्था की और हम ले जाएंगे एक बाद पुने आमंद्द करता हूँ भाई अमन अक्षर जी के लिए एक बाद जोड़दार तालियों बजाएए आप सभी लोग आप जब तक तालियों बजाते रहेंगे ये जितनी भी अव्यवस्था भैली हुई है ये व्यवस्था में परवर्तित हो जाएगी आप ज नहीं आई है भाई अमन अच्छा जी आप सभी को प्रणाम करता हूँ आदर्णिये गुरुदेव की चड़नों में प्रणाम करता हूँ मेंत राजुदास जी की चड़नों में प्रणाम करता हूँ इंद्रेश जी महराज अभी यहाँ पर बैठे हुए थे उनको प्रणाम करता हूँ सारे संत यहां पर बैठे हैं उनको प्रणाम करता हूं एक बात मैंने पिछली बार भी कही थी कि अकेला धर्म सम्मेलन या समाजिक सम्मेलन है जा संतों को इतने सम्मान के साथ अलग जगह पर बैठाया जाता है वियाईपी कल्चर की दुनिया में भी बागेश्वर धाम में प्रकाश पटेरिया जी के माध्यम से हम लोगों को हर बार स्वभाग की मिलता है मैं पहले भी बागेश्वर धाम आया हूं मुझे संचिक भूमिका में अपनी कुछ बाते करनी हैं कुछ नई बाते भी मैं सुनाओंगा लेकिन चार-चार पंक्तियां सौपता हूं आपके प्रकाश में प्रकाश करनाओ मैं अब हम लोग इस पूर्ण धरा पर हैं उससे भी सबसे पहले हम भारती हैं पुरी दुनिया में हम लोग विश्यश हैं मैं चार पंकतियां पड़ता हूं अभी तक आपने अलगलग बातों पर अलग-अलग अजस्विता पर इतनी तालिया दी मैं चार पंक्तिया पढ़ता हूं घीतकार हूं अपनी तरहसे त्हुथ की बात मि अगर आप ने दोपल के लिए भी अपने जीवन ने भारत भूमी का इस अट्टि का गौरण जिया होगा तो इस मां के नाम चाहरें चाहरें पर आप friendships मुझे मिलेगा गुर्द एफ अपना ये है गुर्देव इस मिट्टी को हमने मा माना है मा हमें क्या सुविधाय क्या ममत्व देती है मैं चार पंक्ति में पढ़ता हूँ कभी व्यवहार अपना ये है कहीं रूखा नहीं रखती कभी व्यवहार अपना ये है कहीं रूखा नहीं रखती भले तन सूखता जाए है ये मन सूखा नहीं रखती कभी व्यवहार अपना ये है कहीं रूखा नहीं रखती भले तन सूखता जाए है ये मन सूखा नहीं रखती यहां दुनिया में कितने हैं जो रोटी छीनने वाले है यहां दुनिया में कितने हैं जो रोटी छीनने वाले है ये धरती मां हमें लेकिन कभी भूखा नहीं रखती चार विशेश पंक्तिया पढ़ना चाहता हूं लेकिन थोड़ा सा वहां जो गत्तिविदिया चल देखता है कि मैं एक छोटा सा किस्ता आपको सुनाता हूं मंज के सारे बड़े लोग यहां पर उपस्तित है मैं पिछले दिनों दिल्ली से भूपाल की एक रेल यात्रा में था सारे लोग जब गुरुजी बात करने लगते तो उदर देखने लगते हैं मैं बहुत विशेश पंक्तिया आज सुनाने के लिए के मन में हूं कि अभी तक आपने अलग-अलग तरह की कविताय सुनी आदर्णिय किर्ति काले जी ने जब गीत पड़े तो सम्वेद्नाओं के जिस द्वार तक उन्होंने आपको ले जाकर छोड़ा है मैं आज की शाम संभवता सबसे सम्वेद्न शील चार पंक्तियां मेरे पास हैं मैं आदर्णिय गुरुदेव के चड़नों में ये चार पंक्ति रखता हूं इससे जुड़ी एक घटना सुनाता हूं मैं पिछले दिनों दिल्ली से भोपाल की एक रेल यात्रा में था वो बार बार उसे संभालने का प्रयास करते थे सेकंडेसी में यात्रा कर रहे थे मतलब अच्छे परिवार से लेकिन तूटे चश्में के साथ यात्रा कर रहे थे मेरे भीतर के कभी ने मेरी पीड़ी से एक शिकायत की अपने बुदर्गों के लिए चार पंक्ति में पढ़ता हूं अगर वो सम्मेदना आप तक पहुँचे तो मुझे इतना समर्थन दीजेगा कि मेरा लिखना सार्तक हो जाए मैं सौबता हूं सुनिएगा ये घटना याद रखिये और चार पंक्तियां अलग होते हुए कोई ही अलग इतना नहीं दिखता मगर उचाईयों से नीव का हिस्सा नहीं दिखता उन्हीं आखों को चश्मे की कहीं ज्यादा जरूरत है उन्हीं आखों को चश्मे की कहीं ज्यादा जरूरत है जिन्हें माबाप का तूटा हुआ चश्मा नहीं दिख़ता मैं आज एक विशेश गीत सुनाने की स्थिति में हूँ मैंने भगवान राम का गीत गुरुदेव के सामने कई बार पढ़ा है लेकिन आज मैं माता जानकी पर एक गीत सुनाना का मेरा मन है मुझे आदेश भी गुरुदेव का हुआ था कि तुम इसी विशेश पर और जितना लिख सकते हो इस पर प्रयास करो मैं चार पंक्तियां और पढ़ता हूँ कमल आगने जब पढ़ रहे थे उन्होंने राम चरित मानस को जलाने वालों के नाम अपना गुस्टा पढ़ा था मैं बागेश और धाम में खड़ा हूँ साक्षाद हनुमान जी यहाँ पर बैट कर सुन रहे होंगे जिन्होंने राम चरित मानस की प्रतिया जलाई उन लोगों के नाम मैंने राम चरित मानस से निकाल कर एक उत्तर लिखा है मैं अधर्णिय सारे संतों के उपस्तिती में गुस्ता पढ़ता हूँ मेरे गुस्ते के साथ आपका समर्थन मिलाईएगा अभी तक मुझे वो समर्थन नहीं मिला जो मैं बागेश और धाम में अभी तक अनुभा करता आया हूँ मेरा गुस्ता चाउती पंक्ति पक्तर कि सही लगे तो मुझे बताएगा उसके बाद में माता जानकी का एक गीत पढ़कर अपनी जगर लूँगा तुनिएगा जो उठिती हो कोई शंकाहा तो हर शंकाहा जलाएगी आपने मानस को जलाया है मेरा गुस्ताब सुनकर जाईएगा मैं सौपता हूँ जो उठिती हो कोई शंकाहा तो हर शंकाहा जलाएगी एहंकारी कहीं धन कहा कहीं मन कहा जलाएगी वहा एक पूछ की अगनी निरावर का महल पूका यहा मानस की अगनी आपकी लंका यहां मानस की अगनी यहां की लंका जलाए की और आये में एक विशेज गी सौपता हूं मैं आज माता जानकी को लेकर जो बात कहने के मन में हूं मैंने एक गीत आपको पहले सुनाया था कोई पहुण दोन की लोगों तक पहुंचा होगा कि सारा जगह कैशा प्रेड़न हैं बहुत हैं वह बनाज़ यह दिन लखा तो इसकी अंतिम पंग्ति थी कि जानकी का हर जनम बचाव सिर्फ राम है तो कई लोगों ने मुझे प्रश्ण किये कि क्या जानकी जी इतनी निर्वल थी कि उन्हें अपने बचाव के लिए भगवान राम की अफशक्ता पड़ी लेकिन मैंने का कि ऐसे बात नहीं है इन दोलों का परस्पर प्रेम एक ऐसी अधा को रच रहा था उस समय कि जिसकी तुलना किसी और प्रेम कहानी से नहीं की जा सकती मैंने माता जानकी के लिए एक गीत लिखा मैंने ये कहा कि रामाइंड के प्रान अगर राम है तो माता जानकी कौन है मैं दो पंक्तियों से शुरू करता हूं फिर गीत को आगे बढ है मैं सौपता हूं सुनिएगा कि जो है इस कथा के प्राण जो है इस कथा के प्राण उनकी प्राण जानकी जो है इस कथा के प्राण उनकी प्राण जानकी राम एक सत्य जिसका है प्रामाण जानकी हम जैसे अपने भगवान को देखते हैं जानकी ने ऐसे नहीं देखे मेरा मन में समझेगा मैं पहला बंद पढ़ता हूं के पुन्य एक था मगर थे पुन्य के घड़े अलग के पुन्य एक था मगर थे पुन्य के घड़े अलग युद्ध एक था मगर दोनों ही लड़े अलग युद्ध एक था मगर दोनों ही लड़े अलग जो न थे किसी के राम राम थे खड़े अलग जान की के राम राम से भी थे बड़े अलग के इस कथा से है बड़ा लग विधान जान की के इस कथा से है बड़ा लग विधान जान की राम एक सत्य जिसका है प्रमान जान की राम एक सत्य जिसका अगला बन पढ़ता हूँ हम जिन भगवान राम की पूजा करते हैं माता जानकी वो ने वो भगवान बनते देखे हैं जिन मर्यादा पुर्शोत्तम को हमने देखा है मैं परसपर सहकार और प्रेम की इससे बड़ी चार पंक्तियां नहीं पड़ सकता हूं मैं मंच का भी ध्यान चाहता हूं और एक एक अपनी सम्मिदना या मंतित करता हूं गुर्दे मेरा प्रेयोग देखिएगा इन दोलों का प्रेम देखिए के प्रेम का नया ही रूप गढ़ रही थी जान की के प्रीत का नया ही रूप गढ़ रही थी जान की पीछे पीछे चल के आगे बढ़ रही थी जान की जैसे मंदिरों की सीड़ी चड़ रही थी जान की राम लिख रहे थे राम पढ़ रही थी जान की राम लिख रहे थे राम पढ़ रही थी जान की राम जिन के हो गए के राम लिख रहे थे राम पढ़ रही थी जान की के राम जिन के हो गए सहज सुजान जान की राम एक सत्य जिसका है प्रमान जानी राम जी के सामने मुझे तालियां दीजेगा आप लोग लेकिन जो सम्वेद्रा मुस्तकार है इसके लिए मैं प्रणाम करता हूँ माता जानकी को जो लोग कम आगते हैं इस कथा में एक सामने दिखता हुआ सत्य पढ़ता हूँ के इसमें क्या नया है चौथी पंक्ति का तरक अगर आपकी तालियां भी मिले तो मुझे मज़ा आएगा के इसमें क्या नया है तरक लाख जो बुने गए तुमको लग रहा है सिर्फ राम ही सुने गए के इसमें क्या नया है तरक लाख जो बुने गए तुमको लग रहा है सिर्फ राम ही सुने गए एक सरलसी एक बार अच्छी तालियां बजा जीजे मैं फिर से पढ़ता हूँ भीया आप नहीं चड़िएगा मैं देखिए एक तरक रख रहा हूँ मैं प्रयास करता हूँ फिर से सुनिएगा के इसमें क्या नया है तरक लाख जो बुने गए तुमको लग रहा है सिर्फ राम ही सुने गए एक सरलसी बात जिसके अर्थ अन सुने गए जान की नहा कहा तो राम जी चुने गए जान की नहा कहा तो राम जी चुने गए के शब्द शब्द अर्थ अर्थ स्वाभी मान जान की राम एक सत्थ जिसका है प्रमान जान की और माता जान की जिनको पाने के लिए भगवान को अपनी योगिता साबित करनी पड़ी लेकिन एक बार स्वयंबर जीतने के बाद भी माता को पाने के लिए कई संगर्ज भगवान राम ने किये लेकिन मैं जी मैं चार पंक्तियां पढ़ता हूँ और आदर्णिया दीदी आपको भी समर्पित करता हूँ भगवान राम और माता जान की का प्रेम देखिए और जिसे जित कहा जाता है प्रेम में समर्पन कहा जाता है माता जानकी को स्वयमबर से जीत के लाए लेकिन रावर्न अपरहन करके ले गया माता को राम और जानकी का फिर भी छोग हो गया लेकिन उनकी जित क्या है मैं चार पंक्ती में पढ़ता हूँ चौती पंक्ती आपका समर्थन मांगती के खो गई थी जो विजये उसी का सार जानकी राम जिन को ढूलते थे द्वार द्वार जा लने के खो गई थी जो विजये जानकी इतनी बड़ी थी कि स्वयम मर्यादा पुरशोत्तम राम को भी इतनी परिक्षाए दिनी पड़ी कि खो गई थी जो विजय उसी का सार जान की राम जिन को ढूंडते थे द्वारे द्वारे जान की एक जीत कम थी जिन को ऐसी हार जान की राम भी तो जीत लाए बार बार जान माता जानकी अगर इस कथा में नहीं होती है कलपना अगर हम करें तो हमारी रामायन दुनिया के हर संकाय का सबसे बड़ा गरंद हो सकती थी माता जानकी के होने से ये कथा कैसी पावन और कैसी बनी मैंने धर्म से बड़ी एक चीज का नाम लिया है मैं पढ़ता हूं सुनिएगा के धर्म की कथा को जिसने मर्म एक नया दिया माता जानकी ने के धर्म की कथा को जिसने मर्म एक नया दिया अपने साथ राम को भी राम में रमा दिया जानकी ने इसको अर्थ धर्म से बड़ा दिया धर्म की कथा को प्रेम की कथा बना दिया जोड़ार तारिया पूरा सदन बजाए बहुत अद्बत गीत पढ़ रहे हैं वही अबाह कथा को प्रेम की कथा बना दिया के भावना ते है भावना भावना से भी अधिक है अर्थवान जानकी राम एक सत्य जिसका है प्रामान जानकी तालियां बजा दो मैं बस तीन बंद और पढ़ता हूँ पुराना भी सुनाता हूँ मैं एक मैं तीन नए बंद सुनाता हूँ मैं कृष्ण जी पर सुनाना चाह रहा हूँ बस मैं फिर आप हाँ फिर जी वह बहुत बलंबा हूँ आप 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 क्यार मेरी समय तुम्हें याद आया कि यह हूँ आप कि मेरा संटने त्लम जाए है साहब भी यह आप पूरा कर रहा हूँ आप इस भागवत कथा का मंच है यहाँ पर भागवत कथाये लगातार चल रही है इस समय इंद्रे indigenous माहराज यहां पर कथा सुना रहे है गुर देव भागवत कथा बगवान कृष्ण पर मैंने गीत जो लिखा लेकिन मैं उसके उसके सिर्फ दो बंद सुनाता हूं आपको उसके बाद मैं राम गीत के कुछ बंद गुरुजी के आदेश के अनुजार दूगा भगवान कृष्ण बगवान राम जैसा होना तो असंभव है लेकिन बगवान कृष्ण हमें सुविधा देते हैं कि हम अपने भीतर किसी भी अवस्था में थोड़े थोड़े कृष्ण आसानी से ढूंड सकते हैं बगवान कृष्ण के लिए कहा है बाईया मेला कर लेने दो यारा आप बता वो बिना बोली ताली ले जा रहा है कि यह कौन सी कविता है वाई जाँ वह यह प्लीज यार यह सब मत कराओ जो गोरो भाई करके गए अभी ने तो इस दिनावाद हुआ है डिनला जोजे आ जोजे डिनला जोजे आ DS कि गया भैया भैया बह्या यह बह्या बैड जाओऊ नहीं बैड जाओ पर देख के पादू अजय ज़िए चलिए मैं सुनाता हूं मैं आपको बचन देता हूं कि मैं जिन पंक्तियों को सुनाने जा रहा हूं एक थोड़ा बहुत रोमान्च आपके भीतर छोड़के जाओंगा अभी तक आपने बहुत अच्छे से साथ दिया पुरा कभी समयर बड इसकारच बन सुनांगा करशन जी क्या सुविधा देते हैं मैं बताता हूं के एक जो अनन्त में अनन्त ताका माप है क्रिश्न कृष्न बाद में है पहले कृष्ण आप है कृष्ण कृष्ण बाद में है मैं जन्म का प्रसंग पढ़ता हूं एक ऐसे अवतार जिनके जन्म से पहले उनके मृत्यू के शडियंत रचे गए उनके माता-पिता को कारागार में एक भई की स्थिति में रखा गया ताकि कंच को मारने वाली सं जन्म ना ले सके मैं वह प्रसंग पढ़ता हूं अगर मुझे मुझे ऐसा विश्वास है कि मैंने कुछ ठीक ठाक लिखा इन चार पंक्तियों में मुझे भरपूर समर्पन आशिरवाद दीजेगा मैं सौपता हूं एक नया उतार आये जिनोंने देह धारन किये मैं सौपता के देह की परमपरा में नई सिले का जन्म था भगवान कृष्ण के जन्म क्या था मैं सौपता हूं के देह की परमपरा में नई सिले का जन्म था पहली बार भय के गर्भ से अभय का जन्म था के देह की परमपरा में नई सिले का जन्म था पहली बार भय के गर्भ से अभय का जन्म था पाप के लिए तो जैसे ये प्रलै का जन्म था जन्म का समय नहीं था ये समय का जन्म था इसका गीत तो ये बहुत बड़ा है लेकिन गुर्देव का जो आशी आदेश है मैं वह सुनाता हूं रांगीत बहुत लोगों ने सुना होगा बहुत लोग पहली बार सुनेंगा मैं सौपता हूं के सारा जग है प्रेरणा प्रभाव सिर्फ राम है सारा जग है प्रेरणा प्रभाव सिर्फ राम है भाव सूचियां बहुत है भाव सिर्फ राम है भाव सूचियां बहुत पहला बंद पढ़ता हूं एक तरफ भगवान के सामने रास सिंगासन है और एक तरफ माता कई कई के वचनों में बंदा हुआ वनवास वैं सौपता हूं सुनिए के काम नाय त्याग पुन्य काम की तलाश में के राज पाठ त्याग पुन्य काम की तलाश में तिर्फ खुद भटक रहे थे धाम की तलाश में तिर थे खुद बटक रहे थे धाम की तलाश में ना तो दाम ना किसी है नाम की तलाश में राम वन गए थे अपने राम की तलाश में राम वन गए थे अपने राम की तलाश में आप में ही आपका चुनाव सिर्फ राम हैं भाव सूचियां बहुत हैं भाव सिर्फ राम हैं मातर शक्ती की उपस्तिती है मातर कैकई का नाम आया स्तारी नकानात्मक बाते एक इत्यास में लिखी मैं इस मंच का सबसे छोटा बेटा हूँ एक तरक रखता हूं मातर कैकई के पक्ष में मुझे आप सब का समर्थन मिलेगा मुझे विश्वास है के कितनी ही पहेलियों को वहीं विराम मिल गए मोह के प्रपंच को वचन के नाम मिल गए मोह के प्रपंच को वचन के नाम मिल गए एक हासे राम की ही सौ प्रणाम मिल गए कै कई की कामना से जग को राम क्या पढ़ रहा है मन में यावा की कामना से जग को राम मिल गए और ऐसे राम मिले के जिनके जैसा उधारणपुरी दुनिया ने दूसरा नहीं देखा मैं भगवान राम की तुल्ला करने का दुसार करता हूं सुनिएगा के ढाल में ढले समय की चश्त्र में ढले सदा सूर्य थे मगर वो सरल दीप से जले सदा साप में तपे स्वयम ही स्वर्न से गले सदा राम ऐसा पत थे जिस पे राम ही चले सदा केवट का प्रसंग मैं बहुत जल्दी जल्दी पढ़ना है क्योंकि मुझे मेरे बात कई बड़े लोगों को इस कविता पाठ नियाब पर करना है केवट का प्रसंग सुनाता हूं गुर्देव आप सब के चड़नों में रखता हूं बगवान राम को नदी पार कराई थी उन्होंने एक काम किया लेकिन आज तक उनकी महां गाई जाती है कुतर के गरने वाले लोगों ने भगवान को जाती वादी तक बताया है लेकिन मैं इन चार पंक्तिओं में महीमा गाता हूं केवट की और भगवान राम के बड़पन की मेरी शब्द शक्ति देखिएगा आधरनी पटेरिया जी कि आमंतर पर महा कभी की उपादी उन्हें हमारे कभी सम्मिलनों में दी जाती है मेरी शब्द शक्ति अगर ठीक लगे तो एक चित्र खीसता हो सुनिएगा के राम जी को कर सवार जनम सवार ले गए नदी की धार में जगत की धार ले गए यू निशाद साथ में कथा का सार ले गए उनको पार ले गए जो सब को पार ले गए सब को पार ले जाने वाले भगवार मनुश्योंनी में जन्म लेते हैं इस गीत का मर्म सौपता हो सुनिएगा पूरे जीवन में राम क्या करते रहे किरिण थे जो मनुश्य ताके वो उतारते रहे किरिण थे जो मनुश्य ताके वो उतारते रहे जन को तारते रहे तो मन को मारते रहे एक भरी सदी का दोश्य खुद पे धारते रहे जन की तो जीत गई राम हारते रहे सारे दुख कहानिया हैं दुख की बस कहानिया हैं घाव सिर्फ राम है भाव सूचियां बहुत है भाव सिर्फ राम है रामराज की विरमना चार पंक्ती में पढ़ता हूँ के सबके अपने दुख थे सबके सारे दुख छले गए वो जो आस दे गए थे वो ही सास ले गए के रामराज की ही आस में दिये जले गए रामराज आ गया तो राम ही चले गए गीत का समापन करता हूँ अंतिम तर्क रखना है एक बार अच्छे से ताली बजा दीजिए अब तक अगर गीत आप तक पहुचा हो तो मैं अंतिम तर्क रखना चाहता हूँ हम सबसे अगर पूछा जाए के बगवान राम ने क्यों अवतार लिया होगा तो चायद हर दूसरा वेक्ति ये कहेगा कि रावन के संगहार के लिए बगवान राम धर्ती पर आए लेकिन इतने छोटे से काम के लिए हमारे बगवान धर्ती पर नहीं आते है बगवान इसलिए धर्ती पर आए कि उन्हें और भी बड़े काम करने थे रावन को मारने जिसा छोटा काम तो जामवन जी कर सकते थे पाली कभी भी कर सकते थे लश्मन जी कर सकते राम किन बड़े उद्धेशों के लिए आते हैं यहाँ पर महिना शक्ती की व्यूट थे जो रस्ताहा वहां आनाहा जरूरी था कहीं लंबी प्रतीक्षा कहा सुफल पानाहा जरूरी था वहां रावन को हनुमत ही अकेले मार सकते थे मगर शबरी के घर तो राहाम का जाना जरूरी था मगर शबरी के घर तो राहाम का जाना जरूरी था बहुत-बहुत पढ़ाम करता हूँ बहुत-बहुत धन्ले था यह होती है कविता यह होते हैं सब्द यह होती है भावनाएं महराज जी को भी भावुक कर देने वाला गीत महराज जी के प्रिय कवी है भाई अमन अक्षर जी उनको अपने करकमलों से सम्मानित कर रहे हैं उनको आशिरवाद दे रहे हैं एक बाद जोरदार तालिया इतने अच्छे गीत के लिए महराज जी का आशिरवाद हम सभी कवियों पर रहता है महावसरी दो मिनट में आने वाले हैं आये मात्र शक्ति की ओर बढ़ता हूँ एक ऐसी देश की लाडली कवित्री तो मद्द प्रदेश की राजधानी भौपाल से चलकर यहाँ पर उपस्तित हुई है मेरी बड़ी भेन अनू सपन्जी देश की बहुत बड़ी कवित्री है यह उनका किरम नहीं है लेकिन उन्हें जाना है उनकी फिलाइट है दीदी की फ्लाइट है उन्हें जाना है इसलिए यह उनका किरम नहीं है लेकिन फिर भी केवल चार पंग्तियां पढ़ना चाहता हूं बेटियों के जब 35-35 टुकड़े किये जाते हैं देश में देख किसी प्रकार की अविवस्था ना फेलाई आप महारास्री केवल दो मि सब्सक्राइट में आने वाले हैं आप सभी लोग व्यवस्थित बैठ जाईए मैं देश की लादली कवित्री अनु सपन जी को यहां अमंत्रित करना चाहता हूं एक बार मुझे तालियां बजाकर आप आदेशित करिए अभी मेरी आवाज नहीं पहुँच रही आप तक आप लोगों का ध्यान केवल इस माइक पर होना चाहिए एक बार जोड़ दार तालियां बजाकर आमंत्रित करिए बड़ी भेहन अनु सपन जी पुना आप सबको प्रणाम करती हूं इस पावन पुनीत मंच को प्रणाम करती हूं कि इतने महनी है संत महंत जिनकी छत्र चाया में आज हम कावेपार्ट करने का हमें सोभाग्य राप्त हुआ है मेरा बिशेष सोभाग्य है कि मैं आज इतने बड़े मंच पर इतने विशाल मंच पर आज बागेश्वर धाम में आई हूं प्रभु की राम की क्रपा है बाला जी की क्रपा है मैं तय नहीं कर पा रही हूं मैं कहां से अपनी बाश शुरू करूं इतना अच्छा कभी सम्मेलन हुआ है इतना अच्छा अच्छा पड़ा है मन मेरा बहुत अभीभू थे इन सब मेरे छोटे कुछ मेरे छोटे भाई हैं कुछ नए हैं जिनको मैंने पहले कभी नहीं सुना आज सुना सुनकर बहुत सुखद लगा मैं 35 वर्ष से कभी सम्मेलनों के मंच पर हूँ लेकिन आज मेरा मन ये कह रहा है कि मैं 35 वर्ष के सारे के सारे कभी सम्मेलन आज के इस एक कभी सम्मेलन पर नियोच्छाबर करना चाहा है इससे अच्छा मंच मैंने अभी तक नहीं देखा ना सुना ना मैंने पड़ा ही नहीं यह सच कह रही हूं मैं मैं सीधे सीधे अपनी बात शुरू करती हूं क्योंकि मुझे कीरति काले के साथ जाना है और उनकी ट्रेन पहले मेरी तो बाद में लेकिन मुझे जहांसी तक उन्हीं के साथ जाना है तो मैं जल्दी जल्दी अपने क्रम में अपनी बात करती हूं कभी सम्मेलन तो यहां आने का एक बहाना है सबसे बड़ा काम तो दर्शन का है जो बाला जी की दर्शन हो गए बागेश्व धाम की दर्शन हो गए यह मेरे लिए बहात पुन्नी की बात है आईये मैं शुरू करती है एक बाद तरह मुझे तालियों से अनुमत ही दे दें कुछ मुक्तक सुनाना चाहती हूं प्रेम को भी गाती हूं लेकिन मैं इस तरी की बीड़ा को भी कहीं न कहीं गाती हूं दो तीन मुक्तक सुनाओंगी इसके बाद एक घजल के कुछ शेर सुनाओंगी थोड़ा सा मन बना दे मेरा इस थूरह थे सुनेगा प्रीत का छंद पालिया हमने प्रीत का छंद पालिया हमने मन का आनन्द पालिया हमने आपके बोल पढ़ लिये जब से गीत गोविंद गालिया हमने चार पंक्तिया और पढ़ते हूं सुने की याद जब जब तुम्हारी आती है आख एक छंद गुन गुन आती है रात पढ़ती है प्रेम के दोहे धूप चोपाईया सुनाती है धूप चोपाईया सुनाती है और अभी कन्याओं का यहां विवा होना है मेरा मन है बेटियां क्या होती है माबाप के लिए मैं एक गजल के कुछ चार पाश शेर है मेरी बहुत पुरानी गजल है जब मैं खुद एक बेटी थी तब मैंने क्या महसूस किया था किसी के घर में अगर तीन चार बेटिया होती है तो पडोसी यह कहते हैं कि अरे इनके घर में पांच बेटियां है इनकी चार बेटियां है उन माबाप को नहीं खटकती लेकिन पडोसीयों को खटकती है तो मैंने क्या महसूस किया था मैं वो गजल आप तक पहुंचाना चाहती हूं सुनिए गा सीधे सीधे शेर आपके मन तक पहुंचेंगे मेरे घर में मेरे घर में चहकती रही बेटियां शहर भर को खटकती रही बेटियां मेरे घर में चहकती रही बेटियां शहर भर को खटकती रही बेटियां ओड कर सवापन सारा शहर सो गया क्या होती हैं बेटियां माबाप के लिए कितनी संबेदन शील होती हैं बेटे भी होते हैं लेकिन बेटियां कुछ अतरिक्त होती तब मैंने ये शेर कहा ओड़ कर स्वापन सारा शहर सो गया ओड़ कर स्वापन सारा शहर सो गया राह पापा की तक ती रही बेटिया छोड़ माबाप बेटा बहू चल दिये छोड़ माबाप बेटा बहू चल दिये बन के खुश्वू महकती रही बेटिया मम्मी पापा के आसू के अंगार पर अम्मा दादा के आसू के अंगार पर बन के बदली बरसती रही बेटिया और इतनी तरक्की कर ली है लेकिन कहीं न कहीं मैं ये देखती हूँ कि आज भी बेटिया सुरक्षित नहीं है तब मैंने उस समय ये शेर कहा था वो कहीं आज भी कहीं न कहीं चरितार्थ होता है पढ़ती हूं कहती हूं कि इस जमाने ने शर्मों हया बेच दी राह चलते सहमती रही बेटियां मेरे घर में चहकती रही और इस गजल का एक बहुत नाजुक सा शेर मुझसे छूट रहा था मुझे याद आ गया वो मैं सुनाती हूं बेटे अपनी खौईश जल्दी से कह देते हैं लेकिन बेटियां अपने माबाफ ते अपनी खौईश कह नहीं पाती है बहुत नाजुक सी बात है पढ़ती हूं सुने की अब की तनख्वां पे ये चीज लाना हमें अब की तनख्वां पे ये चीज लाना हमें कहते कहते जिजकती रही बेटियां ये शेर तो अच्छा था थोड़ी तालियां मिलनी चाहिए थी इस पर बहुत आभार बहुत धन्यवाद आईए इसी क्रम्मे में एक गजल के कुछ शेर और सुनाना चाहती है दोती है इसके बाद अपना स्थान लोगी सुने और के हवाले से ही बात करते हूं मुश्किलों से हमें जूझना आगया मुश्किलों से हमें जूझना आगया मुश्किलों से हमें जूझना गया हारते हारते जीतना गया हारते हारते जी आप लोग बहुत ठक गयें अब लगता आदे तो लोग सोई गयें सामने हारते हारते जीतना गया आप शेर पढ़ती हूं औरत के हवाले से एक नाजुक लता लोग समझें तो क्या मुझको शाखों के दिल थामना आ गया मुझको शाखों के दिल थामना आ गया और ये शेर भी देखें कि आंधियों से लड़े तो हुआ ये असर आंधियों से लड़े तो हुआ ये असर आंधियों से लड़े तो हुआ ये असर हम को तूफा कर रुख मोड़ना आ गया हारते हारते जीतना आ गया और एक दर्शन का शेर पढ़ती हूँ सुने की पार होने को जी चाहता ही नहीं शुक्र है के हमें डूबना गया हाहा हारते हाँ भॉस स्रिष्ट काविपाइट ना किया एक बार जोड़। तालिया बजाकर आप इधी का अविनन्न करें और मैं आप अब मैं इस मंच को आगे बढ़ाने के लिए भाई पंकज पंडत को आमंत्रत करना चाहता हूं क्योंकि मुझे भी निकलना है मेरी भी मजबूरी है मेरी भी मेरी भी मेरी निकलना चाहता हूं क्योंकि मुझे भी निकलना चाहता हूं महराजी का आदेश था मैं संच्छत काव्वेपाट के लिए भाई सूरज मडी तरपाथी से अन्रोद करना चाहता हूं कि वह आए कि आए कि अ कि अ कि अ कि आई ये कि अ कि तू पर दे यार कि भारत माता की भारत माता की अब आपके सामने माइक पर हैं आज के मन संचालक राणा मुनी प्रताब जोरदार तालियों से स्वागत करें आज के मन संचालक के आज के संचालक के हाथ में तमाम तरह की विडंबनाएं होती हैं वह फसा हुआ होता है लेकिन फिर भी जहां से मेरे भाईयों ने बात खतम की मैं भी वहीं से प्रारम करना चाहता हूं परम पुझ गुरदेव की उपस्तिति है राजुदाज जी महाराज की उपस्तिति है आपको प्रणाम करते हुए यह देश कि इस देश में महाराजी तमाम बिडंबनाएं हैं गौरव भाईया ने बहुत अच्छी बातें की थी हैं कि तमाम लोग ऐसे हैं जो लोग कह रहे थे मस्जिद की जगे मंदर बना दिया गया अब दिक्कत यह नहीं है दिक्कत यह एक और बात कह रहे थे वो कि हम अपनी ओलादों को बताएंगे कि मस्जिद की जगे मंदर बनाया गया है मैंने का तुम एक बात और कहना अपनी ओलादों को इस बात को अबस्त बताना अपनी बनाया गया है और फिर भी हम कुछ उखाड नहीं पाए थे अच्छा है भाई वाई सनाता धर्म को एक वर आगे से तुछ तक बड़ी आशिरवाद की तालिया मंच तक पहुंचे ऐसे लंबा एवान मत हो उदर लंबा एवान हो गए कुछ माईला है ने आप सो कर कविता सुन हा मुली बहुचे सनातन धर्म को डेंगु मलेरिया बताया गया हम है सनातनी निभाते है सदेव धर्म वेद उप निशद पढ़ाना जानते हैं हम हम को जो अपना समझता है मानता है चंद्रगुप्त साह उसे बढ़ाना जानते हैं हम कौन पक्ष में हमारे कौन है बिपक्ष दोनों और द्रश्टी अपनी गढ़ाना जानते हैं हम और तिन दिन तक कोई बात मानता नहीं तो राम जैसा धनोष चढ़ाना जानते हैं राम जैसा धनो शलाना जानते हैं हम भारत माता को गालियां दी जाती हैं जैने उसे आवाजें उठने लगती हैं ऐसा भ्रहम मन में जरासा भी न पाले आप आपके कुकर्म देख आखें मीच लेंगे हम मुनी माता भारती के हम लाड़ ले सपूत रक्त दे के सूखी क्यारिय के लिए कोई भी हो उसकी जबान कीच लेंगे हम भारत के साविमान आनबान का प्रतीक रथ अपना कहीं भी रुकने न देंगे हम देखना चाहता हूं कितने हर्दियों में तरंगा धर्का करता है भारत के साभिमान आनमान का प्रतीक रथ अपना कहीं भी रुकने न देंगे हम किनी भी बिदेशी याक्रमन कारियों को अब मीर जाप रोक यहां लुकने न देंगे हम लखन सा अनुराग मिधिले स साभिरा त्याग महाभागियों का चुकने ना देंगे हम और चाहे कितना भी कोई कर ले प्रयास किन्तू अपना तिरंगा कभी जुकने ना देंगे हम अपना तिरंगा कभी जुकने ना देंगे हम ये लोग आते जाते रहेंगे आप निश्चिंत रहें इनसे जातियों में यदि हम अपने को बंट देंगे बड़ी बात है फिर इस देश को बचाने कौन आएगा लोग कहते हैं देश में धर्म की राजनीती हो रही है महराज जी धर्म की राजनीती हो रही है दिक्कत यह नहीं है कि धर्म की राजनीत हो रही है दिक्कत इस बात से है उन्हें कि जातवाद की लड़ाई को जो लड़ने का काम कर रहे थे उनकी दाल नहीं गल पा रही है सभी बार- जातियों में यदि हम अपने को बंठ देंगे फिर इस देश को जगाने कौन आएगा ज़िए की उजड जाएगी तो फिर बगीया को फिर से सजाने कौन आएगा और नेताओं को नेताओं के भगवान मानने लगेंगे लोग तो धर्म को वा धर्म से बचाने कौन आएगा धर्म को धर्म से बचाने कौन आएगा कौन इस देश को बचाने वाला है इस देश को जेयनियू वाले कनहियाओं की आवशक्ता नहीं है इस देश को आवशक्ता है उस सुदर्सन चक्रधारी कनहिया की यद इस देश को ब अब भूमी से निकाल दो काल याको नाथ नाजो चाहते हो क्रश्न जैसा तो यमना की और गेंद अपनी उच्छाल दो सीता का हरन कोई करे उससे प्रथम बेटियों के हाथ में कटार और ढाल दो और समय नहीं है समय नहीं है अब सांत रहने का अब माताओं से कहो हमें क्रश्न जैसा लाल दो हमारी बेहनों के 35-35 टुकड़े किये जाते हैं कुछ पंक्तियां सौपना चाहता हूं अपनी बेहनों को आस्वस्त कर देना चाहता हूं इस मंच के माध्यम से कि आने वाले समय में परष्थितियां बदलेंगी मैं अपनी बेहनों की प्रतिकिरिया चाहता एक दिन आएगा अवस्य ऐसा भारत में मारा जी आपके चरणों में सौपता हूं पंगतियां एक दिन आएगा अवस्य ऐसा भारत में बेटियां हमारी जहासी रानी बन जाएंगी एक दिन आएगा अवस्य ऐसा भारत में बेटिया हमारी जासी रानी बन जाएंगी तो और कुडों में बाट देंगी आफ़्ताब का शरीर माता रण चंड का भवानी बन जाएंगी अभिमानियों का मान चूर चूर करने को मान रखने को मरदानी बन जाएंगी गौप देंगी अपनी कटार फार देंगी बक्ष दुरगा बती से साभिमानी बन जाएंगे दुरगा बती से साभिमानी बन जाएंगे हम कभी हैं कभी किसी का भी जूटा गुडगान नहीं करते हम कभी हैं कभी किसी का भी जूटा गुडगान नहीं करते देश विरोधी लोगों का हम हरगिजमान नहीं करते हमने गुड़ गाया राना का लचमी जासी की रानी का दुरगा वत्का गुड़ गाते हम यस गायन बिंद भवानी का दसरत जैसे महिपालों का साधर अभिननन करते हैं जो धर्म परचारक हैं अपने उनका पदवनन करते ह इस्तुत करते चामुंडा की जैकारा खपरवाणी का हूँ जोंकि गॉठार जूटा प्रशार जूटा गुडगाल नहीं करते जो देश भक्त हैं क्योंकि यह पंक्तियां विशेश रूप से पढ़ना चाहता हूं यहां पर परम्पुजी महाराजश्री की विपस्तिती है हमारे राम भाई को भी पढ़ना है और तमाम वाणिपुत्र भी पढ़ चुके हैं हम बागेश्वर बाला जी के चरणों में सीश करते हैं मधा भारत माता के हम देश भक्ते हैं देश द्रोहियों का सममान नहीं करते हैं हम जूझ रहे हैं जिसमेकर उस्भै का कारण जयात रहीं है जहां से गौरव भाई ने खतम की थी बात गौरव भाई सुनना हम जूज रहें हैं जिस भाई से उस भाई का कारण ग्यात रहीं भाई भीद कर रहे हैं जो हमको उनकी कोई अकात रहीं स्वारत के लिए लोग तुक्ड़ों में हमें बाटने लगते हैं सच कह दो तो कालिया पनकर हमें काटने लगते हैं भारत में रहते हैं लेकिन भारत को गाली देते हैं जितनी ओलादें देते हैं कमबक्त सवाली देते हैं सम्मान चाहते हैं हमसे सम्मान भुलाकर नारी का हर बात बात में करते हैं अपमान समुत्र प्रारी का अपमान किया जिन्ने हर दम सिव संकर का अभिनासी का भबाला कहते हैं सिभ जी को दरस देख लो काशी का किस्यानी बिल्ली नौच नौच कर हर दम खंबा खाती है औरंग जेव को क्रूर बताने में नानी मर जाती है औरंग जेव को क्रूर बनाने में नानी मर जाती है और यह सच्चाई पढ़ना चाहता हूं इस मंच से अगर आप कभी होकर भी सच्चाई नहीं कह पाए तो आप कभी कहलाने के तो अधिकारी नहीं है निवेधन करना चाहता हूं औरंग जेव को क्रूर बताने में नानी मर जाती है अपनी मा हिंदी का त्यागन कर हम शायर बन मेटे हैं अपनी मा हिंदी का त्यागन कर हम शायर वनमेटे हैं हम मावानी के बेटे हैं हम देश जगाते रहते हैं कुछ लोग मगर फूवरताओं से मंच सजाते रहते हैं आतंक वादियों ने मंदर तोले तो खून नहीं खोला कसमीरी हिंदू तडप रहे कोई एक सब्द नहीं बोला सायद सायद ऐसी गत्विदियों पर चुप रहना भूल हमारी है औरंग जेवों से लड़ने की अब हम सब की तैयारी है जागो सोने का समय नहीं हम तुम्हें नहीं सोने देंगे स्री राम क्रश्न के भारत को कमजोर नहीं होने देंगे जय श्री राम जय जय श्री राम आपको मुनी का काविपाट कैसा लगा तो कोला हल करके बताईए रादे शाम रामायन में रादे शाम दिवारी दी कहते हैं और बस रात में योगी जगते हैं और सारी दुनिया सोती है या वो जाग जाते हैं जिन पर क्रपा स्री राम जी की होती है बहुत अधिक समय नश्टने करते हुए मैं अगले कभी को आवाज देना चाहता हूं हमारे बीच में बनारस से सूरज मडी तरपाटी जी भाई की गरिमा में उपस्तिती है आपकी बड़ी और आशिरवात की तालियां उन्हें मंच पर आमंत्रित करें एक बार जोरदार मे नमः पार्वती पते हारा हारा महादेव बहुत बहुत आभार मैं उत्तर प्रदेश के बनारस का रहने वाला हूँ खुशियों पर मौज की रवानी रहेगी जिंदगी में कोई न कोई कहानी रहेगी हम सब इस कवी सम्मिलन में चारचांद लगा देंगे अगर आपकी तालियों की महरबानी रहेगी किसी के, किसी ने कहा कि किसी के बात का महत्व होगा, किसी के काम का महत्व होगा, लेकिन बागेश्वर धाम में आ जाईए, तो आपके नाम का महत्व होगा तो आप सब एक गौर, गरिमा में आप सब महंतों की उपस्थिती है एक राजा का सम्मान उसके राज्य तक होता है लेकिन जब हमारे बीच में ऐसे महर्शियों ऐसे महंत हो तो वो जहां भी जाते हैं जिस भूमी पे अपना पग रखते हैं वो अपने आप में गौर्मान भी थो जाता है मैं चाहूंगा एक बार आपकी जोरदार तालियां हो जाएं हमारे रिश्य महर्शियों के लिए पिछले साल होली का तेवहार था तो तीन देश के लोग बैठे थे एक चीन के भाई साब थे, एक पाकिस्तान के भाई साब थे एक हिंदुस्तान के भाई साब थे तीनों लोग बैटके ठंड़ाई पी रहे थे तो चीन वाले भाई साहब ने गलास की ठंड़ाई को पिया गलास को हवा में उच्छाला और उस गलास पे गोली चला दी बोला जिस गलास में हम एक बार बैटके पी लेते हैं उसमें दोबारा नहीं पीते दूसरी बार याई पाकिस्तान वाले भाई साहब की उन्होंने भी गलास की ठंड़ाई को पिया गलास को हवा में उच्छाला और कुर्सी तोड़ दी बोला जिस कुर्सी पे हम एक बार बैटके पी लेते हैं उसमें दोबारा नहीं पीते आप लोग पाकेश्वर वाले लोग हैं ताली वाली बजाते रहें बहुत अच्छा आप सुन रहे हैं जब हनुमान जी लंका जा रहे थे तो वानर साथी ने पूछा कि आप लंका तो जा रहे हैं लेकिन क्या आप रावड का पराक्रम झेल पाएंगे तौनमान जी ने कहा कि नमे समा रावड पोट्यो अधमा रामस्यदासः अपार विक्रमा मैं इसलिए करोडो रावड मिलकर के भी मेरे पराकरम की बराबरी नहीं कर सकते इसलिए नहीं कि मैं बजरंग बली हूँ अपितु इसलिए कि मैं श्री राम का परम सेवक हूँ और श्री राम मेरे स्वामी है तो मैं चार बंक्तियां पढ़ता हूँ सुनिएगा कि गर्व सदा है इस धर्ती की पुन्यधरा पर जीने में सत्यसनातन की बहती गंगा का पानी पीने में और जैसे प्रभू श्री राम बसे हैं सीने में बजरंगी के वैसे ही हनुमान बसे हैं हर हिंदू के सीने में मैं एक गीत आप सब के बीच में पढ़ना चाहता हूँ सुनिएगा चोहान जी एक गीत सुनिएगा जी बजा स्वागत है आदे 90% लोग सो गए हैं जो 2-4 कवी बैठे हैं उनके उपर 10% लोगों को सुलाने की जिम्मेदारी है तो हम लोग अपना पुरा प्रयास करेंगे आप लोग भी पुरा प्रयास करिएगा सुनिए महराश्री ने अभी यग्य कराया देश के सैनिकों के लिए करवा चौत का पर्व था दो सहलियां थी महराज जी और एक सहली का पती शहीद हो गया करवा चौत वाले दिन तो उसने अपने भाव क्या बोल रही है सहली से मैं उस भाव को आपके सामने रखना चाता हूँ सुनिएगा कि सुनो सखी क्यों रोती हो एक सहली दूसरी सहली से क्या कह रही है करवा चौत का पर्व है दूसरी सहली का पती शहीद हो गया है क्या कह रही है सुनेगा कि सुनो सखी क्यों रोती हो आखिर क्या तुमने खोया है मराश्री कि सुनो सखी क्यों रोती हो आखिर क्या तुमने खोया है क्यों देख तुम्हें ये लगता है बर्खा बिन सावन रोया है कि हर पर्व पे तु खुश रहती थी दिखती फूलों की क्यारी थी हर होली तीज दिवाली को लगती तू कितनी प्यारी थी ऐ सखिया हपर्व है करवा का ना मात लगाई बिंदिया है क्यों केश वस्त्र सब उल्जे है ना पाउं में पायल बिछिया है क्यों सुर्ख नहीं है भोठों पर क्यों नयन लगाना अंजन है गहने गजरे सब बिखरे हैं क्यों तूटा चूड़ी कंगन है क्यों मांग से तुमने मेरी सकी सिंदूर ये अपना धोया है क्यों देख तुम्हें ये लगता है बरखा बिन सावन रोया है जो देख तुम्हें ये लगता है बरखा बिन सावन रोया है कि सक्षी फोन करो तुम प्रियतम को पूछो ना क्या क्या लाएंगे कि सखी फोन करो तुम प्रियतम को पूछो ना क्या क्या लाएंगे हर बार ना कहकर आते हैं क्या आज भी ना वो आएंगे कि सखी पूछ रही है चंदा से क्या तुमने विश्य गोला है कुछ तो बोलो ओ मेरी सखी क्या प्रियतम ने कुछ बोला है कि बेदी पे बनी ना रंगोली ना कलश भी रंग भी रंगा है और अगली पंती पे आप सब कर समरतन मैं चाहूंगा कि बेदी पे बनी ना रंगोली ना कलश भी रंग भी रंगा है ये कैसे खून के धपे हैं ये ओड़ा कौन तिरंगा है कि क्यों क्यों मांग से तुमने मेरी सकी सिंदूर ये अपना धोया है क्यों देख तुम्हें ये लगता है बर्खा बिन सावन रोया है कि मत रो सकी मैं समझ गई बस खुद से थोड़ी गिला मुझे जो प्रश्न थे मेरे प्रासंगिक उनका सब उत्तर मिला मुझे कि अभिमान करो सकी खुद पर तुम ऐसा वर तुमने पाया है कि जो धैर्य धरे हर संकट में वो हिम्मत वाले होते हैं कि अभिमान करो सकी खुद पर तुम ऐसा वर तुमने पाया है जो मात्री भूम की रक्षाहित निजशीश चड़ा कर आया है कि है धन्य सकी तेरा सुहाद जिसने हर नयन भिगोया है क्यों देख तुम्हें ये लगता है बरखा बिन सावन रोया है क्यों देख तुम्हें ये लगता है बरखा बिन सावन रोया है बहुत बहुत आभार बहुत धन्य बादा है ये देश जिन बलिदानियों के सरवोच बलिदान के ऊपर खड़ा है उनके लिए भाई सूरज मडी ने आपको गीत सुनाया क्या और दुबारा बलाओं क्या है है हाँ मैं आऊंगा अभी आऊंगा तुमारी मांग भरी जाएगी एक बार आशिरवाद की तालिया सूरज मडी तक पहुंचाएं थोड़ी सी जिम्मेदारियां है मैं भी आप तक की यात्रा पूरी करूंगा आदर्णी अर्जुन शु गीतकार और एक हमारी ओज की पीड़ी के मार्ग दर्सक कभी हमारे भीच में हैं हम उन तक की यात्रा पूर करेंगे उससे पहले मैं अपने आपको स्वयमामंत्रित करूं उससे पूर्व मध्यरात्री जो चौथे पन को प्राप्त हो चुकी है उसमें जवानी फूखने के लिए मैं एक ऐसे घीतकार को आवाज देना चाहता हूं जो साहित्य की धर्ती उत्तर प्रदेस उन्नाव की धर्ती से यहां तक की यात्रा तै करता है कविता अधर्णी श्रिशुपाल सिंग श्रिचु जी ने कहा प्रतम पंक्ति से लेकर अंतिम पंक्ति को आप सभी का ध् जिसके चार उचरण सरवदा कल्पनावन में विचरण करते हैं यह तो चंदों से पूरी वंदन मुक्ता है लेकिन चंदों में उसके रूप निखरते हैं ओ विद्याले के पाठों के रट्टू तो तो गूदा निकाल कर रखो पहले भेजेका तब सायद जान सको कि चंद क के प्याले में कभी लाया कितना अर्क निचोड करेजेगा मैं भाई स्वयम स्रिवास्तव को आवाज इसलिए भी देना चाहता हूं कि वह कविता के भाव पक्ष को जिस सर्वोचिता पर जीते हैं उससे कई हद तक कविता के व्याकरों और चंदों का भी ध्यान रखते हैं आपकी बड़ी आशिरवात की तालियां आज इस पूरे मंच के जमानत पर और भाई स्वयम स्रीवास्तव आपके बीच में बड़ी तालियां उठाई है बड़ी का मतलब बड़ा होता है मैं हिटावा से आता हूं हमाई यह चोटी-मोटी-चोरियां नहीं होती डांके ही ड उसमें दावत जो शांदार होती है, उसमें पुवे पकवान बनते हैं, और उसके बाद में जो बूरी काकी के हिस्से में खुर्चन आती है, लेकिन मैं जानता हूँ कि बड़ी जगे की खुर्चन भी बड़ा प्रसाद होती है, और अधरी राजुदास जी उपस्तित है, जह लोग सो गये हैं, उनकी नीन में अब खलल नहीं होगा, क्योंकि गौरो चाहन भाई पढ़ चुके हैं, और मैं उम्मीद करूँगा कि राम भाई भी कुछ ऐसा नहीं करेंगे, कि विचारों के नीन तूटे, इन दिनों देश में एक बहुत शांदार महौल है, हमने पांच बुद्धिजीवी लोग जो तमाम वर्षों से बात पूछते रहें कि आप मंदिर कब बनाएंगे, तारिक नहीं बताएंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, और वो एकदम से राम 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 करने लगे हैं, लेकिन बात ये है, कभी का पूछने का धर्म ये है, कि आप बेटे स कुछ पंक्तियां पढ़ना चाहता हूँ, आपका ध्यान चाहता हूँ, यहीं था अंधेरा, यहीं अब दिवाली, रहा कितने वर्षों, ये मन खाली खाली, रहा कितने वर्षों, ये मन खाली खाली, ये रंगी निया रोशनी, ये मिनारे, ये फूलों की लड़ियां किनारे, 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 कई रंग देखे है एक जिंदगी के आयो ध्या की आँखों में आशु हुशी के आयो ध्या की आखों में आशु हुशी के एयोध्या की आंखों में आँसु खुशी के एक बात और कहता हूं हम राम मंदिर जाते हैं दर्शन करते हैं कृत कृत्ट होते हैं भगवान राम का सुमिरन करते हैं लेकिन उन लोगों की पृति कृतक ग्यापित नहीं करते हैं जिनने राम मंदिर 500 साल का अंधुलन जिया है हें पूरी हिंमत कि साथ इसमंझ पर कभी आम तोर पर किसी राजशनेतिक पार्टी के साथ खड़े होने की हिंमत नहीं करते हैं तोलब माराट जी जब तक आए तभी हिनिमें और जाएगी अपने आप जगमगा आएगा महाराजी के यह तो हम कई बार देख चुके हम लोग तो निमित मात्र है यह सही है वह पूरा खेला तो इधर ही है मैं बारवी में पड़ता था महाराजी इंटर में तो बायलोजी थी मेरे पास उसमें हमने मदमक्य का जीवन चक्र पड़ा तो चते में रानी मक्खी होती बागी मक्यां उसी के इर्दिगर्द गूंती रहती है तो हम तो वैसे हैं सब्सक्राइब को अर्ण निकल नहीं वाला थीक है अच्छी बात है महाराजी यहां तक की यात्रा करेंगे तब तक मैं आपके बीच में बना रहूंगा महाराजी मंच आपके पहुंचेंगे वैसे ही मैं स्रीवास्तों युको पुना आवास दे दूंगा और यह मंच एक बार पुना सूर्योदे की तरफ चल पड़ेगा एक बार पुना सूर्ज निकलेगा रात में सूर्ज निकलता है यहां आकर देगा चलिए आप लोगे बार जैकारे में संब्लेत होएं जै श्री राम जै जै श्री राम साधू जी साधू जै जै श्री राम जै जै श्री राम महाराज जी महारे वीच में पुना है यह जी महाराज जी विराज माने मैं स्वयम स्रीवास्तव भाई को पुना आवाज देना चाहता हूं आप लोग भी यह था इस्थान बैठे हाँ यह दृप पुण्य यूई चमकता रहेगा यूई दमकता रहेगा कि मैं भाई स्वयम स्रीवास्तव को पुना आवाज दू मंचवर जी स्वयम भाई स्वयम और अद्वुत रसनाकार महाराज जी अब सुनेंगे आपको आनन्द आजाए जी स्वयम भाई मैं जब पहली बार पहली बार जब आदरणी पटेरिया रादा के इस प्रोग्राम के लिए फोन आया था तो हम सबका सबसे बड़ा आकर्शन यह था कि आपके समक्ष हम सब अपनी कविता की कौपी जचवा सकेंगे और जब आप थोड़ी देर के लिए विराम लेकर वहां चलेगे तो हम सबका थोड़ा समन टूड़िया था क्योंकि हम सबका सबसे बड़ा आज का दरशन सबसे बड़ा लालच यह था कि हम आपके कदमों में बेट कर कविता पड़ सकें और मैं एक बात कहता हूं और हम सब भगवान राम जी की बात करते हैं उन्होंने मनिश्यों नहीं में जन्म लिया और बाद में भात में हम मानते हैं कि वे इशवर थे लेकिन हम यह मनुशर इशवर की य जो बीज कपुल होता है, वो आप खत्म करते हैं, हलांकि बात उतने तरह नहीं पहुश्च पा रही है, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूं। मैं चार पंक्तियों से अपनी बात शुरू करता हूं। मैं एक बात कह रहा था जब राम मुझे पढ़ा रहे थे, मैं बात कह रहा थे, कि हम मंदिर की बात करते हैं, राम जी की बात करते हैं। लेकिन उतने हम्मत के साथ उन लोगों के प्रती कर्टग डिन होते हैं जिन्होंने καन पूरे आंदोलन के अपने साथ जिया। मैं पूरी हम्मत के साथ ताम तोर पर कभी यह एंठनी करता है। लेकिन में भारती जंता पार्टी को राश्ची स्वेम सेवक संग को और आधरणी प्रधान सिर्ग नरेंद मोदी जी को बहुत शुब कामने देता हूं कि उन्होंने वर्षों तक इस लंबे आंदोलन को चिया है और इसलिए भी बात कहता हूं कि इससे पहले भी सरकारे थी प लाखों साल जिंदगी के विर्थ रह जाते हैं कुछ जल जैसे लोग चाहते की बुझे आग कुछ भड़काने है तु आयू बन जाते हैं कुछ जल जैसे लोग चाहते की बुझे आग कुछ भड़काने है तु आयू बन जाते हैं पाप हो तो रावड से ग्यानी को भी मरत्यू मिले पुन्य से विभीशन चिरायू बन जाते हैं पाप हो तो रावड से ग्यानी को भी मरत्यू मिले पुन्य से विभीशन चिरायू बन जाते हैं हो अधर्म तो हिरन भी काल बने सीता माका धर्म हो तो गिद भी जटायू बन जाते हैं चार पंक्तिया और मेरे आराद भगवान श्री कृस्तुन को समद्धे इसना षपर नहीं करता हूं सागत है कि जिनको कभी भी सवर्ण खुद तोल ना सका हो चोटी-छोटी-पाती तुल सी कि तौल ले गई जिनको कभी भी सुर्ण खुद तोल ना सका हो छोटी छोटी पाती तुलसी की तोल ले गई बांधा माय शोदा ने सोयम जिने डोरियों से गोपी काएं चुप चाप क्रश्न खोल ले गई बांधा माय शोदा ने सोयम जिने डोरियों से गोपी काएं चुप चाप क्रश्न खोल ले गई एक और गोपीओं मेरा निराधरानी भी थी छलिया का मनवाहर दे तटोल ले गई एक और गोपियों में रानी राधरानी भी थी छलिया का मनवाह देट टोल ले गई और जब कृष्ण चलने लगे थे मथुरा को जूठी बासुरी को आशुओं के मोल ले गई और जब कृष्ण चलने लगे थे मथुरा को जूठी बासुरी को आशुओं के मोल ले गई चार पंक्तियां और पढ़ता हूं सुनिएगा आधरणी महराजी आपको समर्पित करता हूं चार पंक्तियां सुनिएगा यहां पर बहुत सारे खुदा लोग होंगे जिन्नों ने अपनी पहचान अपने दंपे बनाई है और मैं आपको इसलिए भी पसंद करता हूं क्योंकि आप यूआ वर्क का प्रतिनेजित तो करते हैं हादरणी महराज जी चार पंक्तियां समर्पित करता हूं पर सुनिएगा पत्थर की चमक है ननगीने की चमक है सुनिएगा चेहर पे सीना तान के जीने की चमक है पत्थर की चमक है ननगीने की चमक है चेहरे पे सीना तान के जीने की चमक है पुर्खों से विरासत में हमें कुछ न मिला था पुर्खों से विरासत में हमें बस दुआ मिली जो दिख रही है खून पसीने की चमक है जो दिख रही है खून पसीने की चमक है चार और पंक्तियां पढ़ता हूँ जिस रास्ते पे चल रहे उस पर है छल पड़े हम जीवन में कोई नया काम शुरू करते हैं थोड़े मुश्किले आती हैं परेशानिया आती हैं लेकिन हमारी मान सिक्ता होनी क्या चाहिए सुनिएगा जिस रास्ते पे चल रहे उस पर है छल पड़े कुछ देर के लिए मेरे मां थे पे बल पड़े हम सोचने लगे की यार लोट चले क्या फिर सोचा यार छोड़ो चल पड़े तो चल पड़े बहुत आभार राजणी महराजी लेकिन हमें चलना क्यों पड़ता है हम जहांसी महोवा बंडेलखंड मौरानीपूर बर्वा सागर के लड़कों को दिली मुंबई जाना क्यूं पड़ता है हम अपने बंडेलखंड महोवा में क्यूंध है रह सकते चृखारी में tiefारी पोड़ता घर मुश्यकिल्थी सम्हलना ही पड़ा घर के वासुते हम 15-16 साल के होते हमाने बहुत सपने होते के मैसा करेंगे वैसा करेंगे डॉक्टर बनेंगे इजिने बनेंगे लेकिन 22-23 तक आते हमें अपनी मा की आंग का ऑप्रेशन दिखने लगता है हमें अपने पिता के जुकते वे कंदे दिखने लगते चार पंक्तियां पढ़ता हूं कि हमें घर छोड़ना क्यों पढ़ता है मुश्यकिल्थी सम्हलना ही पड़ा घर के वास्ते फिर घर से निकलना ही पड़ा घर के वास्ते मजबूरियों का नाम हमने शोक रख दिया हर शोक बदल ना ही पड़ा घर के वास्त हर शौक बदल ना ही पड़ा घर के बास लेकिन हमें इस बास से निराश उने की ज़रूरत नहीं कि हमसे अपना घर छूटता है घर में बसरास तक किसी की नहीं हुई लड़कियों से व्याओ लड़कों से परिवार की जिम्मेदारी उनका उनसे घर छीन लेती है है चार पंक्तिया और पढ़ता हूं सुनिएगा है कि पगवान राम से भी उनका घर छूट गया और था उतक है कनि उसका व्रंदा वर निचुड़ गा था चार पंक्तिया पढ़ता हूं इस कल्बोर की चिंता में रात नींद ना आनी रावड नहीं है मार ना रोटी है कमानी पतुके सच है हम राम तो नहीं मगर ये बात भी शच है हर यादमी की होती है इक्राम कहानी हर यादमी की होती है ला अच्छा है मैं माराज आपको बहुत कारणों से पसंद करता हूं उसमें एक कारण और जिसके मैं आपको पसंद करता हूँ आप बुंदेलखंड की मिट्टी लेकर अभी लंदन गये थे और यहां पर भाई यह बैठा था जिसने सबसे पहले शुरुआत की थी पंकज ने पंकज भी बुंदेलखंडी में खूब बात करता है और आधरणी महराजी बुंदेलखंडी में महराजी ने कभी बोला नहीं लेकिन इससे मैसेज यह जाता है कि हम अपनी बुलियों के प्रति जो लालित है आप बुंदेली बोलते हैं हम बगेली बोलते हैं मैं अवदी शेतर से आता हूँ कुछ लोग भोशपूरी के हैं इन दिनों जो एक अभिजात तिवर्ग आ गया हैं इंग्लिस हमारी मौसी है एक बात कहता हूं कि बच्चे को तब तक मौसी के हवाले नहीं करते जब तक उसकी मान नहीं मर जाए तो मैं बस इतना कहता हूं कि आपकी बोलियां आपको प्री हैं तो अपने बच्चों को उसी बोली में बड़ा करिए उसमें संसकार चिखा और पढ़ता हूं सुनियेगा मज़ा तो तब है कि जब आप अपने गाहों में मेला लगाएं और मुंबई से चलके बीप्राग तक आएं यहां पर मज़ा तो तब है और एक बात कह दूं आज मंच पर आनंद बहुत आया यहां पर भी प्राग बैटे थे और भाई राम भदावर बैठे थे और मैं दोनों को देखके यह सीख रहा था कि प्रकृति का जो संतुलन का सद्धान तो होता है अब बाई इतालियां बजाओ बंती है बड़ी बड़ी इतालिया तो आज चुकिए मंच पूरा पूरा आया था लेकिन मेरे हिस्से में बचे भुचे लोग और मादाद जी का अशिरवाद मैं चार पंक्तिया और पढ़ता हूं पूरे मन से आपको इन्टर्वीव देखा इंडिया टुडे ग्रुप को आपने इंटर्वीव दिया वो तमाम तर्क से आपको परास्त करने की कोशिश कर रहे थे लेकिन जहां पर सच की ताकत हो हिम्मत की ताकत हो वहां पर सत्य पराजित नहीं होता चार पंक्तिया पढ़ता हूं मायूस हो के दौर से लाचार जाएगा इस जूट का हरवार ही बेकार जाएगा मायूस हो के दौर से लाचार जाएगा इस जूट का हरवार ही बेकार जाएगा ये ठीक है कि थोड़ी देर लग रही है पर कैसे लगा ये तुम को के सचहार जाएगा कैसे लगा ये तुम को के सचहार जाएगा चार और पंग्तियां पढ़ता हूं सुनिएगा मुझे को न रोकिये न ये नजराने दीजिये इन दोना आप देश में खूब लोग प्री हैं तमाम राज़नेतिक पार्टियां चाहती होंगी कि आप उनके साथ खड़े हो जाएगा लेकिन आपको जो सफर है उसको अपने ढंग से कहने की कुशिश करता हूं आपके तरफ से सुनिएगा मुझे को न रोकिये न ये नजराने दीजिये मेरा सफर अलग है मुझे जाने दीजिये मुझे को न रोकिये न ये नजराने दीजिये मेरा सफर अलग है मुझे जाने दीजिये जादा से जादा हो गए की हार जाएंगे किसमत तो हमें अपनी आजमाने दीजिये किसमत तो हमें अपनी आजमाने दीजिये चार और पंक्तियां पढ़ता हूँ जो हम अपनी किसमत पदाव लगाते हैं और किसी की पक्ष में खड़े नहीं होते तो उन लोगों को हमारी हिम्मत रास नहीं आती चार पंक्तियां और पढ़ता हूँ डरना नहीं किसी के भी पैरों की नाप से महराज जी की तरफ से आप सबको संदेश तौपता हूं सुनिएगा डरना नहीं किसी के भी पैरों की नाप से आखिर में पुन्य जीत ही जाएगा पाप से जब सत्त के पक्ष में कोई राजुदाज जी खड़े होते हैं तब भीतर से ऐसे हिम्मत वाले बयान आते हैं जोसे आज आपने बिया दरना नहीं किसी के भी पैरों की नाप से आखिर में पुन्ने जीत ही जाएगा पाप से गीता में कृष्ण ने कहा अरजुन से बस यही पहली लड़ाई जीतनी है अपने आप से पहली लड़ाई जीतनी है अपने आप चार और पंक्तियाँ उसके बाद एक गीत उसके बाद अपना अस्तान लेता हूं सुनेगा पहली लड़ाई जीतनी है अपने आप उसे चार और पंक्तियाँ सुनेजिए जब डर पता चला तभी ताकत पता चली सीने में आग सीने की हिम्मत पता चली जब डर पता चला तभी ताकत पता चली सीने में आग सीने की हिम्मत पता चली शर्तों पे तेरी भिकन से इंकार कर दिया शर्तों पे हमने भिकन से इंकार कर दिया तब जाके अपने आपकी कीमत पता चैली तब जाके अपने एक घीत महराजेय आपको शृवता हूँ आपके शी चरणों में रखता हूँ उसके बाद अपना स्थान लेता हूँ आप युवा हैं आपसे युवा बहुत सारी प्रेणा लेते हैं और जीवन को इतने सात्विक्ता के साथ इतने मीनिंग्फुल के साथ जिसे जिया जा सकता है आप समाज में प्रेणा का काम करते हैं मैं एक छोटा सी गीत आपकी बीच में रखता हूं युवाओं इन दिनों गीतकारों में चलता है कि हम प्रेम के कवी हैं तमाम कवी कवी हैं लेकिन मुझे लगा कि युवाओं की समस्याओं पर बात करनी चाहिए जो उनके बीच की जो अपनी समस्या हैं हम लोग दादा गीत पढ़ते हैं मन भाई गीत पढ़ते हैं इन दिनों आज मन पर जो लोग उपस्तित हैं वो अलग-अलग धारा के ऐसे कवी हैं जिन्होंने अपनी अपनी विदा में अच्छा काम किया है लेकिन मैं गीत पढ़ने की कोशिश करता हूं सुनिए एक महल की चोखटों ने एक मह गीत की भूमिका सिर्फ इतनी है कि दियाब के हिस्से कभी पराजय आई हो आप कभी फेल हुए हो आपको किसी ने मान समान आहत किया हो और आप उस वक्त कुछ उसको जवाब नहीं दे पाए हो लेकिन आपने अपसे वायदा किया हो कि यहीं पर आएंग और वीजे श्री का अपने माथे पर लगाएंगे तो यह गीत की भूमिका है गीत सुनेगा हमको अपमानित किया था एक भरे दर्बार ने प्यार को ठुकरा दिया था निर्दई बाजार ने एक महल की चोक्टों ने कभी हारे हों, कभी फेल हो गए हों, कभी व्यापार में घाटा आ गया हो, कभी प्रेम में सफल हो गए हो, आप कुछ कर नहीं पाए हों, लेकिन अपने आप से वायदा किया हो, कि यहीं लोटेंगा और विजेश्री का ठीका अपने माथे पर लगाएंगे, तो गीत सुनिये एक महल की चोकटों ने, एक महल के द्वार ने, हमको अपमानित किया था, एक भरे दर्बार ने, प्यार को ठुकरा दिया था, निर्दई बाजार ने, एक महल की चोकटों ने जीत का बन्द सुनिये दादा आपको सवता हूं, हम नहीं चानक के लेकिन हाँ शिखा तब खोल ली थी, चानक के का अपमान किया ता मगत के दर्बार ने, चानक के ने शिखा खोल के प्रतिग्या ली, किसी चरवाहे के लड़के को पकड़ के लाओंगा और राजा बना द खुद को भी तरसे टटोला और ताकत तोल ली थी, हम नहीं चानके लेकिन हाँ शिखा तब खोल ली थी, खुद को भी तरसे तटोला और ताकत तोली थी लोग जो है ठोकरों से यही दर्वाजा बनेंगे अर अगली पंक्तिया आपके मन पे ठक से लग जाये तो बच्चे कुछे लोग हो आपकी जोड़ार उजा चाहता हूँ लोग जो दीवार से है यही दर्वाजा बनेंगे हम इसी दर्वार में लाओ टेंगे हम राजा बनेंगे लोग जो दीवार से है यही दर्वाजा बनेंगे हम इसी दर्वार में लाओ टेंगे हम राजा बनेंगे हम को तो केवल बनाया आप सब के प्यार ने हम को अपमानित किया था एक भरे दर्वार ने एक महल की चौकटोन गीत का अंतिम बंद पढ़ता हूँ अराजी विशेश बंद है अंतिम चार पंग्ते आपको सौपता हूँ ये गीत पढ़कर मुझे आपकी याद आती है इसका दूसरा बंद सुनिएगा हमें अपने भीतर परिवर्तन क्या करने पढ़ते है ये सफलता से सफलता तकी आत्रा करनी कैसे पढ़ती है एक बात और जोड़ता हूँ उसी करम में कि जो हिंदुत दबा कुशला था आहत था उसको आपने हुंकार में कैसे परिवर्तित किया आहत जक्ता आधा इस बात को फैसे जोड़ता हूँ जो हिंदुत आहत था दबा कुशला था जो अपनी बात कहनी पर रहा था आप लोगों के माध्यम से कितना मुखर हुआ हुआ सके बीचे परिवर्तम क्या हुए चार पंक्तिया सुनेगा अंसुनी आवाज का बदला जरा अंदाज हमने और जो गांधी जी कहते थे कि एक गाल पर चाटा खलो दूसरा आगे कर दो महराज जी कहते कि नहीं जो एक गाल पर ताक्चा मारो इसकी ठटरी वांद दो अंसुनी आवाज का बदला जरा अंदाज हमने अपने भीतर के कबूतर को बनाया बाज हमने अंसुनी आवाज का बदला जरा अंदाज हम अपने भीतर के कबूतर को बनाया बाज हमने परंतिम दो पंक्तिया सरपाप फिले सुनेगा अंसुनी आवाज का बदला जरा अंदाज हमने अपने भीतर के कबूतर को बनाया बाज हमने ताज क्या है कृष्ण के सिर पंक ही स्वीकार होगा सुधर्मा सवा में जब कौरों के पीछ में लड़ाई लड़ने जा रहे थे सारे राजा इकटे थे तो सिर्फ कृष्ण ऐसे थे जिनके मस्तक पर कोई किरीट नहीं था आपके बीज में जो व्यक्ति है वो कोई सांसद नहीं है कोई मंत्री नहीं है लेकिन एक बात कहता हूँ कि इनकी आवाज पे धाम में लाखों लोग दस्दियों दिन से इखटते हैं और यह प्रतिवर्ष की बात चल ली है ताज क्या है कृष्ण के सिर्फ पंक ही स्विकार होगा जिस जगे हम बैठ जाएंगे वही दर्बार होगा क्या बात है नेता नेता के घर में पैदा नहीं होता नेता सड़क पे बैठ जाता और पांच लाग लोग उसके पीछे जोट जाते हैं वह नेता होता है नेता उनको नत्मानिये जो राजनेतिक पार्टियों में काम करते हैं नेता उसको मानिये जो लाखों करोनों लोगों की आवाज बनता है ताज क्या है कृष्न केसर, हमने ऐसे भी लोग देखे हैं जिन्नोंने तिन तिन प्रदान मंतिरों की घर जर्म लिया और देड़ सो साल की पार्टी किनारे लगा दी। और ऐसे वेक्ट को भी देखा है जो चायवाले की घर में जिसने जर्म लिया और पुरे देश दुनिया में उसका नाम दिया। ताज क्या है कृष्ण के सिर पंक ही स्विकार होगा जिस जगे हम बैठ जाएं ये वही दर्बार होगा जीतना हम को सिखाया मिल रही हर हार ने हम को अकमानित किया था एक भरे दर्बार ने प्यार को ठुकरा दिया था नदई बाजार ने इस गीत को इस कविता करम को पढ़ते वे यदे मेरी कहीं आवाज हकलाट से बर गई हो ज़िए मेरा कहीं स्वर अवरुद्ध हो गया तो मुझे शमा करिएगा क्योंकि भक्तों की बीच मझे भगवान प्रकट हो जाते हैं तो इसका अईसा भाव खुना सभाविक है मैं बहुत शमा प्रात्ति के साथ आपको प्रणाम करता है और अस्ताने आपकी ताड़ियां थोड़ी सी और बड़ी होगी तो इस उर्जावान गीत और उर्जावान मुक्तकों के साथ थोड़ा न्याय हो पाएगा नेता वह है जिसके ऊपर जनता का अधिकार नहें जिसकी खातिर जनता बन जाने तक को तयार रहे हमारी कावी संकला में यह कहा जाता है कि हम कुछ न कि स्वाइम भाई का है कि स्वागत कारिक्रम चल लाए है कि फोटो रखिचनी पड़ती है फोटो जरूर खिचनी पड़ती है और जिनकी नहीं हो उन्हें खिचनी पड़ती है कि ग्वालियर से हमारे बीच में एक ऐसे भी वक्त है ग्वालियर से पैदल चलके और वह यहां तक आए हैं कि पैरों की स्थिती देखिए जरा मैं वस इस जब महराशी ने मुझसे कहा कि यह ग्वालियर से चलके आए हैं अभी वर्तमान में मेरे मन में वस एक ही बात है कि इस पूरे विश् जय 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 श्री राम अभी जय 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 श्ययरा आउंड जय एब तरह चलना है असान नहीं होता है जय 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 श्यारांड चलिए पला रहो यहीं से बोला लूंगा यहीं से बोला लूँगा खुद कोई बोला रहो हूँ हमारे बीच में दो विशेष कभी है अदर्णी अर्जुन से चोधियादा और अदर्णी बल्लाम शीवास्तफ जी उन से पूर्व मैं आज एक चमतकार यहां यह भी करूंगा महाराजी तो करते ही चमतकार एक चमतकार में भी आज करूंगा वह यह कि आज मैं आपको विश्व की सबसे छोटी कविता सुनाओंगा तृच इस tomar ढden प्रारम कर रहाँ अपने अग्वानी में पढ़ रहा हूं खुद को बुलाना चाहता हूं मेरा नाम राम भदावर को देष के बहुत अच्छे रचनाकार को में मंच पर वुलाऊं उनके स्वागत में चार पंक्ते आप के बाद में इसके बाद ले लूँगा बंद कमरे में प्रकास रदा कहां बैठें पटेरियन दादा आप सुन लो अब मुझ जा था आप बंद कमरे में जिसे लिखते रहे दस साल तक बंद कमरे में जिसे लिखते रहे दस साल तक और प्रतिछा रत रहे पढ़ने की आ जाए घड़ी कम पढ़ा कम में पढ़ा लेकिन पढ़ा सर्तान कर हमने किसी से फोन लगवा कर नहीं कभिता पढ़ी बहुत अच्छे वैस्वें कि बंद कमरे में जिसे पढ़ते रहे दस साल तक और प्रतिछा रत रहे कि पढ़ने की आजाए घड़ी कम पढ़ा कम में पढ़ा लेकिन पढ़ा सर्तान कर हमने किसी को फोन लगवा कर नहीं कभिता पढ़ी बहुत अच्छे वा वा बाई स्वें स्रिवास्तर जी ने पढ़ा बाई स्वें स्वें स्वास्तर जी ने पढ़ा सब कुछ बहुत अच्छा लेकिन एक बात भाई ने कई मैं बस वहीं से प्रारंब होना चाहता हूं और आप सबका ध्यान मंगता हूं सुए महीं मेरे मन के गीतकारे में उनको लगाता और सुनते रहना भी चाहता हूं उन्होंने कहा कि पुर्खों से विरासत में हमें कुछ नहीं मिला मारा स्री कहा गया कि पुर्खों से विरासत में हमें कुछ नहीं मिला जो कुछ मिला है अपने खून पसीने की चमक है माटी मिली मान मिला सुद्ध स्वाब इमान मिला गर्व का गुमान मिला पुर्खों से हम को माटी मिली मान मिला शुद्ध स्वाब इमान मिला और देह दान मिला पुर्खों से हमको दया मिली धर्म मिला शांति सत कर्म मिला विश्व का विधान मिला पुर्खों से हमको नीर और छीर मिले तीर मिले वीर मिले युद्ध का सामान मिला पुरुखों से हम को आन बान सान मिली दान मिली दान मिला गर्व का कुमान मिला पुरुखों से हम यह भी कहा जाता है डार्विन का सिद्धान्त कहता है कि हमारे पूरज बंदर थे मैंने का तुमाई होंगे हमाई तो मनु और सतरूपा थे चार पंग्दिया और पढ़ना चाहता हूँ धरती आकास नीर सूर्श चंद्र होते नहीं होता ही न विश्व जो विधाता नहीं होता रहे धरती आकास सूर्श चंद्र नीर होते नहीं होता ही न विश्व जो विधाता नहीं होता रहे खुलते ना नेत्र और हिलते ना हाथ पाओं माता पिता जैसा यदि दाता नहीं होता रहे पुर्खे जो स्वाव मान के न बोल देते तुझे तो मंचों पर गीत कोई गाता नहीं होता रहे और खुन और पसीने की चमक को सजाते कहां जो पुर्खों का दिया हुआ माता ही न होता इस धरा को धाकडों ने धाक से अपनी बचाया और हमने मूर्खों को सून का मतलब बताया हमने ही काशी के घाटों पर चिता का मोल मांगा और हमने सत्यता के दम पे ही भूगोल मांगा जो मिले इस धूल में वो भूल सकते हैं नहीं उर्वरा माटी में गदले फूल खिलते हैं नहीं लाखो वैवो शालियों का भूत भी गिरिवी पड़ा इस धरा के दम दमे से पंग भी गिरिवर चढ़ा है हमारे में ही छमता दूर कर दे भूत बाधा इसलिए इस विश्व में वर्चत सो है सबसे जियादा विश्व भर की माउने जितने कुल बालक जने उससे ज़्यादा देवता आकर यहां बालक बने काम है वह कायरों का देवताओं को बुलाए इस धरा का गर्व है कि जन्म में राघव जी आए इसलिए हम विश्व भर में विद्धुता के गड़ रहे विश्व गुरु हम आज है और विश्व गुरु हम कल रहे हम पुराणों युक्तरिसियों के सदा सन्मुक रहे और सन्मुक दन्वत अपने यहां सुक दुक रहे यदि तुम्हें भी छाओं की है आश तो रुकना पढ़ेगा और मेरे पुरुखों के आगे विश्व को जुकना पढ़ेगा इतिहास के हरे पन्ने में कथा सामर्थ की केवल बलवान पूझे जाते हैं कीड़े मकोनों की तरह पैदा होकर मर जाना किसी को कोई फर्क पढ़ने वाला नहीं है इतिहास के हरे पन्ने में कथा सामर्थ की इतिहास में लिखते नहीं बाते कभी वी व्यर्थ की और दुनिया में सदा ताकतवरों का राज है जिसकी भुजाओं में है बल वह विस्व का सर्दाज है क्या बात है समुद्र तकपर भगवान सी राम चंद्र जी ने स्यत्व निर्वाण करा लिया समुद्र पार करके लंका के सामने खड़े हैं जामवंत जी ने कहा कि भगवन एक बार और समझा लो साइब मान जाए मुझे लगता है कि हमारे आराध्य का उत्तर वर्तमान भारत का उत्तर जरूर होना चाहिए रीच राज जामवंत ने कहा ये हाथ जोड राघव संग्राम से बचाओ धराधाम को भक्तों की यासुओं पर फूट फूट रोने वाले राम भला कैसे सहोगे कोहराम को इश्वर हो तुमही चलाते हो सारी स्ष्ट ऐसा करो रावन भी जपे राम नाम को दंबी अभिमानी को फिर से समझाओ और युद्ध का कलंक नहीं लगने दो राम को हमारे अराध्य ने जो कहा नौजवानों ध्यान देना बार बार हात जोड जोड के अधर्मी के आगे स्वाविमान का गुमान खोएगा नहीं बार बार हात जोड जोड के अधर्मी के आगे स्वाविमान का गुमान खोएगा नहीं सूर्य वंस अवतंच सूर्य का करेगा मान पीडिन्यों में कभी अंदकार बोएगा नहीं धर्म के विरुद्ध युद्ध होगा अब पापियों से भरेगा धाल कोई वीर रोएगा नहीं और लाखों आसुगों का भार राम धोएगा परंतु कायरता किसी भी प्रकार धोएगा नहीं अंतिम छंद पढ़के अपना स्थान ले रहा हूं कि तो क्या करें भगवन कायरता किसी भी प्रकार धोगे नहीं तो अब क्या करें आग्या क्या है आगे अब तो क्रपान से दूर कर लो मयान उस पर लगा लो निसान रक्त सान के अब तो क्रपान से दूर कर दो मयान उस पर लगा लो निसान रक्त सान के रण के किसान आज जोत डालो आसमान रण के किसान आज जोत डालो आसमान खीच लो जुबान सत्रुगों की ठान ठान के करदो कल्यान सत्रु मांगे आके प्राण दान रण थल से भागे लेके जान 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 के ओरे बलबान पापियों को खीच के कमान भेजो समसान आज फिर से तान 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 अधरनी मैं अधरनी बल्लाम स्रीवास्तर दादा को मुझे बुलाना है चार पंगतिया पढ़ना चाहता हूं इनका कद पद आयू अनुभव हमसे बहुत सब कुछ बड़ा है मेरा इतना मुँ बड़ा नहीं कि इनके लिए कुछ बोलू बस इतना कहना चाहता हूं यह कहा सू कि नहीं कहती वह प्यास बुझाने आई है है इसा कि नहीं बोलता कभी कि वह ना योधा है तो यह बलवान नहीं घोशित करता वजोशिट अपोराज़े हैं दिनकर ने इंकित नहीं किया मैं रवी हुए रविता मेरी ए हैं फिर हम कैसे कह सकते हैं हम कभी है कविता हाई conversations आले से स्वागत करें आधरनी बल्लाम सिवस्तवाद करें पावन सरातन बंच को प्रडाम करता हूं कभी-कभी बरिश्टता का दंस भी जेलना पड़ता है छे बजे आ गया था और दो गंटे बाद फिर छे बजेगा लेकिन जो पर्मानंद की प्रात्ती हुई है वो अपने आप में अदुती है मैं पूरे बंच को प्रडाम करता हूं महराश्टी को प्रडाम करता हूं कुछ मुक्तकों से बास्तरू करता हूं सुनीगा को जिसने मानस किया ज्यान के दीपको जिसने मानस किया फ्रेर्णा हो गई एक रत नावली प्रेरणा हो गई एक रत नावली प्रेरणा हो गई एक रत नावली चार पंक्तियां और देता हो प्रेरणा हो गई एक रत नावली और माराश्री के स्वंदर का कई बार चर्चा आया कि शब्द शाकुंतलम है तुम्हारे नयन जैसे सात्यम शिबं है तुम्हारे नयन यंत्रवत दे हमें मंत्रवत चंद है स्रश्टि में मंगलं है तुम्हारे नयन स्रश्टि में मंगलं है तुम्हारे नयन प्याग तप की धरा उर मिला हो गई तप के कुंदन खरा उर मिला हो गई रह के महलों में भी कल्प वासी बनी योग की कंदरा उर मिला हो गई योग की कंदरा उर मिला हो गई और कुछ पंक्तिया और पढ़कर के अपना स्थान लेता हूं सुनेगा के ह्रदय में राम होता है सदासत पत्फ प्रगामी के ह्रदय में राम होता है जहां परमान मर्यादा की धारा बह रही होती जहां परमान मर्यादा की धारा बह रही होती वो के बलगर नहीं होता अयोध्याधाम होता है और यहां बेटियों का विवाह होने जा रहा है चार पंक्तें देता हूँ बेटियों के पक्ष में हर एक पाशान सालिग राम की बटिया नहीं होती फकीरी जिन्दगानी में महल कुटिया नहीं होती कभी भी गर्भो में कन्या पेचाकू को चलाना मत वो घर भी घर नहीं होता जहां बिटिया नहीं होती समस्ति यद नहीं होगी तो फिर द्रेश्टी का क्या होगा समय के बाद यद होगी तो जल ब्रेश्टी का क्या होगा इन्हें दो प्यार पावन तुम उपेच्छित मत कभी करना अगर बेटी नहीं होगी तो फिर स्रेश्टी का क्या होगा अगर बेटी नहीं होगी तो फिर स्रेश्टी का क्या होगा बहुत बहुत धन्यवाद आप सब को पर्रणाम करता हूँ छेलिए अधर्णी वल्लाम स्यवास्तर दादा का भी क्रम पूरा हुई पढ़ेंगे दद्दू है पढ़ोगे पढ़ेंगे फिर बाद में लड़ाएंगे हम से अच्छा नहीं पढ़ाएंगे चलिए एक बार आप लोग तालियां वजा करके आदेशित करिए हम कारिक्रम के शीर्ष कलस की तरफ हैं अंतिम कवी के रूप में अधर्णी अर्दून शिशोदिया जी बुलन सहर उत्तर प्रदेश से हमारे बीच में हैं मैं उनको माइक पर आमंत्रित करूं और मैं क्या आम समंतित करें इस शीर्ष कवी के रूप में आज आपके भीज में डॉक्टर अर्जुन शिशोदिया कि अच्छे गुरुदेव जी के स्री चर्णों में प्रणाम निवेदित करता हूं मंच बहुत गौरव शाली है पूरा विश्व जिनकी ओर देख रहा है और सरातन का ध्वज लेकर के जो चल रहे हैं इस राष्ट को हिंदू राष्ट बनाने की शपत लेकर के जो चल रहे हैं वो श्रद्धे जी पैले पैलो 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 जा लेकर को वैलोख ब रहे हैं राष्ट राष्ट लेद मांदा प्रवद लेदे स्क्राव हाद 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 पूझे गुरुदेव का और मेरे बड़े भाई प्रकास पटेरिया महा कवी शौर्य का एक ऐसा नाम जो जिनका शिल्प जिनका तेवर बुंदेल खंड का तेवर है और पूरा विश्व तेवर का लोहा मानता है परम पूझे जी राजोदास जी भी उपस्तित हैं मेरे छोट तेव जी के चर्णों में रखता हूँ कि ये भरतवन्ष के अंश प्रखर ये गौरव है भारतमा का इनसे ही होगी पूर्ण सुनो मानव समाज की अभिलाशा गौगंगा गीता गायत्री इनसे संरक्षन पाएंगी निर्भे रिशियों के हवन यग मानवता पूझी जाएगी पूरप पश्चिम उत्तरदक्षिन ये धर्म धजा फेराएंगे विश्वास रखो ये गुरुवर ही फिर हिंदू राष्ट बनाएंगे तो पावन शुद्विचार कीजए सुन्दरतम दर्बार कीजए बाबा की हुंकार कीजए और बागेस्वर सरकार कीजए मेरे छोटे भाईयोंने बहुत अच्छा पढ़ा और मैं रोमान चितूं जब देखता हूं आने वाली पीड़ी को इतना अच्छा वो पढ़ती है मैं हमेशा शौरी की भासा बोलता रहा और प्रकाश पटेरिया जी मेरे बड़े भाई मैं कहना चाह दो पंक्तियां बोलता संघर्स जीवन में आये होंगे और स्वयम जो पढ़ता है उन्हें सौपताओं में संघर्स जीवन में आये तो कभी डरना नहीं समय के शिला लेखों पर वही हस्ताक्षर करते हैं जिनके समय में चुनोतियां आती हैं विपरीत पंक्तियां पढ़ना हूं लेकिन कविता भागे होंगे युद्ध नहीं बिल्कुल अलग बात करना युद्ध नहीं जिनके जीवन में वो भी बहत भागे होंगे या तो प्रन को तोड़ा होगा या फिर रन से भागे होंगे या तो प्रन को तोड़ा होगा हम रोमान चित हैं हम अहला दित हैं चुनोतियां थी बड़े चैनलों की लेकिन गुरुदेव ने हुंकार के साथ तंकार के साथ सच्चाई के साथ सीना तान करके उन्हें स्रीकार किया और सत्य के सूरज को गा करके दिखाया मैं पंक्तियां निवेदत करना चाहता हूं यह राम और रावन की कहानी किसी एक काल खंड की त्रेता की नहीं है जब जब एहम हो अत्याचार हो दर्प हो असत्य हो तब तब सदेव रावन विद्दमान रहता है जहां नीती हो नियम हो स्रैयम हो विवेक हो मरियादा हो सोहार वहां मेत्री हो करुणा हो दया हो तो गुरुदेव विद्धमान रहते हैं और उनमें रामत्व विद्धमान रहता है उनमें बजरंग बली विद्धमान रहते हैं मैं चार पंतियां पढ़ता है थोड़ा सा इसका वॉलियम बढ़ा देना माईक वाली भाई और इसे सॉफ्ट कर देना के कल की पर सौंकी है बात नहीं वर सौंकी है पीर योगों की व्यथा लोगोंने कहा है कह दिया राम का मंदिर क्यों बने राम तो कालपनिक है राम तो हु हुए ना हनुमान हुए बस आप ही हुए आप ही हुए तब कहना चाहते है कल की पर सौंकी है बात नहीं वर सौंकी है पीर यूगों की व्यथा रहे धर्मों के मरम से वंचित जो करते हैं वही छलचंद चंदवरता पर सांच को आच नहीं जग में यह सत्य सनातन पुन्य प्रथा हर कालु में एक दशानन है हर कालु में है एक रामु कथा हर कालु में एक दशानन है, हर कालु में है एक रामु कथा मद मोह वेलोभु अकामु अक्रोधु से मुक्त सदानिस कामु की जैहो अनादी अनन्त अखंड असीमु अभेद अभे अभिरामु की जैहो जिस पे प्रभु ने अवतार लिया, अवतार लिया जिस पे प्रभु ने उस पुन्य अयोध्या के धामु की जैहो और चाहा तो से मुही छांट दिया, अन्धि आरा घना सीरी रामु की जैहो पांस सताब्दियां लगीन लेकिन सत्य उद्गाटित हुआ पूरे तथे के साथ पूरे तर्क के साथ जब चाहा तो सैम ही छाट दिया अंधि आरा घना सीरी राम की जा और यहां राम कथा हैं यह मोक्ष प्रदायनी है जग की अवसाद की पूर विराम कथा शुभ जीवन मंगल दायक है दुख भंजक है अविराम कथा कहते सुनते युग बीत गए युग बीत गए कहते सुनते चलती ही रही आविराम कथा मन भावन लोक लुभावन है अति-पावन है यह लुभावन है अतिपावन है यह पांच शताब्दियां हमने संघर्स किया स्वयाम विश्व को न्याय देने वाले लोग को न्याय देने वाले न्यायले में खड़े रहे वो धैरिये हमारे पास नहीं था कैसी हमें अयोध्या लगती थी चार पंक्तियां गुरुदेव जो आ और यादा पुरशुत्तम भगवान स्री राम के भक्तों का दरबार है उनके भक्त के भक्त का दरबार है तंव मैं पढ़ना चाहता हूं कि दिन के बिन जैसे सरोज लगे, मन मीन लगे जल धाम बिना, जैसे चंद बिना लगती रजनी स्रम, व्यर्थ लगे परिणाम बिना, जैसे चंदन गंध सुगंध बिना, पहे चान अधूरी जो नाम बिना, जैसे प्राण बिना मृत देह लगे, लगती थी अयोध्या यू राम बिना, जैसे प्राण बिना मृत देह लगे, लगती थी अयोध्या यू राम बिना, जैसे प्राण, पुझे गुर्देव, मैंने अभी पिछले बिनो, शहीद आजम भगा सिंग पर आपको लाइब सुना, मैं यह मानता हूँ, हमारा तो काम है कविता करना, एक इतना महत पूर्ण व्यक्तित्व, इतने बड़े संत, जिनकी दिन्चरिया अभी प्रारंब हो जाएगी, रात भर हमारे साथें कविता सुनना है, समाज के लिए, राष्ट के लिए, लोग के लिए, विश्व की कल्या के लिए, जीवन को समर्पित कर दिया, मैं प्रणाम करता हूँ, प्राय मैंने ऐसा नहीं देखा कि इतना महत पूर्ण व्यक्ति चाहे संत समाज से ही हो, वो इतनी देर तक कवियों के बीच में बैठे हो, अपनी साधना को ले करके, मैं प्रणाम निवेदित करता हूँ, औ और वो जो आपने भगत सिंग के विशय में राजगुरु सुखदे भगत सिंग के बलिदान को बताया, यदि ये परंपरा कुछ और संतों ने भी प्रारंभ कर दी, तो ये राष्ट ना केवल हिंदु राष्ट बनेगा, ये विश्व गुरु भी बनेगा, यदि आपके पर चिन्नों पर हमारी संत परंपरा भी चल पड़े, बाकी लोग भी चल पड़े, आप इस बेटियों के लिए, समाज के लिए, और उन्होंने आवान किया, मैं भी आवान करता हूं, और मेरा मानना है भामाशाहों का देश है, मेरा नव्यवन तन देगा, मेरा मुनिमंडल मन देगा, जीवन का मुल्य चुकाने को, बेटी का ब्याहा रचाने को, मेरा भामाशाह धन देगा, यह धन इन बेटियों के लिए तिजोरियां खोलना, यहां वो बेटियां विदा हों सहर्ष, एक कविता मेरा सुनाने का मन है गुर्देव, अभी 27 शौरवरी, 7 दिन पहल की जमीन पर, फाकोरी कांड के बात, अमर शहीद क्रांतिकारी चंडर शेकर आजाद ने अपने फरारी के दिन काटे थे, अंग्रेजों से छुप करके वो यहां रहे, मैं एक छोटी सी कविता उन्हें समर्पित करना चाहता हूँ, आपसे प्रेड़ा पाकर के, आपका मन मि मिले, आजाद वही जो तनमन से भारत माका अनुरागी था, आजाद वही जिसने आजादी का सपना आबाद रखा, प्रन्याद रहे आजादी का, इसलिए नाम आजाद रखा, आप तालियां बजा करके मुझे बताते रहें कि आप देश के करन्तिकारियों के साथ खड़ें और एक बड़ी जमीन पर बड़े दरबार में बैठें। शेखर ने भीस्म प्रतिग्या की, भारत की रजले मुठी में शेखर ने भीस्म प्रतिग्या की, जो कैद कर सके जीते जी, जो कैद कर सके जीते जी, दुनिया में ऐसा कौन बली, शेखर का सीना भेज सके, लंदन में गोली नहीं धली, जो मुझको बंदी रख पाए, वो क छेखर co रखना खेल कहां। बागी रहकर आजादी का सपना आग करेगा आप। फट गए बदन के कपड़े तो शेखर ने वसन नहीं पहने। धौती जनेव और पिष्टल ही हो गए सदा को बस गहने। पत्रीले पत्पर निकल पड़े फूलों पो छोड़ चुने काथे शेखर ने बेटे सुकूमत के गालों पर रोज जड़े चाटे मुठबेड यहां मुठबेड वहां सत्ता के पाउं खाड दिये गोरों के मन में भैके और चिंता के भाले गाड दिये गोरों के मन में भैके और चिंता के भाले गाड दिये आजादी के रणकी खातिर करके हूँ और मजबूत लिया लंदन जा रहा खजाना जो वकाकवरी में लूट लिया लंदन जा रहा खजाना जो यह मैं लंदन के राज दूतावास में पढ़कर कहा हूँ दो हजार उन्निस में कभी था लंदन जा रहा खजाना जो वक्ता कवरी में लूट लिया फिर वेश बदल कर यहां वहां करते गोरों परवार रहे सबके सब साथी पकड़ गए लेकिन आजाद फरार रहे करने की उनको गिरफतार हरे कोशिस नाकाम रही शेखर की अंतिम सांस तलक गोरों की नीद हराम रही जो भी खेले अंग्रेजों ने उन पर सब खाली दाव रहे आजाद तान करके सीना देते मूचों पर ताव रहे आजाद नाम को सुनते ही गोरों के दिल घबराते थे उंकारों से अंग्रेजों के सम्मंसूबे हिल जाते थे छिन गया चैन बे चैनी थी शेखर के सपने आते थे सुनते हैं गोरे लंदन में सोते सोते जग जाते थे सुनते हैं गोरे लंदन में सोते सोते जग जाते थे जिनका कोई उपचार नहीं उंदेल खंड का पानी बोले जिनका कोई उपचार नहीं थे ऐसे घाव दिये शेखर खलते थे बड़े सुकूमत को मूचों परताव दिये शेखर घोसिते नाम कर दिया गया जिंदा या मुर्दा हाथ लगे लालच में घर के भेदी ही देने गोरों का साथ लगे जो डरे नहीं जो छुके नहीं अंगरे जी अत्या चारों से उशेखर ने कुछ दिन काटे छुपकर घर के गद्दारों से इस हालत में आजादी का सपना भी गढ़ना कठिन हुआ गोरों से लड़ने से जादा अपनों से लड़ना कठिन हुआ निजप्रन को पूरा करने की अब कैसे आस करें शेखर दिखने में सब अपने ही हैं किस पर विश्वास करें शेखर लड़ रहा अकेला योधारन सब संगी साथ ही छूट गए कुछ दूर तलग सब साथ चले फिर ताने बाने तूट गए दुरभाग के देश के भाग के चक्र विपरी दिशा में घूम गए बिस्मिल्ला शफाक लहडी और रोशन फांसी को चूम गए सुखदेव भगत सिंग राजगुरू की अमर शहादत निश्चित थी आजादी के परवानों को फांसी की सजासो निश्चित थी जो भी शेखर के पास बचा सबराष्ट देव पर चढ़ा दिया मा की सुतंद्रता के रत को इकले ही आगे बढ़ा दिया अब ना साथी थे ना धन ही था ना पास बहुत हतियार रहे इस हालत में भी गोरों से वो भिड़ते बारंबार रहे अब शेखर के आवास बनेवन सघनकंदराएं गहबर घर के कायर गदारों से रहना था सावधान ततपर कितने कितने दिन शेखर को भूखे प्यासे रहना होता सबराष्ट देव की मुक्ती का उपवास समझ सहना होता दे गया कोई तो यदा कदा खाने को कुछ पा जाते थे पत्तों से भूख मिटाते थे जर्नों से प्यास बुझाते थे वो खुले व्याउम के तले रहे गर्मी सर्दी बरसातों में आकाश ओढ़ करके सो एक ठंडी बरफीली रातों में फिर एक दिवसमन में आया किस्मत को अजमाया जाए हतियार जुटाने की खातिर आनंद भवन जाया जाए तो आतंत्र समर को जीवित रखने की ले करके आस गए भारत की मुक्ती की खातिर शेखर नहरू के पास गए अन्तिम पंकियां पढ़ता हूँ भारत की मुक्ती की खातिर शेखर नहरू के पास गए होकर निराश लोटे शेखर अलफ्रेड पार्क में जा पहुँचे मुख्बिरी हुई और कुछ पल में अंग्रेज वहां पर आ पहुँचे मा के मनसूबे भूख दिये कुछ कायर और गद्दारों ने इस घर को आग लगा डाली घर के ही कुछ मकारों ने सब बता दिया अंग्रेजों को कुछ ज़्यादा हैं अतियार नहीं बच करके शेखर निकल सके ऐसे कोई आसार नहीं धोखे से जाल बिच्छा करके उलजा स्चारों ने शेर लिया कुछ मिंटों में अंग्रेजों ने अल्फेड पार्क को घेर लिया कुछ मिंटों में अंग्रेजों ने अल्फेड पार्क को घेर लिया आजाद समूचे मंजर को बस पलक छपकते भाप गए खामोश माउजर गरज उठा अंग्रेजों के दिल काप गए खामोश माउजर गरज उठा अंग्रे जों के दिल काप गए जोंजौला मुखी धदखते हों आँकों के डॉरे लाल हुए गोरी पतलू ने भीग गई शेखर इतने विकराल हुए चीते सी फुरती दिखला कर बर्गस से पीट सुरक्षित की चुनलिया जिसे भी पिष्टल ने उसकी ही मौत सुरक्षित की ये व्यूहु महाभारत से भी दस्गुना भयानक खेला था उसोर हजारों गोरे थे शेखरी सोर अकेला था उसोर हजारों गोरे थे शेखरी सोर अकेला था चीते सी फुर्ती दिखला कर बर्गस से पीड सुरक्षित की चुन लिया जिसे भी पिष्टल ने उसकी ही माँच सुनिशित की जिस मुह ने गाली देने की कोशिस की जबडा उड़ा दिया वे शीज काल के चर्णों में पल में शेखर ने चड़ा दिया, वे शीज काल के पूरब पश्चिमुतर दक्षिन, पिश्टलियू मात उगलता था, गोरों को इकले शेखर में दस लोगों का भ्रम पलता था, मच गई पार्क में भगदर सी भागो भागो भूचाल है ये, सरकारी खौप दिखा करके इस ओर धके ले जाते थे, वो निर्वे नरनाहर लगता जैसे श्वानों में सिंघडा, या सर्प जुंड में गरुड कोई जैसे चिडियों से बाज लडा, लगता जुगलू की टोली में नफसे दिनमान उतराया, लंका में आग लगाने को फिर फिर से हनुमान उतराया, लंका में आग लगाने को फिर से हनुमान उतराया. करता हूं लगता जुगनों की टोली में नबसे दिनमान उतर आया ये द्रश्य देखकर गोरों की ये द्रश्य देखकर गोरों की रुख गई हलक में सांसे थी जिस और माउजर भूम गया उस और लाशी लाशे थी जिस और माउजर भूम गया उस और लाशी लाशे थी शेख शेखर का गजब निशाना था हर गोली कर्ज उतार गई चुनलिया जिसे भी पिश्टल ने गोली च्छाथी के पार गई रह गई एक अंतिम गोली आगई प्रतिग्या याद उन्हें जीना भी है आजाद उने, मरना भी है आजाद उने, पल भर को पिष्टल लखा और फिर शेकर ने ये काम किया भारत मा की मिट्टी को ले मुठ्टी में विनत प्रनाम किया, बोले मा मुझे छमा करना इतनी ही सेवा कर पाया मैं जन्जीर इतनी ही सेवा कर पाया, मैं कष्ट न तेरा हर पाया, तुझको आजाद न कर पाया मैं जन्व दुबारा लूँगा, फिर तेरी गोदी में आऊंगा, जन्जीरें तेरी काटूंगा, तुझको आजाद कराऊंगा दोपहरी में इस सूरज की हो गई शाम स्वीकार करो, ये भारत मा इस शेखर का अंतिम प्रणाम स्वीकार करो, ये कहकर पिष्टल माथे पर रखा, फिर ट्रेगर दबा दिया शेखर ने जीवन पुस्पस्वयम मा के चर्णों में चड़ा दिया, शेखर ने भारत माता की, भारत माता की, जै जै श्री राम, जै जै बागेश्वरधाम, जै गुर्दे श्री राम पुद्धन नम चा एक दांतम, दियतीकम तित्वयम क्र्ष्णं पिंगाच्छं कजबक्तम् चतर वophyंड़ोडन माता की मिचा कित्वाया स्मर्पेत स्विध्याववेत सरवागडे सस्ष प्रशाद तहा स्रीशीता रामनाम भगवानी की यग नारायन भगवानी की गव माता की बागेश्वर हनमान जी महराजी की बागेश्वर बाला जी महराजी की दादा गुरू जी महराजी की आज की संद्य रात्री बेला की, ब्रह्म मुहूर्द की, ठन्न में काप्रे पगलन की, जो हमाए चक्कर में बैठे सुनत रहे उनकी, और हमारे परम पुझ भहिया जी की, सभी वानी पुत्र कवियों की, उनके परिबार जनों की भी, बागेश्वर बाला जी महराजी की, आज की रात, बहुत विशेस बात थी, हम सब ने सभी रसों का अनंद लिया, स्रंगार रस भी, बीर रस भी, हाश रस भी, सभी रस बारी बारी के साथ, कानों में, पहुँचते हुए हिदय को इस्पंदन कर रहे थे, सभी ने अपनी अपनी सरश्वती की कृपा का पुर्शाद, अपनी बाणी से बिखेरा, और निश्चत रूप से हम सब ने, उस गागर के सागर के सब्दों के चण को, खिरदय को घट बना करके, अपने घट में रख कर, अब जीवन का घट-घट सुधा रहेंगे, महंत पुझ श्री राजुदास जी महराज, हमारे अनुझ श्री इंद्रे सुपात ध्याय जी, मद्ध में बीच में जगत गुरु भगवान, पुझ श्री, आचार चरण स्री, रागवाचार जी महराज भीव राजमान भहे थे, हम समने आनंद लिया, एक बात हम बहुत बिनमुलता पुरुबक कहें, कुछ समय पहले, ऐसा जबाना आता था कि कोई लड़के की साधी होनी हो, पूँचा जाए कि लड़का क्या करता है, अगर कह दें कभी है, तो हल दी नहीं लगते हैं, अब तो मंच पर एक दू ऐसे नहीं है, लेकिन सच यह है, हम जो साथ दिन की 21 घंटे में कथा कहे के समझा पाते, आप 21 मिनट में समझाने की चमता रखते हैं, यह कभी हो में सामर्थता हो, यह सरश्वती की और लेखनी की कृपा हो, अपना गागर, अपना सागर, अपना घट, अपनी स्याही, अपना कलम, अपने भाव, अपने उधगार, जब आप लिख करके विखेडते हो, तब ऐसा लगता है, जैसे कोई परमहंस मौती विखेड रहा हूँ, बहुत देर से समझ में आती, कभी सम्मेलन में एक बात हम जो अनभवाज कर रहे थे, बहुत उची चीज है कभी सम्मेलन में, बस उसको पचा पाना, उसको रख पाना बड़ा कठी, और जो पचा लेता है और रख लेता है, उसने कभी सम्मेलन की दक्षना, वैसे हमारे यहां कभीयों को एक सिकायत होती है, कि हमां यहां दक्षना नहीं मिलते हैं यह शिकायद जरूर रहेगी जीवन भर खासकर राम भदावर के लिए किसी को रहे या ना रहे पर इनको इनके दिमाग में यह चलता है कराया घर चई मिल जाए गाड़ी डी जली कड़े अच्छा लेकिन एक है हमने अपने छतरपुर में कोहनूर हीरा पाया महराज जी भीस में पितामा अगर उसे कवियों का भीस में पितामा की संग्याद दें तो अतिश्योक्ति नहीं है एक ऐसा बरक्ष जिसके नीचे सभी कभी छाया में लेकिन ये भी किसी की छाया में वो बात अलग है ये बाला जी की छाया में ये शरस्वती की छाया में ये सब शरस्वती के पुत्र इनके साथ कंदे से खाथ वाह ऐसे हमारे स्रीचतरपुर के प्रकास पटेरिया जी आपके विशेश शहयों के कारण हम लाइब में बोल रहे अभी भी लाइब चल रहा है हमको अभी कोई पीछे बता रहा था कि आज तो 25,000 लोग घर पर बैठे लाइब देख रहे थे यूटूब पर और 70,000 लोग फेस्बुक पर तो अभी भी चल रहा ना कट तो नहीं गया अभी भी चल रहा रहा रहम महूर्त में तो हम बहुत ही विनम्रभाव के साथ और बहुत ही सौभाग के साथ ये कह रहे हैं कि हमने च्छतरपुर में एक ऐसा कोहिनूर उपाया है जो भीष्म प्रतामा की पदवी से कवियों के भीष्म प्रतामा की रूप में जिने कहा जाये तो अतीश शोक्तिनी हमारे स्री प्रकास पटे लिया जी आपके पुरशार्थ आपके विनम्रभल और आपके संकल्प गवल्प से क्योंकि इनके संकल्प का कोई बिकल्प नही कि हमने बहुत बार बिकल्प खोजने की कोशिश की पर हमें इनके संकल्प के सामने कोई बिकल्प नहीं मिला जिस कारण से हर वर्स में लगभग दो बार हमको कभियों का दर्शन भी यहां हो जाता और सरश्वती की उस जर जराती हुई धारा का प्रभाहे भी सिंचन करने को फिर से जैरो आपकी आगामी 19 जुलाई को आप कह रहे हैं वाह तो हम आज की रात्तरी को आप सभी प्रियेजन बहुत लोग जाग रहे हम सामने देख पा रहे हैं कुछ माताएं भी बेटियां भी बड़ी रात से कुछ बिदेशी लोग भी पूरी रात से जाग रहे हैं ए टक्टकी लगाएं सुन रहें देख रहें बड़ा अद्वुत सुद्धानिष्ठा है भगवान करें आप सब को इस ब्रह्म महुर्त में हमारे मूँ में घी सक्कर पहुचें तेकर तुम्हें ये आसिरवाद मिले के यग का फल मिले इसलिए घी सक्कर तो आप सब को इग का फल मिले यही बालाजी के चर्णों में प्रातना करते हुए आज की रात्री काल को ब्राम करना चाहिए शुबय प्राता काल ग्यारा बजे पुना दिवस प्रारम्ब हो जाएगा यग के माई कुछ देर में प्रारम्ब हो रहे हैं यग्याचार जी चारों बेदों का पाठ कुछी छण में प्रारम्ब करेंगे इसके बाद प्राता काल हबन्ब होगा फिर वही क्रमन मरत होगा और क्रम में, आज के संत संभेलमन जगत गुरू भगवान शरी पूज़ शरी आचायर चरन रागभाचारजी महराजी भी है और संध्या बेला में कथा के पूर्व में ही गौरी गोपाल आस्रम के पीठा धीश्वर श्री अनुरुद्धाचार जी महाराज जी भी पहुँचेंगे अनन संत जो आएंगे उनके नाम नहीं बताएंगे जो आएंगे उसी वक्त बताएंगे तो अन्न महा पुरुष भी आज विद्यमान रहेंगे उन सब के हम दर्शन करेंगे और आज बारा बजे पुराने राम दर्बार में शन्यासी बाबा की दीक्षा है और इसके बाद में कथा का समय वही धाई बजे से लगबख रहेगा दाई बजे हम पुरारम कर लेंगे ताकि समय पर पुराम करके साम को फिर बी पराग जी के भजन सुनेंगे और बी पराग जी के आज भजन सुनेंगे कल साथ तारीको कनहिया मित्तल जी के सुनेंगे और बस आठ तारीको सौनू निगम जी के भजन सुनेंगे वो आ रहे हैं इस बार के बुंदेलखन महा कुम्भ में लगभग लगभग विशिष्ट लोगों के सभी के दर्शन हो गया जिनके उपर भगवती कृपा भगवत कृपा जिन पर लक्षमी की कृपा किसी पर मीडिया की कृपा अपने अपने हिसाब की कृपा पाए हुए हैं वो सब आए सब के दर्शन भै तो निश्चत रूप से ये जो संकल्क है अनमान जी महराज उसे पून करेंगे सभी कवियों को हमारा परिवार है हम देखो विशेश तया आपको कभी रूप में कभी नहीं सुनती है हमारी मती में ये रहता है कि आपको वो सम्मान प्राप्त होना चाहिए जो बास्त्विक भगवत भक्त को प्राप्त होता है उद्देश हमारा सिर्फ इतना है बैठने का भी ये उद्देश है वाकी सुनने को तो ऐसा के आज कल मोबाइल तो फिरी है डाटा फिरी है डाटा लगाओ देश के बड़े-बड़े करोड़ों वाले कभी दो रुपईया में घरे सुनो हाओ हाओ सौकी सीधी बात है दो रुपईया भी कर चल नहीं हूँ लाइब सुनो तो जो है अब एक बार एक आदमी गड़ा में क्या रगाओ क्या रगाओ हो यह अपनों काओं गड़ाकों तो चिल लानों के भाई को बचाओ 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 जंगल का काम कोई नहीं निकला एक राम बदावर जैसा लंबी लंबी जुल फेलिए निकला वो भी गड़ा में कूंदो तो जो गिरा हुगा था उसे लगा बचा भी बार लिया आगा हुग का मैं केदा कि मंभी कूंद गया उपर से हात पकडाते गेरते ना तो हात पकडा देते रसी भ्यांक देते अब क्या कोई और है उपर बोले नहीं कोई नहीं है उपर तो बोले तॉमれた अनीचे गरगा है बहुले दरसल हम कभी है बोले वही तुम गड़्डा में गिर एंगव अगर कभी हो दर्वाइं कोई कविता नहीं सुनता है अब कविता हम सुनाते हैं फिर लोग कुछ दिर बाद भग जाते हैं जैसे यहां सो गये तो बोले भग जाते हैं हमें चाहिए स्रोता यह बोला तुम्हें स्रोता की पड़ी यह प्राणन की पड़ी तुम्हें स्रोता की पड़ी अब बोले चाहिए जो पड़ी हो तुम भग सकते नहीं हो कान बंद कर नहीं सकते हो अब जब तक तीसरा नहीं आये तब तक हमें सुनो हाँ हाँ हम जो परिवारतन करें लए कि वो कभी हमाई थे कि इतना परिवारतन कर ले थे अब जो पर आओ बोले आपने हमाई पराण बचाए बताओ हम का करिये यह वाई यह कभी तर सुन लो तो फ्यरूगर पर बोले मनने तरहे ही तरह हाँ मनना सही यह ठीक है यह और नया कि क्या हो गया भाई अच्छा उपर आ रहे का बचार है भाई यह मूर पर आ है कते हैं कि इतना तेज कभी सम्मेलन चड़गो तो रहे उपर कई लोगों को ऐसा चड़ जाता है कभी सम्मेलन चड़ जाता है कई लोगों को कभी सम्मेलन चड़ता है ऐसा आनंद की रात्री हम सबने सभी रसों के साथ सभी कभी जनों को राम मदावर पंकच पंड़ित गौरव चोहान अर्जन सशोधिया आपने क्या अद्भुत आजात के उपर आपने कितनी लंबी कभिता लिखी और यह अद्भु लिघ्रों तकर दॉली बहुत अद्भुत था उसमें कुछ शब्द इस बच्चे को पहली बार उन्नावाले बच्चे को शुना सब्दों का बहुत तारकिक प्रयोग था बहुत अद्भुत प्रयोग था दरशन के साथ-साथ दर्शन सास्त्र को पकड़ते हुए आपने तो तर दिया दोबारा जे सुनाने लगे जब जे हमने अपना कम्मत दिया तब हमने पेंगे कान में कहा भी अब नहीं सुनाना नहीं तो तुम दर्शन नहीं कर पाओगे तुमको दिक्कत हो जाएगी लेकर अहां उसका तुम सम्मान करो या ना करो हमने सुधाई दिल से तो कि तुम कभीयों को बहुत सी उपहार मिलते हैं तुम लोग ठिकाने रखते नहीं हो हाँ बेन मजाक करें ऐसे हमारे प्रिय गौरव चोहां जी तीन बार दर्शन भै बहुत आनंद आया और कोई रह तो नहीं गया दोजान को इप्ष्मर्ती चन्य भी देना है हम एक बार पुना सबको साधूबाद आप लोग जो जाग रहें सोजाओ आज मिलेंगे कुछ-कुछ लोगों को हम मंच पर ही मिल लए तुमने देखो हम बीच-बीच में उठा उठा के फिरी कर दए ताकि जो है हम व्यस्त भी दोनों काम होते रहें भंडारा पा रहें समय पर कोई देकत प्यारी बेटा ठीक हो जब बहुत अच्छा को को आओ साथ में कौन है अब इतिया भी आई अच्छा ठीक है काओ बिटिया तमारी बहुत सिकायत नहीं आतीं पढ़ो पढ़ो खुश रहो बेटा बहुत अच्छ अमेरिका से कहां से आए ओओ बंगार है हो यहां कि बताओ वहां हमारे कान बहरे हैं तो सब को आश्वीर बाद बिटिया खुश रहे तब यह ठीक रहे नाम रोशन करना मोबाइल कम चलाना बाकी वो बिटिया है जो क्या नाम अंकुर गोरांगी क्या नाम है बिटा गोरी जो चस्मा लगाए बिटा हाँ हाँ आपका सर्मा है न सरनेम सर्मा तुमारी एक वो रे गई थी कविता तुमने कोई कहानी लिखी यह बिटिया को आज बुलवा देना हम भूल याते हैं बिटिया बेहन कहां से हो पठान कोट से तो इनको मिलने न यह आपको और जो पैदल चलके गवालियर से आया उसको मिलने का काम तुम्हारा है है हम भूल याते हैं यह तुम्हारी जम तुमसे अंगले जनम मैं मिल लेंगे अब इस जनम मैं तो भीजी हैं अंगला जनम पहल लेंगे जल्दी हाओ क्या बता हां मुचों वाले बहुत अच्छे हैं खुश रहूं हम आएंगे और सब लोग सो जाओ हां हां सब लोग सब लोग हर कंप मां चाओ अगर तुम लोग सांथ खड़े रहोगे हम वहीं आ जा आच्छायरे रजनीश ओसो के बहुत ही अच्छे कृपा पात्र कहे दे हैं और ध्यान केशरी आ हमने तुम्हारा नाम बोला था जब तुम पणाम कर ले थे बोला दानो यह बहुत अद्वत आदमी हैं यह भी आए हैं सब को साधुबाद मांत जी को साधुबाद और हसाया करो बागे सोधाम अपने बाप का घर है आया जाया करो इसी के साथ आज की रात्री ब्राम करते हैं सीताराम दिन में प्रशाद समय से पा लेना आप लोग बारा एक बज़े यहां बैठ जाना कितने बज़े कुछ लोग पंडाले ही नहीं छोड़ते हैं अच्छा कल अदरबार भी है आज नहीं कल साथ तारीक को ठाकर जी लिए बिटिया ठाकर जी कैसे हैं तुमारे बेटे हैं हम मिलते तुमारे ठाकर जी से मिलेंगे ठीक जैश्याराम झाले का जासी रज़े जया रखना ही तुमार जास्टा को आरीक का जाड़ते हैं तुमारे भी हैं हाद्याराम झाल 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 झाल